हेलो फ्रेंड्स, welcome back, नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Pacer Point में तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों जैसे कि मैं बात करूँ टेक्निकल हेल्पर जो प्री एग्जाम है वो आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अगर मैं एग्जाम की बात करूँ तो एग्जाम जो कंप्लीट हुई है वो 20 मई से लेकर आपके 26 मई के मध्य आपकी जो एग्ज़ाम है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब जैसे एग्ज़ाम कंप्लीट होती है बात करें इसकी आंसर की, सबसे पहला इसमें सवाल आता है इसकी आंसर की। तो आज की इस क्लास में हम डिस्कशन करेंगे जो इसके आंसर की है, जितनी जो all Shift है यानी टोटल 14 पेपर है, उन पेपरों के क्वेश्चन विथ solution के साथ इस एक ही क्लास में हम डिस्कशन करेंगे। और जो ये अपनी क्लास है बहुत ही शानदार होने वाली, कोई मिस ना करें, अंत तक जरूर बने रहें। ये नॉन स्टॉप क्लास रहेगी और यह क्लास कंटिन्यू लगभग 3 घंटे अपनी क्लास होगी, कंटिन्यू अपनी 3 घंटे क्लास होगी। और साथ ही हम बात करेंगे जो cut off है, cut off क्या रह सकती है, कितने नंबर पर जो क्वेश्चनों पर स्टूडेंट का सिलेक्शन हो जाए, किस कैटेगरी में कितने नंबरों पर सिलेक्शन होगा, इन सब बातों के बारे में इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। सो सभी लास्ट तक क्लास के अंत तक जरूर बने रहें। और जितने भी साथी नए जुड़ रहे हैं प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सभी को नमस्कार, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। और सभी शेयर करते रहिए चैनल को ताकि सभी सेशन से जुड़ सकें। और ये दोस्तों आपको क्लास में किसी प्रकार के कोई क्वेश्चन में किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप कमेंट कर सकते हो। जो आपका कमेंट बॉक्स है, जो चैट चल रहा है, वहाँ पे आप कमेंट कर सकते हो। साथ ही आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप या फिर ऐप जो फेसबुक पेज चैनल है उनसे आप ज्वाइन होना चाहते हो तो जो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसको आप एक बार अवश्य देखें, वहाँ से आपको लिंक मिल जाएगा। लिंक के माध्यम से आप है जो व्हाट्सअप ग्रुप और जो सोशल मीडिया है, जो वेबसाइट है, उनसे आप अपने अपन से कनेक्ट हो सकते हो। टेलीग्राम चैनल है और व्हाट्सअप ग्रुप, उन सभी का वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो। और साथ ही जो क्लास है आज की, इस क्लास की जो कंप्लीट पीडीएफ फाइल है, जो डेस्कटॉप बोर्ड की जो पीडीएफ फाइल है वो आपको वहाँ जो लिंक के माध्यम से आपको उपलब्ध करा दी जाएगी, या तो जो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ मिल जाएगी, या फिर आपको टेलीग्राम चैनल है वहाँ से आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हो। और जितने भी साथी नहीं जुड़ रहे प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सभी को नमस्कार। और जितने भी जुड़ रहे हैं सभी अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए ताकि सभी क्लासेस जुड़ चुके हैं। तो दोस्तों बिना टाइम गंवाए आज के सुविचार के साथ स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास। आज का सुविचार है सफलता तब मिलती है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करूँ सफलता की, जो आपका लक्ष्य है आप लक्ष्य में सफल तभी हो पाओगे, यानी कि जो आपका लक्ष्य है, लक्ष्य में आपको सफलता तब मिलती है जब आपके जो सपने हैं, ड्रीम्स है, मैं बात करूँ सपनों की, तो जो आपके सपने, आपके जो बहाने हैं, उन बहाने से क्या वो बड़े हो जाते हैं तो आपको सफलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपको सफलता तभी मिलेगी जब आपके जो सपने हैं, जो आपके ड्रीम्स हैं, वो आपके बहानों से क्या हो, बड़े हो, तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। तो जी हाँ दोस्तों, सभी शेयर करते रहिए चैनल को और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं आज की सभा और आज की जो क्लास है उसका फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है।
और फर्स्ट क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, निम्नलिखित में से घरेलू वायरिंग में प्रयुक्त होने वाला औजार। देखो यहाँ पर क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था जो घरेलू वायरिंग है, और मैं बात करूं वायरिंग से तो प्रत्येक शिफ्ट के अंदर प्रत्येक शिफ्ट के अंदर वायरिंग से लगभग एक या दो क्वेश्चन तो इसमें पूछा ही जा रहा है। यानी कोई सी शिफ्ट हो, जैसे कि मैं बात करूं फर्स्ट शिफ्ट या फिर इवनिंग शिफ्ट, 20 मई से लेकर अब तक जैसे 24 आज हो गई, 24 मई तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए तो वायरिंग में से एक या दो क्वेश्चन तो जरूर आ रहा है। तो इसके साथ ही यहाँ पर इसमें क्वेश्चन पूछा वायरिंग में प्रयुक्त होने वाला जो घरेलू यानी सामान्य आप घरों के अंदर जो होता है उपकरण है और वायरिंग में क्या हो वो प्रयुक्त हो, तो उस औजार का आपको क्या बताना था, नाम बताना। तो वहां ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप जैसे जैसे मान लो कॉम्बिनेशन प्लायर है, पेचकस है या फिर फेज टेस्टर है, तो इस तरह से जो घरेलू उपकरण है और वायरिंग में क्या हो वो प्रयुक्त होता है, इस तरह से आप उसका नाम बता सकते हो। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से अपना नेक्स्ट क्वेश्चन अपना ट्रांसफार्मर में संबंधित है। और मैं बात करूं ट्रांसफार्मर से, तो ट्रांसफार्मर से काफी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, यानी प्रत्येक एग्जाम प्रत्येक शिफ्ट के अंदर जो ट्रांसफार्मर से संबंधित क्वेश्चन है आ रहे हैं। तो यहाँ ट्रांसफार्मर क्वेश्चन इस तरह से है कि ट्रांसफार्मर की समांतर क्रम प्रचालन की शर्तें होती है। देखो उसमें जो आपके सामने पांच ऑप्शन दिए होते थे, पांच ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आपका ऐसा होगा जो कि समांतर क्रम में क्या है प्रचालन की शर्त, और बाकी चार क्या होंगे गलत। तो समांतर क्रम आप सभी जानते हो कि ट्रांसफार्मर को समांतर क्रम में क्यों चलाते हैं। जैसे मान लो लोड क्षमता आपको बढ़ानी है, जैसे मान लो आपके पास पचास केवीए क्या है लोड, आपको पचास केवीए का लोड चाहिए, यानी पचास केवीए तक का आपको लोड लेना है। और आपके पास ये ट्रांसफार्मर मान लो एक तो है तीस केवीए का और एक है बीस केवीए का, तो क्या करो दोनों में आप किस क्रम में चलाओगे समांतर क्रम, तो लोड कितना हो जाएगा आपका पचास केवीए। और अल्टरनेटर का समांतर क्रम भी किस तरह से इस तरह से चलता है, जैसे मान लो आपको लोड बढ़ाना है तो उस तरह से आपको अल्टरनेटर को भी जो प्रत्यावर्तक है उसको भी आप समांतर क्रम में चला सकते हो। तो यहाँ पर हम ट्रांसफार्मर समांतर क्रम प्रचालन की जो शर्तें हैं, तो मैं, मैं मुख्य बात करूं तो शर्तें में क्या होना चाहिए, अगर उसकी केवी क्षमता, देखो यहाँ पर ये होगी इसकी केवी क्षमता, तो केवी क्षमता समान हो या फिर असमान, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट उसकी जो वोल्टेज है, जो उसकी वोल्टेज है वो क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। या फिर मैं बात करूं ध्रुवता, जो उनकी जो फेजों का क्रम है, वो भी क्या होना चाहिए, सेम। तो वोल्टेज क्या होनी चाहिए उसकी, सेम होनी चाहिए, और फेजों की ध्रुव ध्रुवता है वो भी क्या होनी चाहिए, सेम। यदि मान लो ध्रुवता आप से सेम नहीं रखो, जैसे मान लो कि थ्री फेज ट्रांसफॉर्मर है उसके अंदर ध्रुवता क्या रहेगी, आर वाई बी, और इसको आप यदि मान लो उल्टा जोड़, जैसे यहाँ वी जोड़ दिया आर और फिर बी, तो यहाँ क्या हो गया, फेज क्रम क्या हो गया, यहाँ पर इनवर्स यानी कि उल्टा हो गया एक तरह से। तो इसमें क्या होगा, जो परिसंचरण धारणा है उसके कारण जो ट्रांसफार्मर की कोर है वो क्या हो जाएगी, जल जाएगी। तो जो ध्रुवता है वो भी क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए, और वोल्टेज भी क्या होनी चाहिए, समान। यदि मान लो वोल्टेज का मान अगर मैं बात करूँ कम, जैसे ए ट्रांसफॉर्मर तो ए है और एक ट्रांसफार्मर अपना ये है, ये काम कर रहा है जैसे कि 340 वोल्टेज पर और ये कर रहा है 440 वोल्टेज पे। तो होगा क्या, जैसे 440 वाला ट्रांसफार्मर है वो पहले तो क्या समान क्रम जुड़ा हो, तो इसको क्या करने लग जाएगा, इसकी वोल्टेज को बराबर करेगा, और जब वोल्टेज बराबर होगी तो फिर ऐसे काम नहीं चलेगा। तो इस तरह से क्या होता है, जो वोल्टेज भी होती है वो भी क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए, और ध्रुवता भी क्या होनी चाहिए, समान। अगला प्रश्न अपना ट्रांसफार्मर से संबंधित है, और ये पूछा गया था ट्रांसफार्मर है इंस्टॉलेशन का निम्नलिखित में से भाग नहीं, और ये मैं शिफ्ट की बात करूं तो ये पूछा गया था 22 मई की जो सेकंड शिफ्ट है, 22 मई की इवनिंग शिफ्ट के अंदर पूछा गया क्वेश्चन था, और ट्रांसफार्मर इंस्टॉलेशन के निम्नलिखित में से भाग नहीं है। जैसे आप ट्रांसफार्मर इंस्टॉलेशन कर रहे हो, ट्रांसफार्मर आप स्थापित कर रहे हो, तो उस टाइम पे ट्रांसफार्मर के जो भाग नहीं है। तो ऑप्शन आपके कुछ इस तरह से दिए हुए, तो इसमें एक ऑप्शन था आपका ब्रीदर, बी ऑप्शन बात करूं सिलिका जेल, और सी ऑप्शन की बात करूं तो जैसे कि उत्तेजक या कुछ इस उत्तेजक कुछ अलग ही ऑप्शन दिया हुआ था, और डी ऑप्शन की बात करूं तो कंजर्वेटर टैंक, और एक ऑप्शन और था। तो इस तरह से यानी जो ट्रांसफार्मर के भाग ही थे, जैसे मैं यहाँ बात कर लूँ बॉडी वगैरह या कुछ फिर जैसे कि सवासक वगैरह, ठीक है। तो एक जो ऑप्शन था अपना वो क्या था कि ट्रांसफार्मर का वो क्या नहीं है, भाग नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। यानी जो चार ऑप्शन थे वो तो ट्रांसफार्मर में क्या थे, भाग, जबकि एक जो भाग, एक ऑप्शन था वो क्या था, ट्रांसफार्मर का भाग नहीं था। अगले प्रश्न की बात करते हैं, तो अगला प्रश्न अपना इस तरह से ट्रांसफार्मर है कि जिसे ट्रांसफार्मर है उसकी प्राथमिक व द्वितीय कुंडली के मध्य, जैसे मान लो आपके सामने ये ट्रांसफार्मर का एक डायग्राम हो गया, ये आपको एक सामने को एक ट्रांसफार्मर डायग्राम बनाते हैं और ये एक ट्रांसफार्मर हो गया। अब इसमें इस टाइप तो एक तरफ देखते हैं प्राथमिक कुंडली और इस तरफ देखते हैं अपने सेकेंडरी कुंडली। तो प्राथमिक कुंडली और ये हो गई अपनी सेकेंडरी कुंडली। तो प्राथमिक व सेकेंडरी कुंडली के मध्य जो है रेजिस्टेंस का मान पूछा गया था। यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है इसका मान है पूछा गया तो वो कितना होता है, मैं बात करूं आदर्श हमेशा क्या होता है, ये तो उच्च और आदर्श स्थिति में क्या होता है अनंत, तो मान क्या हो जाएगा बहुत अधिक या फिर अनंत। ये प्राथमिक कुंडली और ये हो जाएगी इसकी सेकेंडरी कुंडली। या फिर मैं बात करूं जो ट्रांसफार्मर की जो कुंडलियां होती है आपस में जुड़ी होती है, तो किस रूप से, जो फेराडे का विद्युत चुंबकीय, जो फेराडे के चुंबकीय प्रेरण के नियम के आधार पर क्या होती है, जुड़ी होती है। तो ये तो कौन हो गया सामान्य ट्रांसफार्मर। जो आपका सामान्य ट्रांसफार्मर हो किस, जिस कुंडलियां किस रूप से, फेराडे के चुंबकीय प्रेरण के रूप से। यदि मैं बात करूं ऑटो ट्रांसफार्मर, ऑटो ट्रांसफार्मर के अंदर जो कुंडलियां जुड़ी होती है वो कैसे जुड़ी होती है, फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार। किसके नियम के अनुसार, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार। यानी जो ऑटो ट्रांसफार्मर होता है उसमें कुंडलियां आपस में जुड़ी हुई होती है, जबकि सामान्य ट्रांसफार्मर में जो कुंडलियां होती है वो आपस में जुड़ी नहीं होती। और जब कोई चीज आपस में जुड़ी नहीं होती तो उसके मध्य प्रतिरोध क्या रहेगा, उच्च यानी कि अनंत। अगला प्रश्न है अपना ट्रांसफार्मर का कार्य सिद्धांत, यानी एग्जाम क्वेश्चन पूछा गया था ट्रांसफार्मर होता है, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ट्रांसफार्मर सिद्धांत की मैं बात करूं तो यह फेराडे के चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। या फिर मैं बात करूं अन्योन्य प्रेरण, क्या हो जाएगा, अन्योन्य प्रेरण या म्यूचुअल इंडक्शन। और इसके बाद मैं बात करूं ऑटो ट्रांसफार्मर, तो ऑटो ट्रांसफार्मर काम करता है सेल्फ इंडक्शन। ऑटो ट्रांसफार्मर किस पे, सेल्फ इंडक्शन पे। और जबकि सामान्य ट्रांस जो सामान्य ट्रांसफार्मर होता है वो म्यूचुअल इंडक्शन। ठीक है, तो सामान्य ट्रांसफार्मर म्यूचुअल इंडक्शन या फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर, और ऑटो ट्रांसफार्मर सेल्फ इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला प्रश्न है ट्रांसफार्मर में जो ध्वनि सुनाई देती है उसे क्या कहते हैं, तो उसे हम की ध्वनि कहते हैं, या फिर वो कह सकते हैं हम। यानी जो ट्रांसफार्मर की जो कुंडलियां होती है, कुंडलियों में जो कंपन होता है, कंपन की वजह से आपको क्या सुनाई देती है, हम की ध्वनि सुनाई देती है। अगला प्रश्न है ट्रांसफार्मर में नो लोड टेस्ट, यानी ट्रांसफार्मर में नो लोड टेस्ट कौन सी हानि को ज्ञात करने के लिए किया जाता है। मैं ट्रांसफार्मर बात करूं नो लोड टेस्ट की, तो यहाँ पूछा गया था नो लोड टेस्ट। जब ट्रांसफार्मर किसी प्रकार को लोड ना जुड़ा हो तो उस पर कौन सा टेस्ट करते हैं अपने लोह हानियां ज्ञात करने के लिए। कौन सा टेस्ट करते हैं, लोह हानियां किस हानियां ज्ञात करने के लिए करते हैं, लोह हानियां ज्ञात करने के लिए। और इस साथ मैं बात करूं शॉर्ट सर्किट टेस्ट, यानी कि शॉर्ट सर्किट टेस्ट की मैं बात करूं शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात करूं तो यह है ताम्र हानियां ज्ञात करने के लिए काम में लेते हैं, यानी कॉपर लॉसेस ज्ञात करने के लिए काम में लेते हैं। तो अगला प्रश्न है अपना, कॉपर लॉसेस हानि किस टेस्ट के माध्यम के द्वारा ज्ञात की जाती है? तो कौन से टेस्ट के माध्यम से? शॉर्ट सर्किट टेस्ट के माध्यम से। अगला क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर का सिंबल। तो क्वेश्चन में जो था ट्रांसफार्मर का आपको सिंबल पूछा हुआ था, और ट्रांसफार्मर सामान्य अगर हम सर्किट की बात करें तो ये हो जाएगा सामान्य ट्रांसफार्मर का सर्किट या सिंबल। अब आपको जो डायग्राम है एग्जाम है, एग्जाम में सिंबल किस तरह से दिया हुआ था उसके अकॉर्डिंग आप इसका राइट आंसर दे सकते हो कि सिंबल किस तरह से था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बुकोज रिले किस विद्युत युक्ति में प्रयोग किया जाता है? तो एग्जाम में पूछा गया जो बुकोज रिले है वो कहाँ प्रयोग में लिया जाता है? तो ये कहाँ प्रयोग में लेते हैं? ट्रांसफार्मर के अंदर। कहाँ प्रयोग लेते हैं? ट्रांसफार्मर के अंदर। और एक क्वेश्चन पूछा गया था 22 तारीख को जो इवनिंग शिफ्ट थी उसके अंदर बुकोज रिले के बारे में, और सॉरी 23 तारीख की इवनिंग शिफ्ट ने, 23 तारीख की इवनिंग शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था बुगोज रिले के बारे में। तो बुगोज रिले जो होता है वो क्या होता है? गैस प्रचालित युक्ति होती है। क्या कौन सी युक्ति थी? गैस प्रचालित युक्ति। और जबकि 22 तारीख को इवनिंग शिफ्ट में पूछा गया था बुगोज रिले किस विद्युत युक्ति में प्रयोग किया जाता है, तो वो किया जाता है ट्रांसफार्मर के अंदर काम लेते हैं बुगोज रिले। और बुगोज रिले की मैं बात करूं, जिसे आपका मान लो ये तो हो गया कंजर्वेटर टैंक, और यहाँ पे हो गया ये आपका मेन टैंक, और यहाँ पे जो पाइप लगा होता है कंजर्वेटर टैंक और मुख्य टैंक के मध्य, तो इसके मध्य में क्या लगा होता है? बुगोज रिले। अगला प्रश्न है ट्रांसफार्मर का शक्ति गुणांक निर्भर करता है। तो ट्रांसफार्मर शक्ति गुणांक होता है किसके ऊपर निर्भर करता है? लोड के ऊपर। यदि आपका मान लो ऑप्शन में क्या दिया होता है, यदि लोड के ऊपर निर्भर करता है तो लोड के ऊपर, या फिर क्वेश्चन इस तरह से हो गया ट्रांसफार्मर शक्ति गुणांक होता है तो किसके ऊपर निर्भर करता है? लोड के ऊपर। या फिर आप कह सकते हो पश्चगामी, और पश्चगामी कितना मैक्सिमम? 0.9। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना होता है कि लोड के ऊपर निर्भर, सबसे पहले तो आपका अगर ऑप्शन में लोड के ऊपर निर्भर करते है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? लोड के ऊपर निर्भर करता है। यदि मान लो ऑप्शन में लोड के ऊपर निर्भर करता है ये ऑप्शन ना हो तो फिर क्या हो जाएगा आपका पश्चगामी और कितना 0.9। अगला क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर सिलिका जेल। देखो सिलिका जेल का कार्य क्या होता है, जो ट्रांसफार्मर के अंदर जो नमी होती है, नमी को जाने के लिए, रोकने के लिए क्या भरा होता है उसमें सिलिका जेल, और किसके अंदर भरा होता है? ब्रीदर बॉक्स के अंदर। अब इसकी बात करूं शुष्क अवस्था में इसका रंग, शुष्क अवस्था में इसका जो रंग होता है वो कौन सा होता है? नीला। और नमी युक्त इसमें जो नमी जाने के बाद इसका जो रंग होता है वो कौन सा होता है? गुलाबी। और जो आपकी जो निम्मी की बुक है, उसमें इसका उल्टा दिया हुआ है, यानी कि इसका उल्टा दिया हुआ है यहाँ पे तो ये और इसका यहाँ। भाई नमी में तो उसमें दिया हुआ है नीला और शुष्क में दिया उसमें गुलाबी। किसके अंदर? निम्मी की आपकी मैं बुक की बात करूं। इसी के अलावा जो सामान्य आपकी जो और बुक चलती है जैसे कि हरियंत वगैरह, उसमें भी क्या दिया हुआ है उल्टा, जबकि एक्चुअल में क्या होता है शुष्क अवस्था में तो क्या होता है नीला और नमी युक्त अवस्था में क्या होता है गुलाबी। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पूछा गया था डिजिटल, अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स से, तो इलेक्ट्रॉनिक्स से भी काफी एग्जाम में यानी काफी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, एक क्वेश्चन पूछा गया था एससीआर के बारे में, तो यहाँ हम एससीआर के बारे में बिल्कुल सारी बातें बात करते हैं। तो एक एग्जाम पूछा गया था एससीआर का जो होता है डायग्राम, तो एससीआर के में अगर हम डायग्राम की बात करें तो ये हो जाएगा एससीआर का डायग्राम, और यहाँ पर इस तरह से, और ये हो जाएगा इसका गेट, ठीक, इसका हो जाएगा डायग्राम एससीआर का, ठीक है। तो यहाँ इसका ये गेट। एससीआर में मैं बात करूँ, सबसे पहले बात करते हैं टर्मिनलों की संख्या। तो टर्मिनल कितने होते हैं इसमें, जिसके आप देख रहे हो एक और दो और ये तीन, तो ये एक तो ये हो गया दो और तीन, तो टर्मिनल कितने होते हैं इसमें दो। जबकि बात मैं करूं परतों की संख्या, यहाँ पे पूछा है लेयर, तो लेयर की मैं बात करूं तो जो एससीआर होता है, एससीआर में जो परतों की संख्या होती है कितनी होती है चार। इसी के अलावा यदि हम बात करें एससीआर में जो पीएन जंक्शन होता है, पीएन जंक्शन जो होती है वो संख्या कितनी होती है तीन, यानी कि एससीआर में परतों की संख्या चार और पीएन जंक्शन कितना होता है चार, ओ सॉरी पीएन जंक्शन तीन और परतों की संख्या चार, और टर्मिनल कितने होते हैं इसमें तीन। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर डायक से। यहाँ मैं बात करूं डायक, तो डायक एससीआर के विपरीत क्रम में जोड़कर दो एससीआर को, और यहाँ टर्मिनलों की संख्या पूछी गई है, वही टर्मिनलों की संख्या। और एक बार पूछे एससीआर, अगर डायक की बात करें, डायक में टर्मिनलों की संख्या पूछ चुका है और परतों की संख्या भी, और संधि के बारे में भी क्वेश्चन पूछ चुका है। तो सबसे पहले बात करें टर्मिनलों की संख्या, तो डायक होता है, और जो डायक है, डायक के अंदर हम टर्मिनल की संख्या बात करूं कितनी होती है दो। इसी के साथ बात करूं लेयर, जो परतों की संख्या, तो परतों की संख्या होती है डायक के अंदर कितनी तीन, और संधि की मैं बात करूं पीएन संधि की, तो इसके अंदर कितनी होती है दो पीएन संधि। टर्मिनलों की संख्या दो, लेयर तीन, और परत जो संधि होती है कितनी होती है इसमें दो संधि। अगला प्रश्न अपना यूजेटी से। यूजेटी की मैं यहाँ बात करूं तो यूजेटी में मैं जो टर्मिनल होते हैं, टर्मिनलों की जो संख्या होती है वो कितनी होती है तीन। यूजेटी में टर्मिनल की संख्या कितनी होती है तीन, और यहाँ वही बात करें पीएन जंक्शन, तो पीएन जंक्शन कितने होते हैं दो। अगला प्रश्न है अपना जो गेट से क्वेश्चन पूछा गया था, और इसी के अलावा अगर हम बात करें इससे पहले तो यूजेटी हो गया। जैसे मान लो आपके आने वाले एग्जाम हो उसमें पूछ सकता है, जैसे कि बचा हुआ ट्राइक, तो ट्राइक में यदि मैं बात करूं तो सबसे पहले ट्राइक की बात करें टर्मिनलों की संख्या, तो टर्मिनल होते हैं ट्राइक के अंदर तीन। इसके बाद बात करें लेयर, तो लेयर होते हैं ट्राइक के अंदर चार। और पीएन जंक्शन की मैं बात करूं तो ट्राइक में कितने होते हैं पीएन जंक्शन तीन। इसी के अलावा मैं बात करूं आईजीबीटी, आईजीबीटी में यदि सिरों की संख्या की बात करें, टर्मिनलों की संख्या बात करें तो कितना होता है तीन। और इसमें लेयर की बात करूं तो इसमें भी लेयर जो ट्राइक है उसकी समान कितने होते हैं चार। और पीएन जंक्शन की मैं बात करूं तो पीएन जंक्शन भी कितने होते हैं इसमें तीन। यानी कि जो ट्राइक और आईजीबीटी में क्या होते हैं सेम होते हैं। तो कुछ बातें होगी यानी जो इसके अलावा की जो एग्जाम में आगे पूछ सकता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और ये जो क्वेश्चन है प्रत्येक एग्जाम में प्रत्येक जो गेट है उसमें से क्वेश्चन है आ रहा है। तो यहाँ गेट ट्रुथ जो टेबल है उसकी हम बात करें, यहाँ जो टेबल होती है जो गेट जो जो आपके इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के जो गेट है उनकी जो ट्रूथ टेबल है उनके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ बफर गेट हो गया, इसके अगर ट्रूथ टेबल की बात करें इसकी क्या हो जाएगी ये ट्रूथ टेबल। एक ही यहाँ बात करें तो ए का मतलब है यहाँ पर क्या इनपुट और वाई का मतलब है आउटपुट। ये आपका हो गया आउटपुट। तो बफर जो आपका गेट है उसमें आउटपुट क्या मिलता है वाई बराबर ए। क्या होता है वाई बराबर ए, और इनपुट भी क्या देते हो आप इसमें ए। इसी के बाद बात करूं इन्वर्टर गेट या नॉट गेट की, तो नॉट गेट का ये हो जाएगा सिंबल और ये इसकी हो जाएगी ट्रुथ टेबल यानी कि जो इसकी सारणी। अब मैं बात करूं यहां पर अगर हम आउटपुट की तो आउटपुट क्या मिलेगा y बराबर ए के ऊपर बार। इसके अलावा बात करें एंड गेट की, तो ये एंड गेट का हो जाएगा सिंबल और ये हो जाएगा इसकी ट्रुथ जो टेबल है वो। यहाँ इसमें अगर हम बात करें जो एंड गेट है, एंड गेट के अंदर यदि मैं इनपुट की संख्या की बात करूं तो इनपुट कितने होते हैं इसमें दो, ए व बी, और आउटपुट कितना होता है इसमें एक, वाई बराबर ए डॉट बी, जैसे कि आप यहां देख सकते हो। तो आउटपुट क्या रहेगा ए डॉट बी। इसी के अलावा बात करूं नंड गेट, और नंड गेट के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था तेईस तारीख की जो इवनिंग शिफ्ट है उसके बारे में, और पूछा गया था एग्जाम में यूनिवर्सल गेट। यूनिवर्सल गेट कौन सा है, तो यूनिवर्सल गेट दो प्रकार के दो होते हैं, एक तो होता है नंड गेट और एक होता है और गेट। इनके मैं खास बात बताऊं तो इनपुट दो, इसमें भी इनपुट दो, और आउटपुट कितना होता है? एक एक। और ये देख सकते हो आप इसका जो ट्रूथ टेबल है और ये इसका फॉर्मूला बन जाएगा आउटपुट का। इसी से बात करें नॉर गेट, तो नॉर गेट का सिंबल और ये इसकी टेबल और ये इसका हो जाएगा आउटपुट। यहाँ बात करें एक्स और गेट, तो एक्स और गेट का ये बन जाएगा यहाँ पर सिंबल और टेबल और इसका output, output A plus B. और यहाँ एक्स नॉर गेट की बात करें तो एक्स नॉर गेट के अंदर जो इनपुट रहते हैं कितने होते हैं? दो, और आउटपुट कितना होता है? एक। आउटपुट की बात करें तो y बराबर क्या हो जाएगा? A प्लस बी के ऊपर बार। देखो यहाँ पर क्या आ रहा है? बार, तो यहाँ आ रहा है इसमें एन और नॉट भी आ रहा है, और यहाँ पर अपना नॉट, तो नॉट में क्या आता है? बार। तो जहां भी एन लग जाएगा उसमें क्या आ जाएगा? ऊपर है बार। और दोस्तों आपको ध्यान ये रखना है, इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर गेट से पूछे तो गेट में हमेशा इनपुट एक या दो हो सकते हैं, जबकि आउटपुट जो आपका आउटपुट होगा हमेशा और हमेशा कितना रहेगा? एक। और आउटपुट किससे प्रेजेंट करते हैं अपने? वाई से। इनपुट हमेशा, अगर इनपुट की बात करें तो जो इनपुट है, इनपुट एक या एक से अधिक दो हो सकते हैं, और इसे एक होगा तो ए से प्रेजेंट करेंगे और दो होगा तो ए व बी दोनों से। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और जितने साथी नए जुड़ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक संख्या में शेयर कीजिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युक्ति में से अर्धचालक युक्ति है। देखो क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था, अर्धचालक युक्ति के बारे में पूछा गया था कि अर्धचालक युक्ति है, और ये पूछा गया था 22 तारीख की जो इवनिंग शिफ्ट है उसमें क्वेश्चन पूछा गया था। और क्वेश्चन में उसमें दिए होते थे तांबा, सोना, चांदी, इस तरह से ऑप्शन थे, और एक ऑप्शन था सिलिकॉन, और सिलिकॉन से काफी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। सिलिकॉन से एक क्वेश्चन पूछा गया था 22 तारीख को ही कि जो सिलिकॉन है, सिलिकॉन के मान लो परमाणु क्रमांक कितना 14 है, और उसकी जो परमाणु संयोजकता है वो कितनी रहेगी? 4, यानी जो आखिरी कक्षा उसके में अंदर इलेक्ट्रॉन संख्या कितनी रहेगी? 4। अगला क्वेश्चन है, जैसे कि ये क्वेश्चन है, ये पूछा गया था 22 तारीख को इवनिंग शिफ्ट के अंदर, और अर्धचालक युक्ति में सिलिकॉन जिसका परमाणु क्रमांक कितना है 14 था, इस पदार्थ की अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, तो अर्धचालक की हम बात करूं तो कितने भी जितने भी अर्धचालक हो गए उनकी आखिरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? 4। या मैं बात करूं कंडक्टर, सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर, तो चालक है, चालक की जो आखिरी कक्षा है, और अर्धचालक है और कुचालक, तो अर्धचालक की आखिरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे? 4, और यहाँ क्या रहेंगे? मैक्सिमम 4, यानी कि 4 से क्या रहेंगे? कम, और यहाँ क्या रहेंगे? 4 से अधिक। तो कहने का मतलब यहाँ 1 से लेकर 3 तक जो कुचाल चालक है, चालक में इलेक्ट्रॉन की संख्या अंतिम कक्षा में 1 से 3, और जो अर्धचालक है उनमें हमेशा कितने रहेंगे? हमेशा और हमेशा 4 इलेक्ट्रॉन, जबकि कुचालक के अंदर मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? 8, और जो कम से कम 5 इलेक्ट्रॉन। और यहाँ मैं बात करूं चालक के अंदर तो चालक में कम से कम तो एक इलेक्ट्रॉन और मैक्सिमम तीन इलेक्ट्रॉन। अगला प्रश्न अपना, एसी को डीसी में बदलने वाली युक्ति क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है? डायोड। और 22 तारीख को डायोड के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। मैं बात करूं 22 तारीख को इवनिंग शिफ्ट की, तो यहां पूछा गया था जो पीएन डायोड है, पीएन डायोड है उसमें, अब मैं बात करूं पीएन डायोड की तो ये हो जाएगा सामान्य, ये जो है सामान्य पीएन डायोड का सिंबल। और इसके अंदर मैं बात करूं सिरों की संख्या तो कितनी होती है? दो, एनोड व कैथोड। तो 22 तारीख को इवनिंग शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था पीएन जंक्शन डायोड में सिरों की संख्या, सिरों की संख्या तो कितनी होती है? दो। और एसी को डीसी में बदलने वाली युक्ति क्या कहलाती है? डायोड। और इसके साथ बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन है डीसी को एसी में बदलने वाली युक्ति, तो वो क्या कहलाती है? इन्वर्टर। अगला प्रश्न है संधारित्र की धारिता निम्नलिखित में, जो संधारित्र होता है उसकी धारिता किसमें दी जाती है? फेरड के अंदर। और संधारित्र से काफी क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम के अंदर। और दो संधारित्र समांतर यानी संधारित्र के दो संधारित्र थे और उनको किसमें जोड़ा गया था? समांतर क्रम, जिसमें बात करूं समांतर तो सी टी बराबर क्या फॉर्मूला हो जाएगा? सी वन गुणा सी टू बटा C one plus C two. इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग आप मान रखे आप जो है जिस जो आपका आंसर आएगा वो क्या हो जाएगा? Right answer. अगले प्रश्न की बात करें तो यह क्वेश्चन पूछा गया था 22 तारीख को जो है इवनिंग शिफ्ट के अंदर। और क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, यानी कि एक परिपथ में जिसमें ए बिंदु से बी बिंदु तक आवेश क्या हो रहे हैं, प्रभावित हो रहे हो, तो उन बिंदुओं के मध्य वोल्टेज कार्यरत है। क्या कार्यरत है? वोल्टेज कार्यरत था, इनका अनुपात क्या कहलाएगा? तो क्वेश्चन कुछ घुमा के शानदार दिया हुआ था कि ए बिंदु से, जैसे मान लो आपका एक तो बिंदु ए है और एक बिंदु आपका ये है, इसके मध्य क्या आ रहा हो? आवेश यानी कि क्यू आपका प्रवाहित हो रहा हो और वहां पे क्या हो? वी, और इनके अनुपात को क्या कहते हैं, इनका जो अनुपात है वो क्या कहलाएगा? तो मैं बात करूं सी बराबर क्या होता है? क्यू बटा वी, और क्यू बटा वी का अनुपात यहाँ दिया हुआ है, क्यू बटा वी के अनुपात को क्या कहेंगे? तो सी, और सी का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर? संधारित्र। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए ऑप्शन, यानी संधारित्र, जिसका भी आंसर था वो राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया संधारित्र का एसआई मात्रक, तो संधारित्र का एसआई मात्रक क्या होता है? फेरड। और एक पूछा गया था जो आवेश है, आवेश का एसआई मात्रक वो क्या होता है? कुलाम।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था मिली एम्पियर या फिर क्वेश्चन था माइक्रो एम्पियर। तो मैं बात करूं मिली एम्पियर का संभव तो मिली एम्पियर का दस की घात माइनस तीन, और यदि मान लो माइक्रो एम्पियर है, माइक्रो एम्पियर का क्वेश्चन आया हुआ था तो माइक्रो एम्पियर को और कितना हो जाएगा दस की घात माइनस छह। यदि मिली एम्पियर था तो मिली एम्पियर का मतलब दस की घात माइनस तीन और माइक्रो एम्पियर था दस की घात माइनस छह। अगला प्रश्न है प्रतिरोध का एसआई मात्रक, यानी प्रतिरोध के लिए हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम। और मैं बात करूं यहाँ पर सीजीएस मात्रक, तो फटाफट दोस्तों एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि सीजीएस का जो है प्रतिरोध का सीजीएस मात्रक क्या होगा। आपके साथ सामने 30 सेकंड का टाइम है, फटाफट कमेंट कीजिए। और जितने साथी नहीं जुड़ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। क्वेश्चन है अपना सीजीएस का जो प्रतिरोध है, प्रतिरोध का सीजीएस में मात्रक, फटाफट कमेंट कीजिए। तो बिल्कुल सही, सीजीएस का जो मात्रक होता है वो क्या होता है? अवओम। प्रतिरोध का सीजीएस में मात्रक क्या होता है? ओम, जबकि एसआई मात्रक क्या होता है इसका? ओम, और सीजीएस मात्रक अवओम। और मैं बात करूं 2018 के अंदर, 2018 के अंदर जो jvvnl की एग्जाम लगी थी उसमें पूछा गया था एक अंतरराष्ट्रीय ओम, यानी कि 29 तारीख को जो एग्जाम हुई थी थर्ड शिफ्ट के अंदर, उसमें पूछा गया क्वेश्चन था एक एब्सोल्यूट ओम, एक एब्सोल्यूट ओम का अंतरराष्ट्रीय एक एब्सोल्यूट का मान क्या होता है? तो zero point one point triple zero four nine. अगला प्रश्न है प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम, यानी प्रतिरोधों की श्रेणी व समांतर क्रम, यानी बाकी जितनी आपकी एग्जाम बची हुई तो आपको प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम, समांतर क्रम, रेजिस्टेंस बात करें, और मैं बात करूं इसी के साथ कैपेसिटर वगैरह, आवेश वगैरह, इनके जो मात्रक है वो तो आपको कंफर्म याद करना ही है, क्योंकि इनसे प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन पूछ रहा है, और जब जब आगे जितनी एग्जाम बची हुई ना उनमें जरूर आएगा, ये तो कंफर्म 100% है। तो प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम, तो आर टी बराबर क्या होता है? आर वन प्लस आर टू, इस तरह से जितने भी आर उनको जोड़ दो। और एक एग्जाम अभी पूछा गया था एग्जाम में के अंदर कि प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम संयोजन में यदि एक प्रतिरोध का मान हटा दिया, एक प्रतिरोध हटा दिया जाए तो क्या होगा? प्रतिरोध में आर टी बराबर समतुल्य पहले की तुलना में क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। बिल्कुल सही है, यानी क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। रीजन क्या होता है कि अगर प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम समूह है और उसमें से एक प्रतिरोध हटा रहे हैं तो क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। और इसी तरह प्रतिरोध के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था कि डीसी बैटरी, आपकी जो बैटरी होती है, बैटरी के अंदर डीसी वोल्टेज होती है, तो नाम लिखे या ना लिखे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो क्वेश्चन था बैटरी के अंदर, बैटरी को बाह्य प्रतिरोध या आंतरिक प्रतिरोध से जोड़ा जाता है तो उसके प्रतिरोध में क्या प्रभाव पड़ता है? तो अगर मान लो आंतरिक प्रतिरोध आर वन प्लस आर टू, यानी प्रतिरोध क्या होता है? बढ़ जाता है। जैसे क्वेश्चन को थोड़ा घुमा घुमा के भी दिया हुआ था कि प्रतिरोध के बारे में काफी क्वेश्चन आए हुए थे। अब इस तरह क्वेश्चन नहीं पूछे समझ जैसे लंबाई बढ़ा दे चालक, तो हाँ एक क्वेश्चन पूछा गया था इसी में एक प्रतिरोध है और प्रतिरोध की लंबाई है एल का मान एक मीटर स्क्वायर और क्षेत्रफल भी इसका दिया हुआ था इसमें एक मीटर स्क्वायर, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि जबकि इसमें दिया हुआ था प्रतिरोध का मान, जैसे कि मान लो पांच ओम हो, प्रतिरोध का मान क्या हो पांच ओम, तो रो का मान, प्रतिरोध का मान आपको ज्ञात करना था, तो रो बराबर वन बटा आर, तो जिसके मान लो एक बटा पांच, तो यहाँ पांच है तो यहाँ क्या लग जाएगा जीरो, तो यहाँ आ गया पॉइंट और पांच दूनी दस, तो कितना आ गया दो। बट वहां ऑप्शन एग्जाम में बात करूँ तो एग्जाम में पांच नहीं था, एग्जाम में पूछा गया दो दिया, ओम का मान कितना दिया हुआ था दो ओम, तो दो ओम के अकॉर्डिंग अपन केस का मान निकालना है रो का मान, तो रो बराबर कितना हो जाएगा वन बटा आर और एक बटा दो और जीरो पॉइंट पांच। इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम संयोजन में यदि एक प्रतिरोध हटा दिया जाए तो उस परिपथ में प्रतिरोध का मान पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अभी डिस्कशन किया तो क्या हो जाएगा, प्रतिरोध का मान कम हो जाएगा। जैसे कि आपके सामने एक एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पर ये तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, एक का मान है दो ओम, इसका मान है तीन ओम और इसका मान है चार ओम। तो मैं आप बात करूं यहाँ पर फर्स्ट कंडीशन में, तो फर्स्ट कंडीशन में आर टी बराबर क्या हो जाएगा दो प्लस तीन प्लस चार, तीन दो पांच और चार नौ ओम, तो ये आ गया आर टी। अब सेकंड कंडीशन की बात करें क्वेश्चन के अनुसार, जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन के अनुसार यदि हम बात करें तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो क्वेश्चन में क्या कहा कि एक प्रतिरोध हटा दिया जाए, तो अब एक प्रतिरोध हटा देते हैं, इसमें ओपन परिपथ कर देंगे, जैसे कि एक प्रतिरोध हट गया ये वाला, ठीक है, ये कितने चार ओम, तीन ओम, दो ओम। आप पूछा गया इसमें समतुल्य प्रतिरोध, तो दो प्लस तीन तो कितना हो गया पांच ओम। ये प्रतिरोध है जो कि हट चुका है, इसमें कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो अब परिपथ में प्रतिरोध कितना हो गया पांच ओम, तो यानी कि कम हो जाएगा रेजिस्टेंस। और जो फुल फॉर्म से भी काफी क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, एक पूछा गया था एम पीसीबी की फुल फॉर्म, तो मोटर प्रोटेक्शन सर्किट ब्रेकर है। और बीआईएस की फुल फॉर्म की बात करूं ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, और टीआरएस की बात करूं टफ रबर शीतल केबल, और एमसीबी की मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, एलसीबी की अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, और एमसीसी की मॉड्यूल के सर्किट ब्रेकर। पीसीबी की पूछ ले तो प्रिंटेड सर्किट ब्रेकर। इस तरह से यानी जो फुल फॉर्म है वो भी काफी पूछ सकता है, तो आप उनको भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि उसमें जो वोल्टेज का मान कितना दिया हुआ था दस वोल्ट, और क्यू का मान दिया हुआ था उसमें दो कुलाम, और सी बराबर मान पूछा गया था, किसका मान पूछा गया था सी का, तो सी बराबर क्या होता है फॉर्मूला क्यू बटा वी, सी बराबर क्या हो जाएगा क्यू बटा वी। तो सी का मान आपको निकालना है, तो क्यू का मान कितना दिया हुआ है यहाँ पर दो, और वी का मान कितना है दस, दो पॉइंट दस, तो एक बटा पांच। यदि एक बटा पांच आपका आंसर था तो एक बटा पांच यदि आगे सोल्व किए कर रखा था इसी को तो जीरो पॉइंट यहाँ क्या लग जाएगा जीरो और जीरो पॉइंट दो कुलाम।
सॉरी दो फेरेड। सी का मान कितना हो जाएगा? 0.2 फेरेड, क्योंकि संधारित्र के मात्र की बात करूं, संधारित्र किसमें मापते हैं? फेरेड के अंदर। और कुलाम का दो होता तो फिर क्या होता है आंसर आवेश का कुलाम। अगला क्वेश्चन, केबल को छिद्र में सुरक्षित रखने, यानी जो केबल होती है केबल को आप छिद्र में डाल रहे हो या फिर छिद्र में सुरक्षित युक्त, या फिर जैसे कि मान लो चूहे या फिर कॉकरोच वगैरह, इनसे आपको सुरक्षित रखना हो तो जो आपका छिद्र है, जैसे कि मान लो आपका मीटर, एनर्जी मीटर होता है, जैसे कि आपका मान लो ये एक एनर्जी मीटर है, एनर्जी मीटर में आप जो वायर डालते हो इनपुट और आउटपुट, तो वहां पर एक स्क्रू टाइप का एक पीवीसी का एक लगा होता है, वो जो युक्ति उसे क्या कहते हैं? ग्रोमेट। और ये क्या करता है, जो आपकी वायर है उसको बिल्कुल फिक्स से फंसाए रखता है। तो ग्रोमेट क्या कार्य करता है, इनकी केबल को सुरक्षित चूहे वगैरह या फिर उसमें कीड़े मकोड़े जाने से उनको रोकता है। तो छिद्र को सुरक्षित रखने के लिए, छिद्र में सुरक्षित रखने के लिए, या फिर मैं बात करूं जैसे कि यहाँ केबल है, केबल पे तनाव लगेगा, तनाव से मान लो यहाँ जो कनेक्शन हो रखा है, यहाँ मीटर है और मीटर में केबल का कनेक्शन है, तो जैसे तनाव होगा तो ये वायर क्या होंगे, खींचेंगे, तो इससे कनेक्शन हट सकते हैं और मीटर अपना जैसे सील रहता है। तो ग्रोमेट जो केबल है, केबल खिंचाव करेगी तो ये वायर है, इन पे कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये केबल को यहाँ से क्या कर लेगा, जकड़ लेगा। तो क्या हो जाएगा ग्रोमेट। और एक होता है थिम्बल, और ग्रोमेट जैसे छत का पंखा होता है उसमें क्या लगा होता है, थिम्बल, या फिर हम बात करें ग्रोमेट। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति तो क्या कहलाएगा, जनित्र। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति जनित्र, या फिर मोटर की बात करूं तो मोटर है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति। निम्न में से आर्क वेल्डिंग, तो आर्क वेल्डिंग में कौन सा हो जाएगा, डिफरेंशियल जनित्र है। और यहाँ पूछा गया किसी प्रेरक में धारा वह वोल्टेज के मध्य संबंध, प्रेरक है जिसको कुंडली है, कुंडली के मध्य धारा वोल्टेज के मध्य संबंध पूछा गया था। तो यहाँ पर जो धारा है, धारा क्या रहेगी, पीछे रहेगी, और वोल्टेज क्या रहेगा इसमें आगे, वोल्टेज क्या रहेगा इसमें 90 डिग्री आगे, तो वी रहेगा धारा से 90 डिग्री आगे। तो ऑप्शन कुछ इस तरह से दिए हुए थे, इसमें धारा पीछे रहेगी, धारा आगे रहेगी, या वोल्टेज आगे, तो इस तरह से ऑप्शन तो क्या रहेगा, वोल्टेज आगे रहेगा। यदि मैं बात करूं कैपेसिटर की, तो कैपेसिटर में 90 डिग्री आगे क्या रहती है, धारा। और प्रतिरोध की बात करूं रेजिस्टेंस की, तो दोनों क्या रहते हैं, इन फेज। और इन फेज का भी क्वेश्चन दिया होता है, इन फेज के लिए क्या चाहिए आप लोगों को, रेजिस्टेंस। इसी में जो धारा और वोल्टेज समान चलते हैं। अगला क्वेश्चन था गुरुत्वाकर्षण की जो है इकाई यानी जो मात्रा हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर क्या हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण का मात्रा क्या है इसकी इकाई। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पूछा गया था प्लग सॉकेट का जो है सिंबल, तो प्लग सॉकेट की मैं बात करूं तो नर व मादा प्लग सॉकेट, तो ये हो जाएगा एक तरह तो सॉकेट नर, और ये हो जाएगा यहाँ पर मादा सॉकेट। तो इस तरह से क्या हो जाएगा ये प्लग व सॉकेट का डायग्राम। या फिर इसके अलावा आपको कौन जो डायग्राम दिया हुआ था यानी सिंबल, उसका राइट आंसर ये हो जाएगा इसका एसआई सिंबल नर, ये तो जाएगा यहाँ पर कह सकते हैं नर और इसे कह सकते हैं हम मादा। इसी के अलावा बात करें खतरे का सिंबल यानी कि डेंजर का सिंबल, तो ये होता है त्रिभुजाकार। इसमें पूछा गया था आकृति का आकार, तो कौन सा होता है? त्रिभुजाकार। जैसे कि यहाँ मान लो टॉक्सिक हैजार्ड या फिर लेजर बीम का खतरा जो भी है, यहाँ सिंबल बना होगा तो इसके अंदर धरातल का रंग तो कौन सा होता है? पीला। और कलर चित्र का रंग की बात करें तो कौन सा होता है? काला रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, अस्थायी वायरिंग में के लिए प्रयोग करते हैं तो क्लिट वायरिंग वगैरह जो मान लो आपको अस्थायी वायरिंग करनी है तो कौन सी वायरिंग करेंगे? जो कंडक्ट वायरिंग है वो तो कौन सी पड़ती है? महँगी वायरिंग। और एक क्वेश्चन पूछा गया था कंडक्ट वायरिंग, कंडक्ट वायरिंग का के निम्नलिखित में से भाग नहीं है, जो कंडक्ट वायरिंग में काम आने वाले भाग नहीं है। जैसे मान लो एल्बो हो गया, जंक्शन बॉक्स हो गया, कॉम्बिनेशन प्लायर, या फिर मैं बात करूं जैसे कि हैमर हथौड़ा भी हो गया, और मैं बात करें जैसे कि ड्रिल मशीन वो भी हो जाएगा। तो एक ऐसा ऑप्शन दिया हो जैसे मैं बात कर लूँ पीसीबी वगैरह या प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, तो वो क्या हो जाएगा? कंडक्ट वायर का भाग, जो कंडक्ट वायरिंग है उसका भाग नहीं होगा। तो वहां पूछा गया था ऑप्शन में जो आपका ऑप्शन होगा उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। तो कंडक्ट जो वायरिंग होती है उसका भाग नहीं है, और यहाँ अस्थायी वायरिंग उसका पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निम्नलिखित में से किस नियम के द्वारा ज्ञात नहीं की जाती है? देखो क्वेश्चन में यहाँ क्या पूछा है, विद्युत क्षेत्र की द-, जो दिशा है किस नियम के द्वारा ज्ञात नहीं की जाती है। तो एक ऑप्शन था उसमें जिसके द्वारा जो, अ, फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम, तो उसे तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम बनता है जबकि उसे ज्ञात नहीं कर सकते, तो फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम। और उसमें ऑप्शनों की बात करें तो ऑप्शन थे मैक्सवेल का स्क्रू नियम, फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम, फ्लेमिंग का बाएँ हाथ का नियम, इनसे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करते हैं जो कि फैराडे के नियम के अनुसार ज्ञात नहीं कर सकते, उसके नियम के अनुसार तो उत्पादन किया जाता है। भारत में सिंगल फेज तार प्रणाली फेज तार का रंग, देखो यहाँ पर क्वेश्चन शानदार था, फेज तार का रंग पूछा गया था। और मैं बात करूं फेज तार का रंग, तो फेज तार की अगर हम बात करें थ्री फेज में तो आर वाई और बी, ठीक है, रेड येलो ब्लू, लेकिन रेड उसमें ऑप्शन में दिया हुआ नहीं था। इसी के अलावा बात करूं ओ एफ आर सी या O F B ordnance factory board, इसके बात करूं तो इसमें जो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था न्यूट्रल तार का रंग फ्लेक्सिबल का, तो इसमें इसने आंसर माना था नीला। डीएमआरसी की बात करें, डीएमआरसी ने आंसर माना था काला, न्यूट्रल तार का रंग। और यहाँ बात करें jvvnl की, तो jvvnl में पूछा फेज तार का रंग और इनमें पूछा था न्यूट्रल तार का रंग, तो न्यूट्रल तार का रंग ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने माना नीला और डीएमआरसी ने माना काला। इसी के साथ बात करें फेज तार का रंग, तो फेज तार का रंग सामान्य क्या होता है? लाल रंग। कौन सा होता है? लाल रंग। और मैं बात करूं डीसी के अंदर या फिर मैं बात करूं डीसी में रेलवे के अंदर, रेलवे लाइन में फेज तार का रंग या न्यूट्रल जो पॉजिटिव तार है उसका रंग प्लस तार का रंग, तो वो क्या होता है? भूरा। तो ऑप्शन में था नीला, काला, भूरा, पीला। इसके अलावा बात बात करूं मैं अर्थ तार का रंग, तो अर्थ का होता है हरा या फिर हरा प्लस पीला। तो यहां बात करें सिंगल फेज, तो सिंगल फेज में अगला प्रश्न है, यदि पीड़ित विद्युत संपर्क में है, यानी कोई पीड़ित है वो विद्युत संपर्क में है तथा उसे छुड़ाने के लिए सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? तो सर्वप्रथम क्या करोगे, उसे पकड़ोगे, हाथ से पकड़ खींचोगे या फिर कंबल से पकड़ खींचोगे या फिर आप मेन स्विच बंद करोगे। सबसे पहले क्या करोगे आप, जो मेन स्विच है उसे क्या करोगे, ऑफ करना है, उसके बाद उसे वहां से विद्युत संपर्क से छुड़ाना है। जैसे आप मेन स्विच ऑफ करोगे वो अपने आप खुद ही छूट या नीचे गिर जाएगा और उसको आप फिर उसका प्राथमिक उपचार करना है। सबसे पहले क्या करोगे, मेन स्विच आपको क्या करना है, ऑफ करना है। और ऑप्शन में दिया हुआ था मेन स्विच ऑफ करेंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा, मेन स्विच ऑफ करेंगे। और अगला क्वेश्चन है, आग बुझाने का उपकरण प्रयोग में निम्नलिखित में से किया जाता है, यानी कि आग बुझाने का जो उपकरण होता है उसका प्रयोग क्यों लेते हैं। क्वेश्चन इस तरह से था, प्रयोग क्यों लेते हैं, ये तो सब जानते हैं आग बुझाने के लिए काम लेते हैं, लेकिन प्रयोग क्यों लेते हैं, बस क्वेश्चन में गुमराह करने का था। और उसमें ऑप्शन दिए हुए थे आग बुझाने के लिए, आग लगाने के लिए, इस तरह से तो आग बुझाने के लिए काम में लेते हैं। अगले प्रश्न की बात करें तो ओम का नियम, तो ओम का नियम किन पुर्जों पर लागू होता है? तो पैसिव पुर्जों के ऊपर लागू होता है। और मैं बात करूं एक्टिव, तो एक्टिव पुर्जे वह पुर्जे जो ओम व किरचॉफ के नियम का पालन नहीं करते, और पैसिव पुर्जे वो पुर्जे जो ओम व किरचॉफ के नियम का क्या करते हैं, पालन। पैसिव पुर्जों की बात करूं तो सामान्य से एग्जाम्पल लूं, प्रतिरोध, कैपेसिटर, एल, कुंडली, ये क्या हो जाएगा प्रतिरोध के नियम। और यहाँ बात करूं एक्टिव, तो जैसे डायोड वगैरह, ट्रांजिस्टर वगैरह, ये कौन से हो जाएंगे, एक्टिव पुर्जे। और प्रतिरोध से ही पढ़ते हैं एग्जाम में गया जो ओम का नियम है उससे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ओम का नियम लागू होता है, ओम का नियम की अगर हम लागू की बात करें तो ओम का नियम लागू कहाँ होता है, एसी व डीसी दोनों के लिए, लेकिन एसी में कहाँ लागू होता है, केवल प्योर रेजिस्टेंस यानी कि शुद्ध परिपथ, और डीसी में प्रत्येक जगह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में प्रतिचुंबकीय पदार्थ, यानी कि यहाँ पूछा गया डायामैग्नेटिक पदार्थ। डायामैग्नेटिक पदार्थ वह पदार्थ जो चुंबक को अपनी तरफ बिल्कुल भी आकर्षित नहीं करते हो। तो मैं बात करूं चालक, तो जितने भी चालक है वो किसमें आते हैं, प्रतिचुंबकीय पदार्थ के अंदर। या फिर मैं बात करूं लकड़ी, पत्थर, या फिर जैसे, तो ये किसमें आ जाएंगे, प्रतिचुंबकीय पदार्थ में। इसी के बात करूं एल्युमिनियम, तो एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम किसमें आएगा? अनुचुंबकीय पदार्थ में। किसमें आएगा? अनुचुंबकीय में। और यहां मैं बात करूं लोहा, तो लोहा आएगा चुंबकीय पदार्थ में। और अधिकतर चालक किसमें आते हैं? जैसे कि सोना, चांदी, तांबा, ये किसमें आ जाएंगे? प्रतिचुंबकीय पदार्थ के अंदर। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? डेसिबल में। भूमिगत केबल के शॉर्ट सर्किट स्थिति में दोष का पता करने के लिए क्या दोष, कौन सा दोष देखा जाता है? लूप मरे टेस्ट। भूमिगत केबल का अधिकतम वोल्टेज प्रास तो ये हो जाएगा 220 वोल्टेज से लेकर छियासठ किलो वोल्ट तक, ये ऐसे काम ले सकते हैं छियासठ केवी तक। विद्युत धारा स्रोत का आंतरिक प्रति, जो प्रतिरोध है वो क्या हो जाएगा? इन्फिनाइट। और यहां मैं बात करूं एमीटर, एमीटर, एमीटर का आंतरिक प्रतिरोध शून्य, वोल्टमीटर का आंतरिक प्रतिरोध उच्च, या फिर यहां बात करूं कम और यहां शून्य लेंगे तो यहां क्या आ जाएगा? इन्फिनाइट। और यहां बात करें आदर्श धारा स्रोत का आंतरिक जो आदर्श धारा स्रोत का जो प्रतिरोध है वो क्या हो जाएगा? अनंत। इसके अलावा बात करूं वोल्टेज स्रोत, वोल्टेज स्रोत तो उसका क्या हो जाएगा? शून्य। धारा स्रोत का प्रतिरोध क्या होता है? अनंत। वोल्टेज स्रोत का क्या हो जाएगा? शून्य। और एमीटर का आंतरिक प्रतिरोध शून्य, वोल्टमीटर का आंतरिक प्रतिरोध अनंत, आदर्श स्थिति में, आइडल स्थिति में। और यहाँ ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता का मान मात्रक पूछा गया तो क्या होता है? कैंडला। और दोस्तों आपको जो इल्यूमिनेशन जो लैंप है, लैंप से संबंधित क्वेश्चन देखना चाहते हो तो आपकी जो क्लास डली हुई है चैनल पे वो देख सकते हो, उसमें ज्योति तीव्रता वगैरह जितने भी मात्रक है उनके बारे में पूरा विस्तार से बताया हुआ है। और जितने भी साथी नए जुड़ रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला क्वेश्चन है फिलामेंट लैंप, यानी जो सामान्य लैंप है फिलामेंट उसका गलनांक, टंगस्टन जो लैंप है टंगस्टन फिलामेंट उसका गलनांक, तो गलनांक की बात करूं तो कितना होता है? चौंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड। या फिर मैं बात करूं कार्यकारी तापमान, कार्यकारी तापमान, तो कार्यकारी तापमान जो होता है वो कितना होता है इसका? वो होता है लगभग पच्चीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड या फिर सत्ताईस सौ डिग्री सेंटीग्रेड कार्यकारी तापमान। और एक क्वेश्चन पूछा गया था जिसे डायग्राम दिया हुआ था लैंप का, जिसे लैंप का डायग्राम हो गया, यहाँ पे जुड़ा होगा इसमें तंतु, तो तंतु किस भाग में है? तो जैसे कि मान लो इसकी नंबरिंग यहाँ दे दी हुई हो, इसकी यहाँ नंबरिंग एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर। तो तंतु किस भाग में जुड़ा हुआ है? वो जुड़ा हुआ दो नंबर भाग पे। तो आपके जिस भाग में नंबर जुड़ा हुआ तो वो क्या हो जाएगा? राइट आंसर। अगला प्रश्न है, सामान्य प्रकाश व्यवस्था लैंप जीएलएस लैंप का तंतु किसका बना होता है? टंगस्टन का। अगला प्रश्न है, गैल्वेनोमीटर। जो गैल्वेनोमीटर क्या होता है? धारा का विक्षेप दर्शाने वाला। और इसके आपको मान बढ़ाना तो कौन सा जो प्रतिरोध जोड़ोगे? शंट प्रतिरोध। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उपकरणों के द्वारा जो माप सीमा, मान लो जो आपका एक तो था ऑप्शन में एमीटर, सॉरी क्वेश्चन इस तरह से था, निम्नलिखित किसी के द्वारा जो उपकरण, जो आपके जो उपकरण है, उपकरणों की माप सीमा किसके द्वारा बढ़ाई जाती है, किनके द्वारा उपकरणों की माप सीमा बढ़ाई जाती है। क्वेश्चन इस तरह से था जो उपकरण है उनके माप सीमा बढ़ाने के लिए आप क्या प्रयोग में लेंगे या किसके द्वारा बढ़ाई जाती है। तो ऑप्शन थे आपके पास में वर्धक प्रतिरोध, शंट प्रतिरोध, सीटी, पीटी, सभी। ये हो जाएगा A option, B option, C option, D option और ये। तो क्या हो जाएगा? राइट आंसर सभी। मैं सभी की माप सीमा इनके माध्यम से बढ़ा, ये तो हाई उपकरण होते हैं वैसे ही, तो सभी। देखो शंट प्रतिरोध, एमीटर, वर्धक, जैसे कि आपका क्या है वोल्टमीटर। विभवांतर की इकाई, तो यहां मैं बात करूं ईएमएफ, विभवांतर या फिर विभव, तो इन सभी की इकाई क्या होती है? वोल्ट। और इकाई से भी, यानी जो इकाई से अगर हम बात करें तो इकाई से काफी क्वेश्चन आ रहे हैं, बिल्कुल बेसिक। ओम प्रतिरोध की इकाई तो क्या होती है? ओम। संधारित्र क्या होती है? फेरड। प्रेरक क्या होती है? हेनरी। तो इस तरह यानी जो आपके मान है, मान से डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहे थे। और मैलेट, तो मैलेट क्या होता है? यह लकड़ी या फिर पीवीसी का बना होता है, जो लकड़ी या फिर जो आपका होता है हैमर है, मैं बात करूं हैमर की, तो ये हैमर के समान ही होता है, लेकिन कहाँ प्रयोग में लेते हैं इसे? जो आपके तांबे की कुंडली वगैरह है, सीट मेटल है, उनको ठोकने के लिए काम में लेते हैं। एक मोटर जिसकी गति कितनी है? 500 आरपीएम, और वह 12, उसकी पोलो की संख्या कितनी है? 12। तो मोटर की आवृत्ति, तो यहाँ पर आपको निकालना है एफ, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा? पी एन बटा 120। तो पी का मान कितना दिया हुआ है? 12, और यहाँ पर कितना है? 500, तो 120, तो 0 0 12, तो कितना हो जाएगा 50 हर्ट्ज। और एक क्वेश्चन पूछा गया था एक्सएल बराबर होता है तो टू पाई एफ एल, और एक्स सी बराबर बात करूं ये तो हो गया एक्स एल बराबर, और एक्स सी बराबर तो one upon two pi F C, ये पूछा गया था। और एक पूछा गया था अनुनाद रेजोनेंस जो फ्रीक्वेंसी उसका मात्रक, शंट कॉइल जो शंट मोटर होती है उसमें कॉइलों की संख्या, तो जैसे शंट मोटर की हम बात करें तो एक तो हो जाएगा इसमें आर्मेचर और एक हो जाएगी शंट कुंडली। तो क्वेश्चन पूछा शंट मोटर में कॉइलों की संख्या है, जो शंट कॉइलों की संख्या कितनी होती है एक, तो राइट आंसर है एक। अगला प्रश्न अल्टरनेटिव की रेटिंग, जो प्रत्यावर्ती उसकी रेटिंग किसमें दे दी, किलो वोल्ट एम्पियर केवीए में। मोटर की गति किस उपकरण के द्वारा नापी जाती है, तो टेकोमीटर। सिंक्रोनस मोटर में डैम्पर, डैम्पर कुंडली, तो डैम्पर कुंडली क्या काम आती है, उसे स्वचालित यानी कि सेल्फ स्टार्ट करने के लिए स्वचालित। या फिर मैं बात करूं प्रत्यावर्तक के अंदर, प्रत्यावर्तक, तो प्रत्यावर्तक में डैम्पर कुंडली आंतरिक संतुलन के, के लिए काम में आती है। अगला क्वेश्चन, किसी मोटर का रोटर स्टेट, रोटर स्टेटर, किसी मोटर का रोटर व स्टेटर चुंबकीय क्षेत्र के समान गति कर घूर्णन कर रहे हैं तो वह मोटर कहलाएगी, तो वह क्या कहलाएगी, उसे क्या कह सकते हैं हम, प्रत्यावर्तक अल्टरनेटर है। तो अल्टरनेटर में क्या होता है, सिंक्रोनस गति पर घूमता है, अब जो उसका स्टेटर वगैरह रोटर वगैरह। निम्न में से किस मोटर का बलागुण निम्न होता है, देखो ऑप्शन में अगर हम बात करूं तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया शेडेड पोल मोटर से, यानी कि जो सबसे कम बलागुण की मोटर होती है ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको देना। जैसे मान लो शेडेड पोल मोटर ऑप्शन में हो तो सबसे कम क्या हो जाएगी, शेडेड पोल मोटर। इसकी दक्षता की बात करें तो लगभग चालीस परसेंट या मान लो पच्चीस परसेंट तक क्या होती है इसकी दक्षता होती है। हाथ की कलाई में कौन सी मोटर प्रयोग में ली जाती है, तो कौन सी हो जाएगी, शेडेड पोल मोटर। हाथ की कलाई घड़ी में कौन सा सेल प्रयोग में काम लेते हैं, तो बटन सेल, और बटन सेल का दूसरा नाम पारा सेल। और सेल से कल जो एग्जाम लगी थी उसमें पूछा गया था सेल के बारे में, एक तो निकल आयरन सेल और एक सौर सेल। तो निकल आयरन सेल में N H four C L और जो के पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है ये क्या होता है, क्षारीय क्षार होता है, और क्षार भी कौन सा होता है? कमजोर। तो इससे भी क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में। अगला प्रश्न है अड़सठ नंबर, ऐसी मोटर में रोटर स्लॉटों को तिरछा क्यों किया जाता है? कॉगिंग दोष से दूर प्राप्त करने, कॉगिंग दोष ना हो, जकड़न दोष ना हो। तो जकड़न दोष को दूर करने के लिए क्या काम लेते हैं? जो रोटर स्लॉट होते हैं उनके क्या करते हैं? तिरछा करके रखते हैं। और मान लो अगर किसी मोटर में कॉगिंग दोष हो जाता है तो मोटर एक बटा सात गति पर गुणन करती है। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना सिक्सटी नाइन, किस ऐसी मोटर का टॉर्क न्यूनतम? तो सामान्य बात करें ऑप्शन के अकॉर्डिंग, अगर मान लो ऑप्शन में जो सबसे कम मोटर है तो जैसे कि सैडल पर मोटर वगैरह, तो आपका राइट आंसर। ये आज जो इस तरह क्वेश्चन है आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देना होता है इनका। अगले प्रश्न की बात करें, निम्न में से किस उपकरण के माध्यम से आर्मेचर प्रतिरोध का मापन किया जाता है? तो आर्मेचर प्रतिरोध मापना है तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जैसे मान लो आपका वहां केल्विन ब्रिज, केल्विन ब्रिज, तो क्या हो जाएगा राइट आंसर। और आर्मेचर प्रतिरोध के बात करूं तो क्या होता है जीरो पॉइंट एक, यानी कि एक ओम से कम। तो यहां हम बात करें तो अन्य क्वेश्चन की, तो वह ब्रिज जिसके माध्यम से न्यूनतम प्रतिरोध मापा जाता है तो कौन सा? केल्विन ब्रिज। या फिर बात करूं इंसुलेशन तो कौन आ जाएगा? मेगर। इंसुलेशन मापना हो तो किसके माध्यम से? मेगर। और मेगर क्या मापता है? उच्च प्रतिरोध। और जितने साथ नए जुड़ रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करते रहिए। अगला क्वेश्चन है गिलहरी पिंजरा प्रेरण मोटर, तो कौन सा रोटर प्रयोग में लेते हैं? तो गिलहरी पिंजरा प्रेरण मोटर में जो गिलहरी पिंजरा प्रेरण मोटर है उसमें कौन सा स्क्वायर केज रोटर काम में लेते हैं। जितने भी साथी चैनल पर जुड़े हैं प्लीज बिना सब्सक्राइब किए हुए चैनल से ना जाए और सब्सक्राइब करना ना भूले। साथ ही बेल आइकन प्रेस करें, जो बेल आइकन दिया हुआ है आपके सामने, जो उस बेल आइकन पर जो घंटी का चिन्ह है उसको एक बार जरूर दबा दे ताकि सबसे पहले जो वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों किसी भी प्रकार की क्वेश्चन में कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके कमेंट में बता सकता है, यानी सबको स्वतंत्रता का अधिकार है, सब भारत के नागरिक स्वतंत्रता का अधिकार है, आप सब कमेंट कर सकते हो, किसी प्रकार को रोक टोक नहीं है। हाँ, बट गलत कमेंट ना करें। और कई कमेंट आ रहे हैं कि सर ये क्वेश्चन नहीं आया, आपके साथ गलत है। जी हाँ बिल्कुल, आप कमेंट करके बता सकते हो, आपके उसमें बिल्कुल अच्छी तरह से solution किया जाएगा, गलत है या फिर क्वेश्चन सही है। बस होता क्या है, जैसे कि आप क्वेश्चन देख रहे हो, यहाँ क्वेश्चन को अपने सिर्फ डाटा मिलता है, ये नहीं क्वेश्चन की पूरी लैंग्वेज वहां से अपन छाप लेंगे। पेपर तो वो वैसे वैसे अपने को मिलता है नहीं, बस क्वेश्चन के अगर हमें हिंट मिलता है जैसे कि गिलहरी पिंजरा प्रेरण मोटर रोटर है, तो स्टूडेंट आगे ये बताएगा सर गिलहरी पिंजरा प्रेरण मोटर में से क्वेश्चन पूछा गया था, रोटर के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। तो अब वो रोटर के बारे में रोटर का नाम पूछ सकता है या रोटर के कार्य पूछ सकता है, किसी कोई पूछ सकता है, बट अपन ने यहाँ उसका एग्जैक्ट डाटा उठाते हैं कि इसके बारे में समथिंग क्वेश्चन था। और जैसे कि आप अपने आज इकहत्तर क्वेश्चन देख लिए तो इकहत्तर से मान के चलो लगभग अपन ने इकहत्तर से कई इकहत्तर क्वेश्चन पढ़ लिए, प्रत्येक क्वेश्चन के अंदर अपने एक या दो क्वेश्चन आप सोल्व करते आ रहे हैं। तो जैसे गिलहरी पिंजरा प्रेरण रोटर आ गया। तो अब अब जो गिलहरी पिंजरी प्रेरण जो मोटर है उसके बारे में आपको पूरी डिटेल से आपको पढ़ना है। ये नहीं आप रोटर पढ़ रहे हो, से मान लो रोटर के बारे में, अल्टरनेटर के बारे में आ गया तो अल्टरनेटर से समांतर क्रम आ गया या फिर श्रेणी क्रम आ गया, जो भी है, तो उन सभी के बारे में आपको पूरी डिटेल से पढ़ना है। और किसी प्रकार के क्वेश्चन में कोई गलती हो तो आप कमेंट करके बता सकता है, उसका आपको साथ ही solution है मिल जाएगा। और जितने भी साथी जो कमेंट, जो क्वेश्चन आपको याद है वो कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप कमेंट कर सकते हो, या फिर आप जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया, वहां से आप टेलीग्राम पे भी आप क्वेश्चन मैसेज कर सकते हो। और रही बात पीडीएफ की, काफी स्टूडेंट के कमेंट आ रहे हैं पीडीएफ, तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम चैनल के ऊपर उपलब्ध करा दी जाएगी, या फिर कुछ टाइम बाद जो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें पीडीएफ का जो लिंक है वो एक्टिव कर दिया जाएगा, वहां से भी आप पीडीएफ आपको मिल जाएगी।
ट्रांसफार्मर में नमी जाने पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी जो ट्रांसफार्मर होता है ट्रांसफार्मर के अंदर नमी चली आएगी तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो उसमें होता है आपको ऑप्शनों के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना होता है, बट यहाँ ऑप्शन तो अपने पास है नहीं, तो इसके ऑप्शन अपन बनाए। तो जैसे कि पहले ऑप्शन की अगर हम बात करें यानी कि सही हो सकते हैं इसके नियम अगर हम बात करें तो नमी से क्या होगा, उसका अचालक जो परत होगी, अचालक परत क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी। और यदि मान लो तेल अत्यधिक क्या है, गर्म, तेल क्या है अत्यधिक गर्म है, तो उस टाइम पे उसमें क्या हो सकता है, ब्लास्ट हो सकता है। तो सीधी सीधी भाषा में बात करें हम तो दक्षता क्या हो जाएगी उसकी कम हो जाएगी और ट्रांसफार्मर सुचारू रूप से कार्य नहीं करेगा, यानी कि उसका अचालक परत क्या हो जाएगी, खराब हो जाएगी, इंसुलेशन खराब होगा तो क्या हो सकता है उसमें शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो आपसे ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना होता, ठीक है। तो यहाँ बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट को जिस तरह से अपना लेड एसिड सेल से संबंधित क्वेश्चन था, इसमें पूछा गया था ऋणात्मक जो सीसा संचायक सेल होता है या बैटरी, उसकी जो ऋणात्मक प्लेट होती है यानी कि नेगेटिव प्लेट होती है वो किसकी बनी होती है। तो यहाँ पर बात करूँ जो सीसा संचायक सेल के अंदर दो प्लेट होती है, एक तो होती है धन प्लेट और एक होती है ऋण प्लेट। तो धन प्लेट की मैं बात करूँ तो धनात्मक प्लेट जो बनी होती है किसकी बनी होती है, पी बी ओ टू की। किसकी बनी होती है, पी बी ओ टू की। और ऋणात्मक प्लेट की बात करूँ मैं तो किसकी बनी होती है, पीबी की। तो यहाँ क्या पूछा गया है कि जो ऋणात्मक प्लेट होती है वो किसकी बनी होती है, पीबी की। तो यहाँ इसके अगर मैं हिंदी में बात करूँ तो पीबी क्या बोलते हैं अपने, शुद्ध सीसा, शुद्ध शीशे की बनी होती है। या फिर मैं बात करूँ स्पंजी सीसा, स्पंजी सीसा। और यहाँ पीबीओ टू की बात करूँ तो इसे क्या हो जाएगा, लेड पेरोक्साइड। तो जो सीसा संचायक सेल होता है उसकी जो ऋणात्मक प्लेट होती है वो किसकी बनी होती है, स्पंजी, यानी कि जो लेड पेरोक्साइड की धनात्मक प्लेट तो लेड पेरोक्साइड की बनी होती है। और जबकि कैथोड या फिर मैं बात करूं ऋणात्मक प्लेट जो किसकी बनी होती है, स्पंजी सीसा, यानी कि शुद्ध शीशे क्या बनी होती है, ये सीस प्लेट। और इसी के अलावा अगर मैं बात करूं जो अपना लेड एसिड सेल है यानी कि जो सीसा संचायक सेल है उसके अंदर जो
इलेक्ट्रोलाइट डालते हैं वो कौन सा डालते हैं, एच टू एस ओ फोर, यानी कि तनु गंधक का अम्ल। कौन सा डालते हैं, तनु गंधक का अम्ल। और इसकी अगर हम वोल्टेज की बात करें तो कितनी होती है, 2.2 वोल्ट प्रति सेल। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना वो भी सेल से संबंधित यानी बैटरी से संबंधित क्वेश्चन है, चार्जिंग से। और यहाँ पूछा गया ट्रिकल चार्जिंग विधि प्रयोग में ली जाती है। जो ट्रिकल चार्जिंग विधि है, ट्रिकल चार्जिंग विधि को ही बोलते हैं टपकण या बूंद बूंद आवेश। तो जो ट्रिकल चार्जिंग विधि है वो कहाँ प्रयोग में लेते हैं, क्वेश्चन में पूछा गया। तो ट्रिकल चार्जिंग में बात करूँ तो ट्रिकल चार्जिंग विधि जो सल्फेशन दोष होता है बैटरी के अंदर, कौन से दोष, सल्फेशन दोष, सल्फेशन है दोष। और सल्फेशन दोष को ही कहते हैं दृढ़ गंधक दोष। इसमें होता है क्या है कि जो लेड एसिड बैटरी है वो लंबे समय तक डिस्चार्ज अवस्था में पड़ी रहती है, तो उसमें क्या जो सल्फेट जो प्लेट होती है, प्लेटों पर लेड सल्फेट क्या होता है, खड़ा होता है, जम जाता है, इसलिए उस पर क्या हो जाती है, उसको ट्रिकल चार्जिंग विधि के माध्यम से चार्ज किया जाता है। इसमें होता है क्या है कि ट्रिकल चार्जिंग में एक एम्पियर से कम यानी लगभग एक एम्पियर की धारा लंबे समय लगभग सात से पंद्रह दिन तक उसमें प्रवाहित की जाती है। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना चार नंबर। और जितने भी साथी नए जुड़ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक संख्या में शेयर कीजिए। अगला क्वेश्चन है, एक three phase induction motor है, three phase induction motor synchronous गति पर कार्य कर रही है, यानी कि जो उनको थ्री फेज इंडक्शन मोटर है, तीन थ्री फेज इंडक्शन मोटर वो किस गति पर कार्य कर रही है, सिंक्रोनस गति, तुल्यकालिक गति पर घूम रही है। उसका जो रोटर है किस गति पर घूम रहा है, तुल्यकालिक गति पर घूम रहा है। तो वो मशीन किस मशीन के समान कार्य यानी होगी। तो यहाँ क्वेश्चन इस तरह से यानी कि जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है जैसे कि वो किस गति पर घूम रही है, तुल्यकालिक। तो अगर मैं मोटर की बात करूँ तो कौन सी, तुल्यकालिक की बात है। जबकि यहाँ किस युक्ति के भांति कार्य, तुल्यकालिक तो यहाँ इसमें आएगा नहीं, तो किसके भांति, प्रत्यावर्तक, प्रत्यावर्तक यानी कि आपका जो अल्टरनेटर होता है अल्टरनेटर के समान कार्य करेगी।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच नंबर अपना, निम्नलिखित में से शेडेड पोल मोटर का कार्य। जो शेडेड पोल मोटर होती है, शेडेड मोटर जो पोल मोटर है यानी कि छाया अंकित रूप मोटर, उसका आपको कार्य बताना है। तो सामान्य जो लास्ट, अगर मैं लास्ट एग्जाम की बात करूँ तो लास्ट एग्जाम में पूछा गया था कि हाथ कलाई, जो कलाई की घड़ी होती है, हाथ कलाई जो हाथ की घड़ी होती है उसमें कौन सी मोटर काम लेते हैं अपने, शेडेड पोल मोटर, ठीक है। और जो हाथ की घड़ी होती है उसमें अगर मैं सेल की बात करूँ तो कौन सा सेल, बटन सेल, और बटन सेल को क्या बोलते हैं, पारा सेल। तो यहाँ क्या हो जाएगा, घड़ी के अंदर, सामान्य बात करें घड़ी के अंदर, या फिर मैं बात करूँ खिलौनों की मोटरों में कौन सी घड़ी काम लेते हैं, शेडेड पोल मोटर या हेयर ड्रायर, हेयर ड्रायर। तो आपका जो भी ऑप्शन था ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना हो, यानी कि हेयर ड्रायर हो गया, घड़ी हो गई, या खिलौने की मोटर, तो इनमें कौन सी मोटर होती है, शेडेड पोल मोटर। और दोस्तों शेडेड पोल मोटर के बारे में यदि मैं बात करूँ तो काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, यानी शेडेड पोल मोटर के बारे में अब तक काफ़ी क्वेश्चन आ चुके हैं, प्रत्येक एग्जाम में इसके बारे में कोई ना कोई क्वेश्चन, एक ना एक क्वेश्चन आ रहा है। कभी शेडेड पोल मोटर के एक बार तो क्वेश्चन पूछा गया दक्षता।
सैडल पोल मोटर क्या पूछ चुका है, दक्षता, और एक पूछ चुका है टॉर्क। और एक बार पूछा था इसी में jvvnl के एग्जाम में, अभी 2022 के अंदर ही मैं बात करूं, एग्जाम का दिन पता नहीं है बट एग्जाम की बात करूं तो इसे पूछा गया था, मोटरों का नाम दे दिया गया था और सबसे कम दक्षता वाली मोटर तो कौन सी, सैडल पोल मोटर। और आज पूछा गया इसी में सैडल पोल मोटर का कार्य, यानी क्वेश्चन वही क्वेश्चन क्या हो रहा है वापस से रिपीट है। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और अगला प्रश्न कुछ इस तरह से अपना, यहाँ बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है अपना। आवेश की इकाई, तो आवेश की इकाई क्या हो जाएगी यहाँ पर, कुलाम। अगला प्रश्न है, और दोस्तों साथी सभी साथी को शेयर करना ना भूले, सभी साथी शेयर करते रहिए। अगला क्वेश्चन है, दो चालक प्लेटों के मध्य कुचालक पदार्थ भरा भरने पर वह कहलाता है। जैसे कि मान लो ये कोई दो चालक प्लेटें हैं, अब इसके मध्य किया क्या, क्या भर दिया गया, कुचालक पदार्थ यानी पराविद्युत पदार्थ भर दिया गया। तो किसका डायग्राम बन गया, सीधी वास्तव में बात सिंबल, तो किसका बन गया, संधारित्र का। किसका बन गया, संधारित्र का। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर, संधारित्र। ऑप्शन में अगर बात करूँ तो जो ऑप्शन थे पांच, उसमें था एक में संधारित्र दिया हुआ था, वोल्टेज वगैरह कुछ इस तरह के मान दिए हुए थे, तो क्या हो जाएगा राइट आंसर आपका संधारित्र, यानी कैपेसिटर जिसका भी राइट आंसर था वो किसका क्या हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, डीसी कंपाउंड मोटर में फील्ड रेगुलेटर, यानी जो डीसी कंपाउंड मोटर है उसके अंदर फील्ड रेगुलेटर फील्ड डाइवर्टर लगा हुआ है, तो उसका कार्य क्या होगा, यानी जो फील्ड रेगुलेटर का कार्य क्या होगा कि जो उसके फील्ड धारा को क्या करेगा, वो कंट्रोल करेगा, या मैं बात करूँ फ्लक्स को क्या करेगा, कंट्रोल करेगा। अगला प्रश्न है अपना नौ नंबर, सेलों का श्रेणी व समांतर क्रम। दोस्तों सेलों के अगर मैं बात करूँ श्रेणी और समान, स्पेशल किसके बारे में, श्रेणी व समांतर या प्रतिरोधों का या सेलों का, तो इसके बारे में भी काफ़ी क्वेश्चन है पूछे जा रहे हैं। तो आपको सेलो और श्रेणी क्रम का जो समांतर क्रम का फॉर्मूले है वो भी आपको ध्यान रखने हैं। यहाँ पूछ लिया गया सेलों का श्रेणी क्रम व समांतर क्रम में जोड़ने पर आपको प्राप्त होता है। ऑप्शन की बात करूँ तो ऑप्शन आपके कुछ इस तरह से थे, इसमें यदि आपको जो सेलो के श्रेणी क्रम में जोड़ रहे तो क्या मिलते हैं, धारा जो सॉरी सेलो को श्रेणी क्रम में जोड़ने से क्या मिलेगी, वोल्टेज का मान बढ़ेगा, वोल्टेज का मान क्या हो जाएगा, बढ़ेगा, तो कह सकते हैं हम हाई वोल्टेज। और यदि समांतर क्रम में जोड़ रहे तो वोल्टेज तो वही रहेगी, लेकिन बढ़ेगा क्या इसमें, ए एस क्षमता हाई हो जाएगी, तो क्या बढ़ जाएगी, श्रेणी क्रम में जोड़ने से तो क्या बढ़ेगा, वोल्टेज बढ़ेगा, और समांतर करने में जोड़ने से उसकी सेलों की दक्षता यानी कि ए एच दक्षता बढ़ जाएगी। तो आपको ऑप्शन को अकॉर्डिंग जो राइट आंसर था वो हो जाएगा, आप यहाँ पता लगा सकते हो क्या आंसर होगा इसका। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, ट्रांसफार्मर तेल की, देखो यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक, यहाँ हो जाएगा पराविद्युत क्षमता। जो ट्रांसफार्मर तेल है उसकी पराविद्युत क्षमता यानी कि डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है। तो मैं बात करूँ सामान्य से, ट्रांसफार्मर तेल की जो सामान्य क्षमता अगर कितनी होती है, तैंतीस किलो वोल्ट, तो आप तैंतीस किलो वोल्ट प्रति एम एम। तो आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग राइट आंसर देना है। जैसे मैं बात करूँ तो मैक्सिमम 25 से लेकर आप 40 तक इसका आंसर दे सकते हो, जो भी आपका 25 और 40 के मध्य में होगा। जैसे मान लो आपका मैक्सिमम 25 है तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 25। अगर मैक्सिमम जैसे कि 30 आ रहा है तो राइट आंसर क्या हो जाएगा 30। अगर 30 से ऊपर हो तो फिर आपका क्या रहेगा आंसर 30। और अगर ऑप्शन में 33 दिया हो तो क्या हो जाएगा फिर आपका आंसर 33। तो आपको ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या देना होता है, आंसर देना होता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कुछ इस तरह से है, पुर्जे पुर्जे किस युक्ति के ऊपर स्थापित किया है। यानी क्वेश्चन पूरा अधूरा है, बट क्वेश्चन में इससे पूछा गया था कि जो पुर्जे होते हैं, जैसे मान लो आपकी जो सिलिकॉन वगैरह आईसी वगैरह होती है, जैसे कि आईसी हो गई, ट्रांजिस्टर हो गया, ये वगैरह जो होते हैं किसके ऊपर स्थापित किए जाते हैं, तो किसके ऊपर स्थापित किए जाते हैं, पीसीबी के ऊपर, यानी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड के ऊपर। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट, यानी जो मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट होता है उसका सिंबल दिया होता है और उसके बारे में पूछा गया था, सिंबल के बारे में दिया होता है और उसके बारे में पूछा गया था। तो मूविंग कॉइल के इंस्ट्रूमेंट के सिंबल की बात करूँ तो इस तरह क्या होता है उसका सिंबल होता है, और ये एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका था। ठीक है, इस तरह से क्या होता है मूविंग कॉइल सिंबल इंस्ट्रूमेंट का सिंबल। और मूविंग कॉइल आयरन की मैं बात करूँ तो उसका सिंबल किस तरह से होता है, इस तरह से। अगला प्रश्न अपना, डीसी मोटर में घूमने वाला भाग, तो डीसी मोटर में घूमने वाला भाग क्या कहलाता है, आर्मेचर। डीसी मोटर की बात करें, अगर मैं यहाँ बात करूँ एसी मोटर, तो फिर आर्मेचर पे क्या कहेंगे इसमें, रोटर। डीसी मोटर में आर्मेचर और एसी मोटर में रोटर घूमने वाला भाग। अगला प्रश्न है, एक मोटर में पोलों की संख्या कितनी है, चार, और फ्रीक्वेंसी का मान है पचास हर्ट्ज। तो सप्लाई से उस मोटर की क्या पूछी गई गति, तो एन बराबर हो जाएगा 120 एफ बटा पी, तो चार तीन बारह, तो कितना हो गया तीस और तीन पंजियो पंद्रह, तो पंद्रह सौ आर पी एम जिसका भी राइट आंसर था वो क्या जाएगा सही इसका आंसर। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर पूछा गया था तीस वाट के एक फ्लोरोसेंट लैंप की दक्षता है, ल्यूमन में इसकी दक्षता पूछी गई थी। तो जो फ्लोरोसेंट लैंप होती है उसकी दक्षता कितनी होती है, लगभग चालीस से पचास ल्यूमन प्रति वाट। तो यहाँ हो जाएगा चालीस से पचास ल्यूमन प्रति वाट। तो ऑप्शन में जो भी इसका आंसर था वो हो जाएगा राइट आंसर। अगर चालीस था या चालीस से पचास था या फिर किस तरह से जो आंसर थे वो हो जाएगा इसका राइट आंसर। यानी कि बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन आ रहे, ज़्यादा कितने कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं आ रहे। पेन स्टॉक का कार्य, जो पेन स्टॉक होता है, मैं बात करूँ जैसे कि टरबाइन वगैरह तो जैसे हाइड्रो पावर प्लांट है उसमें पेन स्टॉक का कार्य क्या होगा, तो यह क्या करता है, जो आपका बाँध होता है, जैसे ये मान लो ये आपका क्या है, डैम है, और यहाँ आपका उत्पादन केंद्र लगा हुआ, तो यहाँ से जो पाइप आएगा, जिस पाइप के माध्यम से आप पानी लेके आते हो, वो क्या कहलाता है, पेन स्टॉक पाइप कहलाता है। और यहाँ क्या लगा होता है, इसमें एक सर्ज टैंक लगा होता है। इसके बाद यहाँ क्या हो जाएगा, इसमें उत्प्लावन के मार्ग। तो पेन स्टॉक का कार्य क्या होगा, पानी लाने कहाँ से, बाँध से लेकर आपका जो केंद्र है, जो टरबाइन है, उस तक पानी लाने का कार्य कौन करेगा, आपका पेन स्टॉक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से संधारित्र इकाई, और ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, लगभग तीसरी बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, और इकाई क्या होती है, फेरड। अगला प्रश्न है, मध्यम वोल्टेज लाइन, जो मध्यम वोल्टेज लाइन होती है उसके धरातल से ऊंचाई, तो ये होती है 2.439 मीटर के समथिंग। अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोध का मान ज्ञात करो। आपको रेजिस्टेंस का मान ज्ञात करना था, तो रेजिस्टेंस में यहाँ दिया हुआ था, देखो वी का मान दिया हुआ था एक तो 240 वोल्ट, और इसमें दिया हुआ था यहाँ पर पी का मान 40 वाट, कितना दिया हुआ था, 40 वाट। तो अब निकालना क्या है आपको, आर का मान, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर बटा पी, तो 240 गुणा 240 बटा क्या हो जाएगा 40, एक जीरो से एक जीरो और छः चौक का चौबीस। तो अब यहाँ इसकी मल्टीपल करते हैं तो जीरो छः चौक का चौबीस हासिल लागी दो और छः कम छः दूनी बारह और दो चौदह, तो चौदह सौ चालीस ओम, जिसका भी राइट आंसर था वो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगले क्वेश्चन क्वेश्चन की बात करते हैं, राव जोधा के पिता का नाम था, तो रणमल। अगला प्रश्न है, टोंक में कौन सा बाँध स्थित है? टोंक में है बिल, बिसल, जो बिसलपुर बाँध है वो कहाँ पे स्थित है, टोंक के अंदर। और इससे पहले जो लास्ट क्वेश्चन था उसमें पूछा गया था टोंक में जो बिसलपुर बाँध है उसका संबंध किस जिले से है, तो टोंक से। और अगला प्रश्न है अपना कालबेलिया नृत्य, जो कालबेलिया नृत्य वो किससे संबंधित है, राजस्थान से। सरिस्का अभ्यारण्य, सरिस्का अभ्यारण्य की बात करूँ तो कहाँ पर है, अलवर के अंदर। ब्रह्मा जी का मंदिर अजमेर, और ये क्वेश्चन भी बार बार रिपीट हो रहा है। इस अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पर्यटक, यानी क्वेश्चन है पर्यटक से संबंधित पूछा गया था। यहाँ डाटा कुछ अपर्याप्त है, यानी मिला नहीं मिला, बट पर्यटक या राजस्थान में पर्यटक स्थलों के बारे में कुछ क्वेश्चन था। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से, ये एक क्वेश्चन था अपना जो हो गया 1440, किसका आंसर आया था, प्रतिरोध का। और एक क्वेश्चन जो था अपना लेड एसिड सेल के बारे में था, और उसमें जो किसका मान पूछा गया था, ऋणात्मक प्लेटों का, जो कि किसकी बनी होती है, पीबी की बनी होती है, स्पंज लेड। और एक फ्लोरोसेंट ट्यूब का जो यहाँ पर पचास तीस दस, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा पचास। और अगला क्वेश्चन था यहाँ पर।
थ्री फेज इंडक्शन है मोटर में सिंगल फेज सीरीज में जुड़े दो लैंपों की मदद से पहचाना जाएगा एक बियरिंग स्टेटर टर्मिनल, तो क्या पहचानते हैं? टर्मिनल पहचान सकते हैं। अगला क्वेश्चन है जॉइंट वुड पाउडर वैज्ञानिक नाम, कुछ ऐसा क्वेश्चन है। जाटों के प्लेटो तो सूरजमल जाट। शिखर गुरु शिखर की ऊंचाई वो पूछी गई थी क्वेश्चन के अंदर। और एक मैथ से क्वेश्चन है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ प्रथम सात के प्रथम गुणज, तो सात दूनी चौदह तो राइट, ठीक है। और यहाँ पर पूछा गया था क्वेश्चन सात सौ निन्यानवे प्लस इसके आपको मल्टीपल करना है और आंसर क्या आ रहा है यहाँ सौ कुछ ऐसे ही, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन था। और दुर्लभ सार यहाँ ऑप्शन कुछ देखा जाए, बट के ओ एच क्या होता है? पोटेशियम हाइड्रोजन दुर्लभ सार होता है। या नेक्स्ट क्वेश्चन है डीसी जनरेटर में एम एन पी का पूर्ण नाम, तो यहाँ हो जाएगा मैग्नेटिक प्लेन क्षेत्र, ठीक है। तो मैग्नेटिक प्लेन क्षेत्र। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चनों की, तो यहाँ कुछ क्वेश्चन साफ नहीं दिखाई दे रहा, तो यहाँ एक क्वेश्चन अपना है जो जनरेटर घूमने वाला भाग, तो आर्मेचर हो गया क्वेश्चन। भारी प्रतिरोध की तुलना में आर्थिक प्रतिरोध जो आंतरिक आंतरिक प्रतिरोध है उसका जो कनेक्शन किया जाता है, तो जैसे कि मान लो आपकी बैटरी है, बैटरी के श्रेणी क्रम तो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और फ्लक्स की वेबर किसकी इकाई, वेबर चुंबकीय फ्लक्स की इकाई होती है, और ट्रांसफार्मर तेल में नहीं होती है ना, तो ट्रांसफार्मर तेल में नहीं दो होती है। तो कुछ क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है ये क्या क्वेश्चन है। बस ट्रांसफार्मर तेल की अगर डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ की बात करें तो वो क्या होनी चाहिए, उसके तैंतीस के होती है, और नमी जाने पर क्या होता है उसमें ब्लास्ट वगैरह उसका अचानक पड़ते कमज़ोर हो जाती है।
एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, चौबीस से मई इवनिंग शिफ्ट यानी कि सेकंड शिफ्ट के ये क्वेश्चन है, इनके बारे में इस क्लास के अंदर डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें उसमें एक फुल फॉर्म पूछी गई थी, वो थी ए ए सी की फुल फॉर्म में होती है। अब दोस्तों जैसे ए ए सी की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो बिना ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें ए ए ए सी की फुल फॉर्म तो बहुत सारी फुल फॉर्म निकल के आती है। लेकिन अपन इलेक्ट्रिकल की अगर हम बात करें, इलेक्ट्रिकल की हम बात करें तो उसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, ऑल एल्युमिनियम कंडक्टर। यदि ऑप्शन में ऑल एल्युमिनियम कंडक्टर था तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल एल्युमिनियम कंडक्टर। या फिर मैं बात करूं जैसे कि अगर यांत्रिकी में, या फिर मैं बात करूं तो एडवांस ऑडियो कोडिंग, ये भी किसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, ए ए सी। या फिर मैं बात करूं ए ए सी के अलावा, इसके इनके दोनों के अलावा बाकी फुल फॉर्मों की बात करूं तो यहाँ आप देख सकते हो जैसे कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अगर मैं बात करूं तो वहाँ क्या हो जाएगा, एडवांस ऑडियो कोडिंग, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ इनका स्क्रीनशॉट लेके आप देख सकते हो। अगर केमिस्ट्री की बात करूँ मैं तो केमिस्ट्री में क्या हो जाएगा, एल्युमिनियम, एल्युमिनियम क्रोम। तो इस तरह से यह जो है कि
अगर हम बात करें कि ए ए सी की फुल फॉर्म तो काफ़ी फुल फॉर्म में निकल के आती है, बट अपने हैं जो कि क्या है इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर मैं बात करूँ इलेक्ट्रिक, तो इलेक्ट्रिक में देखो यहाँ आप देख सकते हो ए ए सी की full form all aluminium conductor, जो अपने I T I है इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से अपने संबंधित है। तो आपका जो ऑप्शन था, सभी दोस्त जो एग्जाम दे के आए हैं वो कमेंट करके बताएं कि ऑप्शन में क्या क्या था। यदि आपका ऑल एल्युमिनियम कंडक्टर था तो क्या हो जाएगा ऑल एल्युमिनियम कंडक्टर, या फिर जो आपके सामने चार्ट दिया हुआ है इसका आप स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हो। इनमें से कोई यदि आपका मिल मैच कर रहा हो या इनमें से कोई ऑप्शन हो तो वो आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला प्रश्न अपना है डीओल स्टार्टर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था और सीधा ऐसे क्वेश्चन था डीओल स्टार्टर की जो डीओल D O L and D O L starter की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है, तो डायरेक्ट ऑन लाइन। और एक क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था जो डीसी स्टार्टर के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। डीसी स्टार्टर में यदि वो शोर करता है यानी कि चलाने पर शोर करता है तो उस टाइम पे क्या होता है, तो वोल्टेज का मान क्या हो आदि को या फिर उसके जो टर्मिनल वगैरह है उसमें कुछ कमी हो, इस तरह से एक क्वेश्चन पूछा गया। अगला प्रश्न है अपना डीसी मोटर में, देखो यहाँ क्वेश्चन कुछ टाइपिंग मिस्टेक है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, डीसी जो डीसी मोटर होती है, डीसी मोटर में आर्मेचर, जो आपका आर्मेचर था, आर्मेचर वह फील्ड वाइंडिंग, आर्मेचर वाइंडिंग वह फील्ड वाइंडिंग के कनेक्शन यदि एक साथ चेंज कर दें, यानी दोनों के यदि आप कनेक्शन क्या कर रहे हो एक साथ चेंज कर रहे हो, तो उस मोटर में क्या परिवर्तन होगा, उसकी गति है, गति में क्या परिवर्तन होगा, गति में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यानी क्वेश्चन इस तरह से था कि जिस जो डीसी मोटर होती है, जैसे मान लो यहाँ पर ये हो जाएगी इसकी आर्मेचर वाइंडिंग, शंट मोटर को ही मान लेते इसको, और ये हो गया इसकी और शंट वाइंडिंग, और ये हो जाएगा इसकी आर्मेचर वाइंडिंग। यदि आप यहाँ पर इन दोनों के कनेक्शन चेंज कर रहे हो तो इस मोटर में क्या परिवर्तन होगा, मोटर में की गति में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और अगला प्रश्न कुछ इस तरह से डीसी जनित्र से क्वेश्चन अपना, डीसी जनित्र में पोल, देखो यहाँ हो जाएगा जो डीसी जनित्र के हैं पोल कोर, पोल कोर बने, तो डीसी जनित्र के जो पोल कोर होते हैं, यहाँ मैं बात करूँ कोर की, जो पोल बने होते हैं, पोल किसके बने होते हैं, पोल या फिर कोर की हम बात करें तो ये बने होते हैं सिलिकॉन स्टील की, सिलिकॉन स्टील। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका सिलिकॉन स्टील। और सभी साथी हैं जो एग्जाम दे के आए हैं वो कमेंट करके बताते रहे कि ऑप्शन क्या क्या थे, और इनमें से कोई यदि क्वेश्चन नहीं आया हुआ तो आप कमेंट करके बता सकते हो कि सर ये क्वेश्चन नहीं पूछ आया हुआ इसमें, और बाकी कोई बचे हुए क्वेश्चन है वो भी आप कमेंट करते हो जीके वगैरह के। तो यहाँ राइट आंसर क्या होता है सिलिकॉन स्टील। अब इसी में मैं बात करूँ तो सिलिकॉन भी कौन सी होनी चाहिए, पतली सिलिकॉन स्टील, लेमिनेट पतली सिलिकॉन स्टील। यहाँ हम सिलिकॉन की मात्रा की बात करें तो तीन से चार परसेंट और स्टील की होती है छियानवे से सत्तानवे परसेंट क्या होती है सिलिकॉन की मात्रा। और साथ ही दोस्तों यदि मैं इस तरह से क्वेश्चन आ रहे हैं तो इसमें और क्वेश्चनों की बात करें तो किस तरह से यदि हम बात करें पोल की।
या फिर साथ ही बात करें कोर, तो पोल या कोर को आपस में जो पतली पत्तियां होती है, जैसे ये पतली पतली पत्तियां होती है, इनको एक साथ रूप कंबाइंड रूप देके क्या बनाई जाती है, कोर बनाई जाती है। तो इनको जो आपस में बांधा जाता है, यानी जो कसा जाता है किसके माध्यम से, तो कसा जाता है रिवेट के माध्यम से। इनके मध्य क्या लगाया जाता है, रिवेट लगाया जाता है। और एक क्वेश्चन पूछा गया था चौबीस तारीख को मॉर्निंग शिफ्ट के अंदर, जो रिवेट होता है उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था कि वह कौन सा जॉइंट है, जॉइंट से क्वेश्चन पूछा गया था वह कौन सा जॉइंट है जो बिना उष्मा के किया जाता है। तो बिना उष्मा के यानी जो रिवेट होता है, रिवेट में किसी प्रकार कोई उष्मा नहीं होती है। जॉइंट की बात है, जॉइंट मान लो जैसे चार प्रकार के जॉइंट है, जैसे कि वेल्डिंग हो गया, सोल्डरिंग हो गया और ब्रेजिंग हो गया और रिवेट, चार प्रकार के जॉइंट है। इन चारों में से तीन में तो क्या होती है, उष्मा उत्पन्न होती है, जबकि रिवेट में किसी प्रकार की उष्मा उत्पन्न नहीं होती है। तो इस तरह से क्वेश्चन है पूछ सकता है। अगला ऐसा परिपथ है जिसमें डायोड कैपेसिटर प्रतिरोध जुड़े हैं तो वह परिपथ वह परिपथ कहलाता है। अब देखो यहाँ अगर स्पेशल डायोड की बात करता, स्पेशल डायोड की बात करता तो हम कह सकते हैं कौन सा परिपथ रहेगा, वो एक्टिव पुर्जे रहेंगे। अगर हम पुर्जे की बात करें तो कौन से हो जाएंगे, एक्टिव। और कैपेसिटर और प्रतिरोध केवल बात करता तो क्या हो जाएगा, पैसिव पुर्जे। यानी कि एक्टिव पुर्जे तो वो पुर्जे जो ओम और किरचॉफ के नियम का पालन नहीं करते हैं, और पैसिव जो ओम और किरचॉफ के नियम का पालन करते हैं। देखो ऑप्शनों की बात करें तो ऑप्शन में था एक्टिव पुर्जे, पैसिव पुर्जे और एक में था आईसी। तो देखो अगर हम डायोड की बात करें तो अर्धचालक से क्या मिलकर बनी होती है अपनी आईसी, तो उसमें कैपेसिटर वगैरह ये सब कुछ काम में है तो क्या हो जाएगी, आईसी इंटीग्रेटेड चिप। या हम ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन जो आपका इसके बेहतर जो ऑप्शन बन सकता है वो क्या हो जाएगा अपना आंसर। सभी कमेंट करके बताइए जिन्होंने एग्जाम दी है तो ऑप्शन क्या क्या थे इस क्वेश्चन के। और अगला प्रश्न शानदार क्वेश्चन है, ये काफ़ी बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, बस हर बार लैंग्वेज थोड़ी चेंज कर रहा है कि पहले जैसे कि मान लो इन्वर्टर का कार्य की हम बात करें तो इन्वर्टर कार्य क्या होता है, डीसी से एसी में बदलना। अब जैसे मैं बात करूँ बाईस तारीख की सेकंड शिफ्ट की, तो बाईस तारीख को सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था जो वह युक्ति जो डीसी को एसी में बदलने वाली युक्ति क्या कहलाती है, इन्वर्टर। और आज की क्लास जो चौबीस तारीख को जो सेकंड शिफ्ट है उसमें पूछ लिया गया है इन्वर्टर का कार्य डीसी टू एसी। डायोड की हम बात करें तो डायोड होता है एसी को डीसी। हम हम जैसे कि आप पूछ लिया जाए क्वेश्चन डायोड का कार्य, तो डायोड का कार्य क्या होता है, एसी को डीसी में बदलना। अगला प्रश्न है प्राइमरी व सेकेंडरी में वोल्टेज बढ़ाने के लिए किसका देखो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था स्टेप अप ट्रांसफार्मर के बारे में।
स्टेप अप ट्रांसफार्मर के बारे में। यहाँ मैं रेशियो की बात करूँ तो एन एस बटा एन पी, तो एन एस व एन पी, तो एन एस का मान क्या होगा, यहाँ रेशियो की बात करें तो के का मान क्या होगा यहाँ पर, यानी कि अधिक होगा, ट्रांसफार्मर रेशियो का मान इकाई से अधिक होगा। क्यों? क्योंकि जो सेकेंडरी वाइंडिंग है, सेकेंडरी वाइंडिंग में टर्नओवर संख्या क्या रहेगी, ज़्यादा, और प्राथमिक में क्या रहेगी, कम, तो तभी क्या बदलेगी, वोल्टेज का मान क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा।
दोस्तों अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आठ नंबर, दिक परिवर्तक भाग से जुड़े दो कॉइल, दो कुंडल पक्षों के बीच की दूरी क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहते हैं, अग्र पिच यानी कि फ्रंट पिच, और इसे किससे प्रेजेंट करते हैं, वाई एफ से। देखो होता क्या है, जैसे मान लो आपका ये कंप्यूटर कम्यूटेटर है और कम्यूटेटर के दोनों भाग से जो कुंडली होती है, जैसे कुंडली के दो फ्रंट जुड़े होते हैं तो वो क्या कहलाएंगे, अगर पिच, यानी कि जो दोनों कुंडलियों पक्ष है वो एक ही दिक परिवर्तक के भाग पे क्या हो, जुड़े हुए हो, तो क्या कहलाते हैं, फ्रंट पिच, यानी कि या फिर कह सकते हैं अगर पिच। और एक क्वेश्चन था वाइंडिंग पिच से, यानी पिच से ही संबंधित दो क्वेश्चन पूछे गए थे, एक तो आ गया फ्रंट पिच और एक क्वेश्चन और पूछा गया। तो आपको जो वाइंडिंग है, जैसे कि वाइंडिंग में जो पिच है कम्यूटेटर, उनकी जो परिभाषा है वो परिभाषा आपको ध्यान रखनी है। और साथ ही बता दूँ आपको जो लास्ट क्लास थी, लास्ट क्लास में काफ़ी क्वेश्चन अपने डिस्कशन किए और बाकी बचे हुए क्लास के इस क्लास में डिस्कशन करेंगे। और उसमें पूछा गया था एक परिभाषा से याद है, एक क्वेश्चन है जो आपका इल्यूमिनेशन यानी ज्योति प्रदीप्त तीव्रता होती है, उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, और एक लक्स के बारे में क्वेश्चन है पूछा गया था। तो इनकी जो परिभाषा है, जो क्वेश्चन की जो मुख्य मुख्य यानी जो बेसिक जानकारी है वो आपको याद रखनी है। और अगले क्वेश्चन की हम बात करें तो अगला क्वेश्चन बहुत शानदार क्वेश्चन है। यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है एक परिपथ में वोल्टेज का मान, यानी कि एक परिपथ में वोल्टेज का मान कितना दिया हुआ है, बारह वोल्ट, व धारा का मान यहाँ दिया हुआ है, इसमें धारा का मान जीरो पॉइंट तीन एम्पियर है। धारा का मान कितना है, जीरो पॉइंट तीन एम्पियर है। तो परिपथ में आपको क्या ज्ञात करनी है, शक्ति का मान आपको ज्ञात करना है। तो क्या हो जाएगा, P बराबर आपको क्या ज्ञात करनी है, शक्ति ज्ञात करनी है। तो P बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर फॉर्मूले की बात करें हम, P बराबर यहाँ दिया हुआ V और इसमें दिया हुआ I, P बराबर वी आई, V का मान कितना है बारह और यहाँ गुणा जीरो पॉइंट तीन, तो यहाँ हो जाएगा तीन बार चौबीस छत्तीस, तो तीन पॉइंट छः वाट, कितना हो जाएगा तीन पॉइंट छः वाट। अगला प्रश्न है वेस्टर्न यूनियन जॉइंट। यहाँ वेस्टर्न यूनियन जॉइंट के बारे में क्वेश्चन पूछा गया तो ये लाइन की लंबाई बढ़ाने के लिए हम काम लेते हैं, जैसे कि अगर वेस्टर्न यूनियन जॉइंट की बात करें तो वेस्ट पश्चिम या फिर हम इसे कहते हैं पश्चिमी संघ जॉइंट। तो इस तरह से मान लो आपके दो वायर हैं, और यहाँ जॉइंटों की अगर हम बात करें तो इस तरह से यहाँ इसमें घाट लगा के और यहाँ पर इस तरह से इसको जॉइंट, तो कौन सा हो जाएगा, पश्चिमी संघ जॉइंट। या फिर हम कहें जैसे कि नमस्ते का साइन, तो इस जो नमस्ते का साइन होता है उस तरह से कौन सा जॉइंट, वेस्टर्न पश्चिम में जॉइंट, यानी कि इस तरह से जैसे कि आपके चालक है और ये इस तरह से, और इनके मध्य फिर क्या बन जाएगा यहाँ पर जॉइंट, तो कौन सा हो जाएगा, वेस्टर्न यूनियन जॉइंट या फिर पश्चिमी संघ जॉइंट। दोस्तों बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है पावर ज्ञात करने का फॉर्मूला। देखो क्वेश्चन था पावर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें आपको शक्ति का मान पी का मान आपको ज्ञात करना था। यहाँ मैं ऑप्शन तो अपने पास नहीं, बट जो पी के जितने भी फॉर्मूले बन सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखो पहले फॉर्मूले की बात करें, बेसिक फॉर्मूला पी बराबर क्या होता है, वी आई, ये मुख्य फॉर्मूला हो गया। एक फॉर्मूले की बात करें तो पी बराबर हो जाएगा आई स्क्वायर आर. इसी के अलावा नेक्स्ट फॉर्मूले की बात करें तो पी बराबर क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर बटा आर. अब आप कमेंट करके बताएं कि ऑप्शन के अंदर कौन सा इनमें से फॉर्मूला दिया हुआ था, तो वो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। यानी कि आपके सामने पांच ऑप्शन थे, पांच में से जो चार है वो सब पावर के फॉर्मूले नहीं होंगे और एक फॉर्मूला पावर का होगा। तो इन तीनों में से कौन सा फॉर्मूला दिया हुआ था। अगला प्रश्न अपना चौदह नंबर, और क्वेश्चन इस तरह से है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर में फेज अंतर होता है, यानी जो फेज कोण होता है, फेज कोण कितना होता है। थ्री फेज इंडक्शन की मैं बात करूँ थ्री फेज इंडक्शन मोटर की तो 120 डिग्री, और यहाँ मैं बात करूँ सिंगल फेज मोटर की, सिंगल फेज मोटर में कितना होता है 90 डिग्री, तो यहाँ हो जाएगा 120 डिग्री किसके अंदर, थ्री फेज मोटर के अंदर। और मैं बात करूँ सिंगल फेज के अंदर 90 डिग्री और ट्रांसफार्मर के अंदर 180 डिग्री। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न कुछ इस तरह से है, यहाँ दिया हुआ है 15 ओम, एक तो आपको दिया हुआ है ओम का मान 15 ओम और एक दिया हुआ आपको वी का मान, तो पंद्रह, पंद्रह ओम और आपको निकालना है वी का मान, तो पॉइंट पिचहत्तर, तो यहाँ वी बराबर क्या हो जाएगा I into R, I into R, तो वी आई का मान कितना है पिचहत्तर पॉइंट। थ्री फेज मोटर व सिंगल फेज मोटर में किस प्रकार समान है, जो थ्री फेज मोटर है और सिंगल फेज जो मोटर है वो किस प्रकार समान है। अब देखो यहाँ ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्वेश्चन सही बैठता अच्छी तरह से, बट यहाँ इसके बारे में अगर हम बात करें तो थ्री फेज मोटर और सिंगल फेज मोटर इससे क्या होती है, जो बॉडी की संरचना होती है वो भी क्या होती है समान। तो संरचना की मैं बात करूँ तो यदि संरचना आपके ऑप्शन में था तो संरचना भी क्या होगी समान। और सिद्धांत की मैं बात करूँ।
सिद्धांत भी क्या होती है, सेम। और रोटर की मैं बात करूँ तो रोटर भी क्या होता है, सेम। कुंडली की मैं बात करूँ तो कुंडली क्या होती है, जैसे सिंगल पेज हो तो उसमें सिंगल पेज होगी, थ्री पेज होगी तो उसमें थ्री पेज कुंडली होगी। तो आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको क्या देना है आंसर। और जितने भी साथी जो एग्जाम दे के हैं वो कमेंट करके बताएं कि किस तरह के ऑप्शन इसमें दिए हुए थे, और किसी प्रकार के क्वेश्चनों में दिक्कत हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो। और जितने भी साथी नए जुड़ रहे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला प्रश्न है, डीसी मोटर में स्टार्टर में शोर आने का कारण। जैसे कि अभी क्वेश्चन की शुरुआत में डिस्कशन किया था डी स्टार्टर के साथ में, डीसी मोटर उसका स्टार्टर शोर कर रहा तो क्या हो जाएगा, अत्यधिक वोल्टेज, यानी कि हाई वोल्टेज में क्या होगा, जो उसके कारण जो ब्रशेज वगैरह है उनमें क्या होगा, कंपन होगा, तो उस वजह से क्या होगा, शोर की ध्वनि आपको सुनाई देगी। अगला क्वेश्चन है, नो लोड अवस्था में सिंक्रोनस मोटर। देखो यहाँ पर नो लोड अवस्था में जो सिंक्रोनस मोटर है उसके जो ग्राफ है तो उसके बारे में पूछा गया तो क्या हो जाएगा, ग्राफ बिल्कुल सीधा रहेगा। अगला प्रश्न है, यहाँ क्वेश्चन कुछ इस तरह से था एक आइसोलेटर, ठीक है, जो जो आइसोलेटर होता है, आइसोलेटर किस स्थिति में ऑन ऑफ किया जाता है, तो इसे कहते हैं नो लोड स्थिति में, नो लोड स्थिति में। और स्टूडेंट काफ़ी स्टूडेंट बता रहे कि सर जो नो लोड है वो ऑप्शन में नहीं था, तो नो लोड ऑप्शन में यदि नहीं था तो या तो शून्य भार होगा या शून्य भार भी नहीं था ऑप्शन में तो क्या हो जाएगी, लाइन धारा शून्य, या फिर लाइन धारा क्या मान क्या हो, शून्य। तो लाइन, अब देखो इसको फेज और लाइन का आपको ध्यान रखना है, ये फेज लाइन इसमें नहीं आएगी, आइसोलेटर में क्या आएगा, लाइन के बारे में अगर लाइन दिया हुआ तो, तो लाइन धारा का मान क्या होना चाहिए, शून्य, और लाइन धारा का मान शून्य है तो लोड भी क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक शून्य हो जाएगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या था भाई, नो लोड यदि ऑप्शन में नहीं था तो आपका या तो शून्य भार होगा, और शून्य भार भी नहीं है तो लाइन धारा का मान क्या होगा, शून्य होगा। तो उस स्थिति में जो है आइसोलेटर काम में लेते हैं। प्रश्न इस तरह से था, जो डीसी मशीन होती है, डीसी मशीन की जो बॉडी होती है वो किसकी बनी होती है, तो यहाँ मैं बात करूँ कास्ट आयरन या फिर कास्ट स्टील की जो है, जो डीसी मशीन की क्या बनी होती है, बॉडी बनी होती है, यानी बेसिक से बिल्कुल क्वेश्चन है और इसको ज़्यादा विस्तार से देखने की आवश्यकता नहीं, आप सब जानते हैं जो मोटर की बॉडी किसकी बनी होती है, कास्ट आयरन या फिर कास्ट स्टील की। अगला क्वेश्चन शानदार क्वेश्चन था और ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। जो मोटर है, मोटर की गति किस उपकरण के द्वारा मापते हैं, तो जो डीसी मोटर होती है, डीसी मोटर की जो गति होती है किस उपकरण के द्वारा मापते हैं, अपने टेकोमीटर के द्वारा। और किस में मापते हैं, आरपीएम के अंदर। आरपीएम की फुल फॉर्म बात करूँ तो राउंड पर मिनट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइन वेव में फॉर्म फैक्टर का मान होता है, तो के एफ का मान यहाँ पूछा गया, तो के एफ का मान कितना होता है, एक पॉइंट ग्यारह। अगला प्रश्न है तेईस नंबर अपना, डीसी जनरेटर में जो डीसी जनरेटर है, डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ को बाहरी स्रोत से कैसे प्राप्त किया जाता है। और यहाँ स्टूडेंट ने कमेंट दी कि जो ऑप्शन के अंदर ब्रश ऑप्शन में नहीं दिया हुआ, तो ब्रश नहीं दिया तो क्या हो जाएगा, वहाँ पर ब्रश होल्डर या फिर जो ब्रश राइजर है उनके माध्यम से प्राप्त किया जाता है। अगला प्रश्न है अपना, चालकों में ईएमएफ कैसे उत्पन्न होता है, तो फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार किसी मान लो कोई चुंबकीय क्षेत्र है, उस चुंबकीय क्षेत्र में यदि किसी चालक को घुमाया जाता है तो उसमें क्या ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है।
अगला प्रश्न है, विद्युत घंटी या विद्युत मोटर लाउड स्पीकर धारा के किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? तो ये करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिद्धांत पर, यानी कि विद्युत चुंबकीय सिद्धांत के ऊपर कार्य करते, जो कि अस्थायी चुंबक में काम में आती है। यहाँ लाउड स्पीकर की बात हो, लाउड स्पीकर में स्थायी व अस्थायी दोनों चुंबक होती है। डीसी मशीन में ब्रश बने होते हैं तो किसके बने होते हैं? कार्बन के। और यदि मान लो उच्च धारा घनत्व तो वहाँ किसके बने होंगे? तांबे के। अगला प्रश्न है, लकड़ी किस श्रेणी की आग है? तो लकड़ी किस श्रेणी की आग है? क्लास ए की आग। और 22 तारीख सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था क्लास बी की आग, जो द्रव्य की आग है वो कौन सी आग होती है? तो क्लास बी की आग। अगला प्रश्न है, लेड एसिड सेल को चार्ज, यानी कि लेड एसिड सेल को चार्ज करते समय उसमें क्या परिवर्तन होता है? जो लेड एसिड सेल को आप चार्ज कर रहे हो तो उसमें क्या परिवर्तन होता है? उसकी जो वोल्टेज है, वोल्टेज में क्या परिवर्तन होता है? तो चार्जिंग समय उसकी वोल्टेज क्या होती है? बढ़ जाती है। और यदि मैं बात करूँ लेड एसिड सेल के बारे में, तो यदि आपको यहाँ ध्यान रखना है, नो लोड के आप वोल्टेज चेक कर रहे हो, किस पे? नो लोड पे आप वोल्टेज चेक कर रहे हो, तो उस स्थिति में यदि मान लो आपके सेल की वोल्टेज है बारह वोल्टेज, कितनी है? बारह वोल्टेज, तो, तो वोल्ट मीटर आपका दर्शाएगा तेरह पॉइंट पाँच वोल्टेज, यानी कुछ वोल्टेज क्या दर्शाएगा? ज़्यादा दर्शाएगा। ये ध्यान रखना, आप नो लोड स्थिति में आप जब भी चेक करोगे तो वोल्टेज का मान क्या दर्शाएगा? उसकी रेटेड वोल्टेज उससे अधिक, और लोड के साथ आप चेक करोगे तो फिर क्या दर्शाएगा? बारह वोल्ट। अगला प्रश्न है अपना, एक डेल्टा परिपथ में लाइन वोल्टेज का मान यहाँ दिया हुआ और जैसे डेल्टा का नाम आया और साथ में आ गया वोल्टेज का मान, तो डेल्टा में क्या होता है? वी एल बराबर वी पी। और यहाँ मैं बात करूँ स्टार की, तो स्टार में क्या होता है? I L बराबर I P. अगला प्रश्न है अपना, सबसे कम प्रतिरोधकता किस पदार्थ की होती है? और ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम बात करें तो सबसे क्या होती है? चांदी। और चांदी आपकी क्या था? ऑप्शन के अंदर दिया हुआ था। अगला प्रश्न है, ओम के नियम के द्वारा ज्ञात किया जाता है, जो ओम का नियम है उसके द्वारा, जो के द्वारा ज्ञात किया जाता है, या फिर ओम के नियम के द्वारा सत्य है। तो ओम के नियम के अनुसार क्या हो? वी बराबर आई इंटू आर, और आई बराबर क्या हो जाएगा? वी बटा आर, और आर बराबर हो जाएगा वी बटा आई। तो ये ओम के नियम के अनुसार क्या हो जाएंगे? फॉर्मूले। अगला प्रश्न अपना, निम्नलिखित में से सेफ्टी डिवाइस नहीं है। और जैसे ही स्टूडेंट का कमेंट आया कि चाकू ऑप्शन में दिया हुआ था और बाकी जितने भी ऑप्शन थे वो सेफ्टी डिवाइस जैसे कॉम्बिनेशन प्लायर वगैरह इस तरह से जो सेफ्टी डिवाइस है उनमें दिए हुए थे, तो चाकू यदि ऑप्शन में था आपका तो क्या हो जाएगा? राइट आंसर, यानी कि जो ये सेफ्टी डिवाइस नहीं, ये कर्तन टूल है।
इसके बाद बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ था फोटोवोल्टाइक सेल। तो फोटोवोल्टाइक सेल के सिद्धांत की बात करूँ तो ये सौर यानी कि जो सूर्य की ऊर्जा होती है उसके सिद्धांत पर कार्य ये करता है और इसके अंदर सिलिकॉन जो है अर्धचालक काम में लिया जाता है। अगला क्वेश्चन, लेड एसिड सेल को चार्ज करने पर उसके ईएमएफ में क्या परिवर्तन, तो जैसा कि अभी डिस्कशन किया था ईएमएफ में क्या हो जाएगी चार्ज के समय वृद्धि, और वृद्धि किस तरह से नो लोड पे क्या हो जाएगी, वोल्टेज का मान अधिक, जैसे बारह पॉइंट बारह वोल्टेज की बैटरी है तो बिना लोड के हम चेक करेंगे कितना दर्शाएगा, तेरह पॉइंट पाँच वोल्टेज दर्शाएगा।
क्वेश्चन था एंड गेट से संबंधित, यानी कि गेट से संबंधित क्वेश्चन था। बात करें एंड गेट की, तो एंड गेट की अगर हम बात करें, सबसे पहले बात करते हैं एंड गेट के सिंबल की। तो इसका जो सिंबल है वो इस तरह से रहेगा, ये हो जाएगा इसमें यहाँ पर ए व बी क्या हो जाएगा इनपुट, और इसका ये क्या हो जाएगा वाई आउटपुट, यानी कि ए डॉट बी क्या हो जाएगा इसका आउटपुट है। अब यहाँ पर इसके अगर हम ट्रू टेबल की बात करें, किसकी ट्रू टेबल की अगर हम बात करें, ट्रू टेबल किस तरह से होती है, तो यहाँ इनपुट क्या है इसमें ए व बी, यानी कि ए और बी क्या है इसमें इनपुट है, जबकि इसका आउटपुट क्या है ए डॉट बी, यानी कि वाई बराबर क्या हो जाएगा ए डॉट बी। तो ट्रू टेबल क्या रहेगी, यदि यहाँ पर जीरो और यहाँ जीरो है तो यहाँ भी क्या रहेगा जीरो, और यदि मैं यहाँ वन जीरो तो यहाँ भी क्या रहेगा जीरो, और यहाँ ले ले जीरो और यहाँ वन तो यहाँ भी क्या रहेगा जीरो, जबकि यहाँ वन ले ले और यहाँ भी क्या ले ले अपने वन, दोनों जगह अगर वन वन ले, यानी कि ए का आउटपुट भी वन है और बी का आउटपुट जो बी के ए के अंदर इनपुट है वो भी क्या है वन, और बी के अंदर इनपुट भी क्या है वन, तो आउटपुट क्या मिलेगा हमें वन। तो किसका हो जाएगी ट्रू टेबल जो है एंड गेट की। तो एंड गेट से जो क्वेश्चन था उसके बाद अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना ट्रांसफार्मर संबंधित क्वेश्चन था, यानी इसमें क्वेश्चन पूछा गया ट्रांसफार्मर का जो प्रिंसिपल है सिद्धांत की मैं बात करूँ, जो ट्रांसफार्मर होता है, ट्रांसफार्मर की अगर हम बात करें तो एक तो होता है अपना सामान्य ट्रांसफार्मर, ठीक है, सामान्य ट्रांसफार्मर हो जाता है फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण या फिर हम कह सकते हैं अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसके अलावा बात करें ऑटो ट्रांसफार्मर, तो ऑटो ट्रांसफार्मर होता है वो किस पे, यानी कि सेल्फ इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। मैं बात करूँ ट्रांसफार्मर, तो ट्रांसफार्मर की जो कुंडलियाँ होती है इस तरह से जो कुंडलियाँ होगी, यानी कि एक क्वेश्चन जो पूछा गया था वो ट्रांसफार्मर की कुंडलियों से भी पूछा गया था। यहाँ जैसे ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर जो कुंडलियाँ होती है आपस में किस रूप से जुड़ी होती हैं, तो ये विद्युत चुंबकीय रूप से जुड़ी होती है। और जो कार्य करता है, कार्य किसके रूप में करता है, यानी जो ट्रांसफार्मर सिद्धांत क्या होता है, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। जो ट्रांसफार्मर संबंधित जो क्वेश्चन था वो इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना
किस मोटर का बलागुण निम्न होता है? यानी कि आपके सामने जो पांच ऑप्शन थे, पांच ऑप्शन में से आपको बताना था कि जो मोटर होती है, मोटर के जो सबसे कम बलागुण या निम्न टॉर्क किस मोटर का रहेगा। यानी मैं जैसे कुछ मोटर की बात करूँ, जैसे सब सबसे पहले बात करें ए ऑप्शन पे शेडेड पोल मोटर, बी की अगर हम बात करें तो कैपेसिटी स्टार्ट मोटर, सी की यूनिवर्सल मोटर और डी की अगर हम बात करें तो capacity start capacitor run motor, और इसके अलावा ई ऑप्शन की बात करें इनमें से कोई नहीं, तो कौन सा हो जाएगा शेडेड पोल मोटर। यानी कि हम सामान्यतः बात करें तो शेडेड पोल जो मोटर होती है उसके जो टॉर्क यानी कि शुरुआत में क्या होता है बहुत ही कम दक्षता कितनी होती है, लगभग इसकी पच्चीस परसेंट क्या होती है इसकी दक्षता होती है। ठीक है, बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना हाथ घड़ी में कौन सी मोटर प्रयोग में ली जाती है, यानी जो हाथ घड़ी होती है, जो हैंड के हाथ के अंदर जो घड़ी बांधी जाती है उसके अंदर कौन सी मोटरें प्रयोग में ली जाती है। तो, तो हम बात करें ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग, तो जो सामान्य बात करें कौन सी शेडेड पोल मोटर, हाथ घड़ी के अंदर कौन सी मोटर काम लेते हैं हम, शेडेड पोल मोटर काम में लेते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें क्वेश्चन की हाथ घड़ी से ही, अगर हाथ घड़ी से हम सेल बैटरी की बात करें कि जो हाथ घड़ी के अंदर जो सेल जो हाथ घड़ी होती है उसके अंदर जो सेल लगा होता है वो सेल कौन सा होता है, तो वो होता है पारा सेल। यानी कि हाथ की जो घड़ी होती है उसमें किस प्रकार का सेल लगा होता है, पारा सेल। अगर मैं मोटर की बात करूं तो कौन सी मोटर होती है, शेडेड पोल मोटर। अगला क्वेश्चन अपना परिणामित्र में कुंडली, यानी कि जिसका अपना परिणाम ट्रांसफॉर्मर है ये, अब इसमें दो कुंडलियां हो जाएंगी, प्राथमिक और सेकेंडरी। तो इसमें जो कुंडलियां होगी वो आपस में किस रूप से जुड़ी होती है, तो चुंबकीय विद्युत चुंबकीय रूप से, यानी सामान्य अगर ट्रांसफार्मर है तो चुंबकीय रूप से, जबकि ऑटो ट्रांसफार्मर है तो विद्युत चुंबकीय रूप से। या फिर मैं बात करूं इनके मध्य रेजिस्टेंस की बात करूं तो क्या होता है, इन्फिनाइट, यानी कि जो मध्य रेजिस्टेंस होता है आदर्श क्या होता है उच्च, या फिर मैं बात करूँ अनंत क्या होता है, इनके मध्य प्रतिरोध होता है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन था अपना एस सी आर से संबंधित था। अब एस सी आर की यहाँ इसमें पूछा गया परत, तो एस सी आर के अंदर परत कितनी होती है, चार। कितनी परत होती है, चार। जबकि पी एन जंक्शन की बात करूँ तो कितने होते हैं, पी एन जंक्शन तीन जंक्शन। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा गया था डाइक से, यानी कि एस सी आर के साथ ही क्वेश्चन था, डाइक से क्वेश्चन था। और मैं डाइक की बात करूँ तो डाइक जो होता है, डाइक की यदि हम बात करूं तो डाइक जो होता है दो एस सी आर को विपरीत क्रम में जोड़कर बनाया जाता है। डाइक कैसे, दो एस सी आर को विपरीत क्रम में जोड़कर क्या बनाया जाता है, डाइक। जिस तरह इस तरह से ये क्या बन जाएगा, डाइक का सिंबल। तो एस सी आर में परत चार और जंक्शन की मैं बात करूं तो कितने होते हैं, तीन जंक्शन। दोस्तों ये तो हो गए टेक्निकल पार्ट क्वेश्चन की बात। आप बात करते हैं कुछ राजस्थान जी के क्वेश्चनों की बात। तो यहाँ क्वेश्चन आपके सामने है, देखो साल का सबसे पहला क्वेश्चन है, यानी राजस्थान जी का जो अगर हम पार्ट की बात करें तो ज़्यादा इतना हैवी पार्ट नहीं, नॉर्मल क्वेश्चन रहे थे, यानी बेसिक क्वेश्चन और टेक्निकल का है, टेक्निकल का ज़्यादा इतना हैवी क्वेश्चन नहीं रहे थे, नॉर्मल क्वेश्चन है, यानी कि जो मशीनरी से क्वेश्चन और इलेक्ट्रॉनिक्स से क्वेश्चन और जो आपका रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस से भी क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे थे। तो यहाँ बात करें राजस्थान के वर्तमान जो राज्यपाल है कौन है, कलराज मिश्र, यानी कि क्वेश्चन पूछा गया था वर्तमान में राजस्थान के जो राज्यपाल है वो कौन है, कलराज मिश्र। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना फर्स्ट परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया, जो राजस्थान राजस्थान के अंदर अगर मैं बात करूँ फर्स्ट परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया, तो ये किया गया पोखरण के अंदर। कहाँ किया गया, पोखरण के अंदर। यानी कि जो राजस्थान जी के अगर पार्ट है तो वो बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन थे, ज़्यादा हाईवी क्वेश्चन नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन अपना है अपना सुनहरी कोठी कहाँ पर स्थित है? राजस्थान के अंदर जो अगर बात हो सुनहरी कोठी, तो सुनहरी कोठी कहाँ पर स्थित है, यह है टोंक के अंदर। कहाँ स्थित है, टोंक के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है देव सोमनाथ मंदिर किस नदी के किनारे बसा हुआ है, यानी जो देवनाथ जो जो देव सोमनाथ जी का जो मंदिर है वो किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये है सोम नदी के किनारे, सोम नदी किनारे। अगर अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना था बीज अनुसंधान केंद्र से संबंधित था, और एक क्वेश्चन पूछा गया था बांध से संबंधित, यानी बांध का नाम पूछा गया था या फिर बांध से बांध से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, और एक बीज अनुसंधान जो अनुसंधान केंद्र है जैसे फल अनुसंधान केंद्र, बीज अनुसंधान केंद्र, तो केंद्र से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, एक बांध से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन था आभानेरी चांद बावड़ी, यानी कि जो आभानेरी जो चांद बावड़ी वो कहाँ स्थित है, किस जिले के अंदर, तो यह है दौसा जिले के अंदर, और कहाँ पर है, आभानेरी के अंदर, और ये कहाँ कौन सी तहसील में पड़ता है, लाल सोटे तहसील के अंदर। तो कहाँ से जिला हो जाएगा, जिला दौसा। और कहाँ अगर हम बात करें जगह के स्थान तो आभानेरी, और आभानेरी अगर तहसील की बात करें अगर तो कौन क्या हो जाएगी, लाल चौट। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट क्वेश्चनों की, तो यहाँ आपके सामने कुछ क्वेश्चन है राजस्थान जीके के, जैसे कि अगर पहले क्वेश्चन की बात, इसके अलावा बात करें क्वेश्चन की तो भारत की, अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन को जिस तरह से अपना भारत की मेरिनो किसे कहते हैं, यानी भारत की मेरिनो किसे कहते हैं, तो यह जो चौकल भेड़ है उसे क्या कहते हैं, भारत की मेरिनो के नाम से जाना जाता है। और अगला क्वेश्चन है राजस्थान के मुख्य सचिव, यानी जो राजस्थान के वर्तमान में जो मुख्य सचिव हुआ कौन है, उषा शर्मा। अगला क्वेश्चन है राजस्थान में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व, यानी कि क्वेश्चन कुछ इस तरह से था कि राजस्थान के अंदर है जो सबसे अधिक या सबसे कम जनसंख्या, में तो यहाँ बात करें सबसे अधिक सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व की, तो सब सर्वाधिक कहाँ पर है, जयपुर के अंदर। और मैं बात करूँ तो पाँच सौ पिचानवे प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी कितने व्यक्ति है, पाँच सौ पिचानवे। सबसे कम की यदि मैं बात करूँ तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, जैसलमेर।
और जैसलमेर में कितने? सत्रह व्यक्ति। अगला क्वेश्चन है, नारायणी माता का मंदिर, यानी कि जो नारायणी माता है, नारायणी माता का जो मंदिर है वो कहाँ पर है? अलवर के अंदर। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान सूचना आयोग, यानी कि राजस्थान सूचना आयोग की जो है स्थापना कब हुई थी? तो इसकी मैं बात करूँ, राजस्थान सूचना आयोग की स्थापना है जो हुई थी अट्ठारह अप्रैल अट्ठारह अप्रैल 2006। और दोस्तों आपको बता दूं, जो ऑप्शन थे वो ऑप्शन में डेट नहीं दी हुई थी, उसमें पूछा गया, जैसे कि मान लो ऑप्शन थे आपके चार और पांच ऑप्शन, तो उसमें 2002, 2003, 2004, 2006 इस तरह से ऑप्शन थे, आप उसमें डेट नहीं दी हुई थी। तो अगर मैं बात करूँ सन की तो क्या हो जाएगी? 2006। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोराई कहाँ स्थित है? दोराई कहाँ स्थित है? अजमेर के अंदर। अगला क्वेश्चन है, मीरा ने अपना अंतिम समय कहाँ पर व्यतीत किया था? जो मीरा है, मीरा ने जो अंतिम समय है वो कहाँ पर व्यतीत किया? तो वो किया था द्वारिका के अंदर। अगला क्वेश्चन है, जयपुर को गुलाबी रंग से किसने रंगवाया? यानी जो जयपुर है, जयपुर को कहते हैं गुलाबी नगरी और गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है। तो जो गुलाबी रंग है वो किसने रंगवाया था? तो यहाँ मैं बात करूँ तो महाराजा राम सिंह ने। महाराजा राम सिंह यानी जयपुर को जो दीवारें हैं, जो परगोटे हैं, उनको गुलाबी रंग से किसने रंगवाया? महाराजा राम सिंह ने। इसके अलावा अगर बात करें हम नेक्स्ट क्वेश्चनों की, तो एक क्वेश्चन पूछा गया था जो राज जो ताजमहल है, ताजमहल से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। तो ताजमहल की बात करूँ कहाँ पर है? आगरा के अंदर। कहाँ है? आगरा के अंदर। अब क्वेश्चन इस तरह से है, राजस्थान का ताजमहल कहाँ है किसे कहते हैं, या फिर राजस्थान जो ताजमहल है वो कहाँ स्थित है? राजस्थान का ताजमहल या फिर ताजमहल। तो जो सामान्य ताजमहल की बात करें, ताजमहल कहाँ स्थित है? वह आगरा के अंदर। और राजस्थान का ताजमहल आप जानते हो किसे कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम सिंचाई वाला जिला, यानी क्वेश्चन कुछ इस तरह सिंचाई संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था कि न्यूनतम सिंचाई वाला जिला कौन सा है, तो कौन सा है? राजसमंद। न्यूनतम सिंचाई वाला जिला कौन सा है? राजसमंद।
विभवांतर की इकाई होती है, यानी कि जो विभवांतर होता है, विभवांतर की इकाई होती है तो क्या होती है? वोल्ट। यानी बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन था जो आप सभी जानते हो, विभवांतर या बात करूँ मैं ईएमएफ या फिर बात करूँ विभव, तो इन तीनों की इकाई क्या होती है? वोल्ट। अगला क्वेश्चन था मिली एम्पियर से संबंधित था और उसमें पूछा गया था मिली एम्पियर का संबंध, तो मिली एम्पियर की मैं बात करूँ तो इसको किससे दर्शाते हैं? दस की घात माइनस तीन। अगर मैं बात करूँ किलो तो उसको क्या हो जाएगा? दस की घात केवल तीन। और अगर मिली की बात कर रहे हैं तो दस की घात माइनस तीन, तो यानी मिली एम्पियर से क्वेश्चन है पूछा गया था।
इसके अलावा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था प्रतिरोध से संबंधित क्वेश्चन था और उसमें सम एक डायग्राम दिया हुआ था श्रेणी क्रम में और उसमें पूछा गया समतुल्य प्रतिरोध होगा, यानी कि टोटल रेजिस्टेंस का मान पूछा गया था। तो यहाँ पर देख सकते हो आप, एक आर वन है, दूसरा are to है और यहाँ पर ई स्रोत यानी सप्लाई जुड़ी हुई है। तो यहाँ are to का मान पूछा गया था आपसे। तो देखो श्रेणी क्रम में है तो प्रतिरोध है जो क्या हो जाएगी, जुड़ जाएंगे तो प्लस हो जाएगा तीस और दस से चालीस और दो बयालीस, तो टोटल कितना हो गया बयालीस ओम। तो जिसका भी बयालीस ओम जो भी ऑप्शन था जिसका राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर है। प्रतिरोध से लगभग जितनी भी एग्जाम हो रही है उन सभी के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन था एमजी सेट का प्रयोग करते हैं, जो एमजी सेट है मोटर जनरेटर है उसका प्रयोग करते हैं। तो ये बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, आप सब जानते हो एमजी सेट का कहाँ प्रयोग करते हैं। तो एमजी सेट के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। अब परिपूर्ण तो एक क्वेश्चन का पता नहीं, बट एमजी सेट के बारे में क्वेश्चन एमजी सेट से संबंधित क्वेश्चन था। अगले बात, अगले क्वेश्चन की बात करें हम, पावर ट्रांसफार्मर का जो ट्रांसफार्मर होता है, तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन था अपना पावर ट्रांसफार्मर का सिंबल। तो ट्रांसफार्मर का सिंबल की बात करें तो सा-, सामान्य ट्रांसफार्मर का सिंबल की अगर बात करते हैं तो इस तरह से क्या हो जाएगा ट्रांसफार्मर का ये सिंबल। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लग और सॉकेट का सिंबल। देखो यहाँ पर आपको नर व मादा जो प्लग और सॉकेट का दो है, दोनों आप कंबाइंड जो सिंबल है वो आपको बताना है। तो प्लग सॉकेट के मैं सिंबल की बात करूँ तो इस तरह से क्या हो जाएगा, ये प्लग व सॉकेट का सिंबल इस तरह, यानी अर्ध कटा हुआ सी यानी सी टाइप, और यहाँ से इस तरह ये किसका सिंबल हो जाएगा, प्लग व सॉकेट का, यानी कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अगला क्वेश्चन है निम्न में से प्राथमिक सेल का उदाहरण, यानी कि आप जो सामने जो पांच ऑप्शन थे उन पांचों ऑप्शनों के अंदर से आपको देख के बताना था कि निम्नलिखित में जो प्राथमिक सेल है उसका उदाहरण। जैसे कि एग्जांपल में मैं बताऊं, ऑप्शन की बात करूं, जैसे कि शुष्क सेल आ गया, फिर आ गया लेड एसिड सेल आ गया, इस तरह से जो सेल थी उन सेलों में आपको पूछा गया था प्राथमिक सेल का उदाहरण, यानी जो प्राथमिक सेल का एग्जाम्पल क्या होगा, तो उसमें एक ऑप्शन था ड्राई सेल यानी शुष्क सेल। और जो इससे पहले जो अपनी मैं बात करूँ फर्स्ट शिफ्ट की, तो फर्स्ट शिफ्ट में भी ड्राई सेल से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है सबसे कम गलनांक, यानी क्वेश्चन इस तरह से था कि सबसे कम गलनांक किस लैंप के तंतु का होता है। तो क्वेश्चन इस तरह से कि जो लैंप होता है आपका फिलामेंट लैंप, उस फिलामेंट लैंप के अंदर जो तंतु होता है, यानी जो फिलामेंट होता है आपका, उसका गलनांक सबसे कम किसका होता है। जैसे कि वहाँ आपको ऑप्शन आ गया, आपको टंग, टंगस्टन आ गया, कार्बन आ गया, कैंथल आ गया। तो इस तरह से मान लो कि जो, जो भी है, यानी कि जो टंगस्टन का जो ऑप्शन था उस सबसे कम गलनांक किसका होगा, वो इसका राइट आंसर, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप इसका राइट आंसर दे सकते हो। तो यहाँ बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो खतरे का सिंबल, यानी जो डेंजर जो खतरे का सिंबल होता है उसकी आकृति क्या होती है, तो इसकी आकृति कैसी होती है, त्रिभुजाकार। तो खतरे का सिंबल त्रिभुजाकार। और मैं इसकी अगर बात करूँ बैकग्राउंड की, तो बैकग्राउंड किस कलर का होता है इसमें, पीले कलर का, और जो कलर और जो चित्र होता है वो किस कलर का होता है इसमें, काले कलर का, यानी काला कलर का तो चित्र होता है, जबकि बैकग्राउंड पीला कलर का होता है।
अगला क्वेश्चन था जो आग बुझाने का उपकरण होता है उससे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में जो आग बुझाने का उपकरण होता है उसका प्रयोग करते हैं आग को बढ़ाने के लिए, आग को बुझाने के लिए, इस तरह से कुछ ऑप्शन थे। तो आग बुझाने का जो उपकरण है उससे संबंधित एक क्वेश्चन है पूछा गया था। अगला क्वेश्चन की बात करें तो ओम के नियम से क्वेश्चन था, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन। ओम के जो ओम का नियम है वो निम्नलिखित में से लागू होता है। तो ओम के नियम की बात करूँ तो ओम का नियम जो होता है वो कौन से पुर्जे होते हैं, पैसिव पुर्जे। ओम के नियम की बात करूँ तो पैसिव पुर्जे क्या होते हैं, वे पुर्जे जो ओम के नियम का पालन करते हैं, और एक होता है एक्टिव जो ओम व किरचॉफ के नियम का पालन नहीं करते हैं। तो जैसे कि हो गया प्रतिरोध हो गया, ट्रांजिस्टर, इस तरह से ऑप्शन हो गए, तो उसमें आप बताना था कि ओम का नियम लागू होता है तो किसमें हो जाएगा, पैसिव पुर्जों के अंदर, यानी कि प्रतिरोध वगैरह, प्रतिरोध, कैपेसिटर और कुंडली, इनमें क्या इसका नियम लागू हो जाएगा, ओम का नियम। और कुंडली से याद आया, वाइंडिंग से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, बट जो स्टूडेंट से बात हुई थी कि उन्होंने कहा कि सर की जो क्वेश्चन था वो याद नहीं है, यानी डायग्राम संबंधित क्वेश्चन था, तो वाइंडिंग से भी बहुत एक अटपटा सा क्वेश्चन पूछा गया था। दोस्तों अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, यानी जो डीसी मोटर का सिद्धांत, सिद्धांत के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। तो सिद्धांत की हम बात करें तो आप सभी जानते हो डीसी मोटर का बिल्कुल साधारण क्वेश्चन है। इससे पहले जो लास्ट क्लास यानी जो लास्ट एग्जाम हुई तो उसमें ट्रांसफार्मर के बारे में पूछा, उससे पहले जो था कि मोटर जनरेटर के बारे में, तो वही क्वेश्चन है। तो डीसी मोटर सिद्धांत या फिर हमारा कौन सा नियम लागू होता है, तो फ्लेमिंग का कौन सा नियम, बाएं हस्त का नियम, और जो मोटर होती है मोटर यानी फ्लेमिंग के बाएं हस्त के नियम के अनुसार क्या करती है कार्य करती है। तो इस तरह जो क्वेश्चन थे, ये जो वाला क्वेश्चन है बार बार एग्जाम जो आपके शिफ्ट यानी जो पेपर हो रहा है उसमें ये क्वेश्चन है रिपीट हो रहा है। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, दोस्तों बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और अगला प्रश्न है अपना ट्रांसफार्मर में नो लोड टेस्ट किया जाता है, जो ट्रांसफार्मर होता है आपका परिणाम मित्र होता है। देखो लास्ट की जो शिफ्ट थी उन्हें फर्स्ट शिफ्ट है उसके अंदर पूछा गया ट्रांसफार्मर का सिद्धांत पूछा गया था, और अब पूछा गया जो ट्रांसफार्मर के अंदर जो नो लोड टेस्ट करते हैं वो क्यों करते हैं, तो यह करते हैं लोहे हानियाँ ज्ञात करने के लिए। क्या ज्ञात करने के लिए, लोहे हानियाँ ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं, नो लोड टेस्ट। और मैं बात करूँ शॉर्ट सर्किट टेस्ट, तो शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते हैं ताम्र हानियाँ ज्ञात करने के लिए। और अगला क्वेश्चन भी था कॉपर लॉसेज होता है, कॉपर लॉसेज निम्नलिखित में से होता है, तो कब अगर मैं बात करूँ ट्रांसफार्मर के अंदर कॉपर लॉसेज आपको ज्ञात करना है तो किसके लिए ज्ञात, कैसे ज्ञात करेंगे, शॉर्ट यानी कि शॉर्ट सर्किट टेस्ट के माध्यम से। और कॉपर लॉसेज किसमें होता है, ये होता है वाइंडिंग के अंदर, और लो हानि किसमें होती है, कोर के अंदर। तो एक तो क्वेश्चन था अपना नो लोड टेस्ट थे, और एक क्वेश्चन पूछा गया था कॉपर लॉसेज, अब इसका ऑप्शन तो कंफर्म पता नहीं है, बट कॉपर लॉसेज एक क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन था ठोस कोण का मात्रक, तो ठोस कोण का मात्रक क्या हो जाएगा, स्टेरेडियन। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना निम्न में से किस प्रतिरोध में वोल्टेज ड्रॉप सर्वाधिक हो गया, यानी कि जो आपके सामने चार पांच ऑप्शन थे उन पांचों ऑप्शन में से आपको ये देख के बताना था कि किस, किस प्रतिरोध के अंदर, किस प्रतिरोध के अंदर वोल्टेज ड्रॉप, तो इंडिया गेट कहाँ पर है स्थित है। देखो क्वेश्चन इस तरह से था कुछ, या तो इंडिया गेट या फिर मैं बात करूँ गेट ऑफ इंडिया, लेकिन गेट से संबंधित क्वेश्चन था। तो इंडिया गेट की मैं बात करूँ तो ये कहाँ स्थित है, न्यू दिल्ली के अंदर। और गेट ऑफ इंडिया की मैं बात करूँ तो गेट ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है, वह है मुंबई के अंदर।
अगला क्वेश्चन की मैं बात करूं, कान्हड़ देव कहाँ के शासक थे? तो कान्हड़ देव कहाँ के शासक थे? ये थे जालोर के। कहाँ के थे? जालोर के शासक थे। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत राजस्थान के किस जिले से हुई थी? और राजस्थान के किस जिले से हुई थी? झुंझुनू जिले के। इसके अलावा अगर मैं बात करूं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की अगर बात करें हम, तो यह सर्वप्रथम भारत में कहा जो नरेंद्र मोदी जी है प्रधानमंत्री भारत के, उन्होंने जो जयानगर गांव है उसको क्या लिया था? गोद लिया था। और कहाँ पे? पानीपत के इसी गांव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस योजना की शुरुआत की सर्वप्रथम। किसकी? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की। और किसने की थी? भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ स्थित है? तो ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ स्थित है? पुष्कर के अंदर, और पुष्कर कहाँ? अजमेर के अंदर। इसका अगला क्वेश्चन है वन विहार अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? वन विहार अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो वन विहार अभ्यारण्य की बात करूँ तो कहाँ स्थित है? धौलपुर के अंदर। और अगले क्वेश्चन की बात करें तो फुल फॉर्म के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, तो एम पी सी बी यानी full form M C B, M C C B या फिर एम पी सी, कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछा था। तो जैसे कि हम बात करें एम पी सी बी तो मोटर प्रोटेक्शन सर्किट ब्रेकर। अगर मैं बात करूं एम सी सी बी तो मॉडल के सर्किट ब्रेकर, एम सी बी की तो miniature circuit breaker, E L C B की तो अर्थ लिखे सर्किट ब्रेकर। और दोस्तों जैसा कि आपको किसी भी प्रकार के कोई क्वेश्चन में कोई दिक्कत हो या कोई शंका हो कि ये क्वेश्चन आया नहीं आया हुआ, तो आप कमेंट करके कमेंट बॉक्स में आप अपना आंसर दे सकते हो। और
न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन सिर्फ तीन या चार न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन पूछे गए थे आज में। उसमें अगर मैं पहले क्वेश्चन की बात करूं तो एक क्वेश्चन था इस तरह से, उसमें रेजिस्टेंस का मान दिया हुआ था आठ ओम, रेजिस्टेंस का मान कितना दिया हुआ था आठ ओम, और धारा का मान दिया हुआ था उसमें तीन एम्पियर। अब इसमें पूछा गया था P बराबर, यानी कि पावर का मान पूछा गया था, तो P बराबर क्या हो जाएगा आई स्क्वायर आर, तो कितना हो जाएगा तीन तिया नौ और नौ अंटे बहत्तर वाट, तो आंसर कितना आ जाएगा बहत्तर वाट, यानी जिसका भी बहत्तर वाट था उसका आंसर क्या हो जाएगा राइट आंसर। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो आग से संबंधित था, उसमें पूछा गया था क्लास बी की आग, यानी कि क्लास बी की जो आग है वो किस प्रकार की आग है, किस में लगती है। तो मैं बात करूं जो क्लास बी की आग वह द्रव्यों के अंदर लगने वाली आग है। अब जिसके ऑप्शनों की मैं बात करूं तो ऑप्शन कुछ इस तरह से थे, पांच ऑप्शन। एक में था आपका किचन तेल, एक में था पेट्रोल, और इस तरह से यानी कि विद्युत के और वगैरह इस तरह से, तो क्या हो जाएगा आपका आंसर है पेट्रोल, जिसका भी राइट आंसर तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं तो अगला क्वेश्चन इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित था और उसमें पूछा गया था पी एन जंक्शन डायोड, जो पी एन जंक्शन डायोड होता है उसके अंदर सिरों की संख्या कितनी होती है, यानी जो पी एन डायोड होता है उसके अंदर सिरों की संख्या इसमें पूछा गया था कितनी होती है, दो। और दोस्तों जितने भी साथी नए जुड़ रहे हैं प्लीज चैनल पर, वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकन प्रेस करता है कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहले क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना परिपथ से संबंधित था। क्वेश्चन इस तरह था कि परिपथ कोई परिपथ है,
और परिपथ का प्रकार कौन सा है? ओपन, यानी कि ओपन परिपथ में जो प्रतिरोध है, प्रतिरोध का मान पूछा गया तो कितना हो जाएगा? अनंत। तो यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनंत। जिसका भी राइट आंसर था वो क्या हो जाएगा? राइट आंसर। अगला क्वेश्चन बैटरी से था और बैटरी से लगभग दो क्वेश्चन पूछे गए थे। एक क्वेश्चन पूछा गया था अपना सोलर सेल से, यानी कि जो सोलर सेल है, सोलर सेल के अंदर जो पदार्थ वगैरह कुछ इस तरह से पूछा गया था, किसके मतलब सिलिकॉन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन था इसी में सेल के बारे में, जो लेड एसिड बैटरी होती है, मैं बात करूँ लेड एसिड बैटरी, तो लेड एसिड बैटरी के अंदर A R A H ampere hour बटा डब्ल्यू एच का अनुपात होता है। तो मैं बात करूँ ए एच क्षमता, तो ए क्षमता जो होती है लगभग 80 प्लस और डब्ल्यू एच क्षमता होती है यानी कि 80 प्रतिशत, और ये होती है लगभग पिछहत्तर, यानी कि ए क्षमता का मान क्या होता है हमेशा अधिक और डब्ल्यू एच का मान क्या होता है कम। तो यहाँ इसका अनुपात पूछा था तो अनुपात क्या हो जाएगा? एक से कुछ अधिक, और ऑप्शन में क्या था? एक से कुछ अधिक था, एक से कम और एक से हमेशा अधिक, तो क्या हो जाएगा? एक से अधिक अपना राइट आंसर। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था अपना जो लैंप होता है, यानी कि फिलामेंट लैंप होता है, लैंप का जो तंतु है, लैंप का तंतु बना होता है, यानी फिला जो फिलामेंट सामान्य लैंप होता है उसका तंतु बना होता है, तो किसका बना होता है? टंगस्टन की। और कल का जो पेपर था, यानी कि मैं बात करूँ 21 मई की, तो 21 मई की सेकंड पार्टी पेपर था, उसमें पूछा गया था टंगस्टन तंतु का जो फिलामेंट जो होता है उसका यानी कि जो गलनांक तो कितना होता है? लगभग 3400 डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर यदि गलनांक हो गया कार्यकारी तापमान की बात करूँ लगभग 2500 या फिर 2700 डिग्री सेंटीग्रेड। अगला क्वेश्चन अपना लॉन्ग नोज प्लायर से संबंधित क्वेश्चन, प्लायर से लगभग तीन क्वेश्चन पूछे गए थे प्लायर से, कॉम्बिनेशन प्लायर से। अब क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, एक क्वेश्चन था अपना जो कॉम्बिनेशन प्लायर होता है, यानी जो आप सामान्य प्लायर काम लेते हो उस प्लायर का कार्य यानी प्लायर को प्रयोग में लेते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक पूछा गया है सक्रिय जगह है और उस सक्रिय जगह पे जो सक्रिय जगह के ऊपर मान लो कि जिसे आपको पकड़ना है, किसी भी धातु को पकड़ना है, किसी नट बोल्ट पकड़ना है, तो वहाँ क्या कौन सा प्लास काम लोगे आप? लॉन्ग नोज प्लायर। तो राइट आंसर क्या जो है लॉन्ग नोज प्लायर। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ट्रांसफार्मर संबंधित दो क्वेश्चन पूछे गए थे, और ट्रांसफार्मर से क्वेश्चन की बात करूँ तो एक क्वेश्चन पूछा गया था अपना ट्रांसफार्मर से O N A N, O N A N की फुल फॉर्म, तो ऑयल नेचुरल एयर नेचुरल क्या हो जाएगी फुल फॉर्म। और एक क्वेश्चन पूछा गया था कि ट्रांसफार्मर इंस्टॉलेशन में भाग नहीं है, तो उसमें चार पांच ऑप्शन दिए हुए थे, तो उसमें एक ऑप्शन दिया हुआ कुछ अलग ही दिया हुआ था, यानी कि जो कि अपने क्या होता है मोटर के अंदर, तो वो क्या है उसका राइट आंसर, यानी जो आप अकॉर्डिंग उसका राइट आंसर दे सकते हो। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन मोटर से इस तरह पूछा गया था, यानी कि फ्रिक्वेंसी का मान पूछा गया किसी पर भी कोई मोटर है और उस मोटर जो मोटर की गति है, गति है 500 आरपीएम, यानी मैं गति की बात करूँ तो गति है 500 आरपीएम।
और मैं पोलो की संख्या की बात करूँ तो पोलो की संख्या है बारह। तो इसमें पूछा गया था फ्रीक्वेंसी का मान, तो इसका फॉर्मूले की बात करें तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, पी एन बटा एक सौ बीस, तो बारह गुणा पाँच सौ बटा एक सौ बीस, जिसको सॉल्व करते कितना हो जाएगा, पचास हर्ट्ज। तो जिसका भी पचास हर्ट्ज राइट आंसर था वो क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था जो भूमिगत जो केबल होती है, यानी कि भूमिगत केबल, भूमिगत केबल के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। और क्वेश्चन कुछ इस तरह से था कि जो भूमिगत केबल है उसके अंदर अगर कुछ दोष पैदा हो जाता है तो दोष दोष को देखने के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन मैं बात करूँ तो सिंक्रोनस मोटर से संबंधित क्वेश्चन था, उसमें पूछा गया था कि रोटर व स्टेटर दोनों का चुंबकीय क्षेत्र क्या है, यदि समान गति से घूम रहा है तो कौन सी मोटर हो जाएगी, सिंक्रोनस मोटर। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन इस तरह से था, डीसी को एसी में बदलने के लिए क्या काम लेते हैं, तो क्या काम लेते हैं आप, इन्वर्टर। और मैं बात करूँ एसी को एसी को डीसी में बदलना है तो क्या काम लेंगे अपने, डायोड, और यहाँ क्या काम लेंगे, इन्वर्टर। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन अपना डीसी जनरेटर, जो डीसी जनरेटर संबंधित क्वेश्चन था, ठीक है, यहाँ क्वेश्चन डीसी जनरेटर अगला क्वेश्चन था और डीसी जनरेटर के बारे में पूछा गया था, जो सिद्धांत वगैरह था इससे संबंधित कुछ एक क्वेश्चन था, बट डीसी जनरेटर से क्वेश्चन है पूछा गया था, आपको डीसी जनरेटर के बारे में ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन कुछ इस तरह था कि प्रतिरोध थे और प्रतिरोधों का समूह है कि, और उसमें जो मैं जो प्रतिरोध किस क्रम में जुड़े हुए हैं, सभी श्रेणी क्रम में, यानी जितने प्रतिरोध किस क्रम में जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में, और उस परिपथ में से यदि एक प्रतिरोध क्या कर दिया जाए, हटा दिया जाए, एक प्रतिरोध हटा दिया जाए तो उस परिपथ के टोटल रेजिस्टेंस पे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, अरे प्रतिरोध कम हो जाएगा, यानी कि आप प्रतिरोध हटा रहे हो, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, तो क्या हो जाएगा, प्रतिरोध कम हो जाएगा। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना पूछा गया था तो सिलिकॉन होता है, सिलिकॉन के अंदर जो संयोजकता होती है, यानी कि सही जो सिलिकॉन है, सिलिकॉन की परमाणु संयोजकता, यानी कि आखिरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का जो मान है पूछा गया था। तो मैं बात बता दूं आपको, अर्धचालक के अंदर सेमी कंडक्टर है, यानी जितने भी सेमी कंडक्टर होते हैं उनकी जो आखिरी कक्षा होती है कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार इलेक्ट्रॉन। जबकि मैं बात करूं चालक की आखिरी कक्षा के अंदर, यानी जो कंडक्टर है, कंडक्टर की आखिरी कक्षा के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं तीन, और कुचालकों के रहते हैं चार से अधिक और मैक्सिमम आठ से कम, चार से अधिक और आठ से कम, यानी कि फुल भरी कितने होते हैं, आठ। और अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन अपना यानी कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, एक लैंप है और उस लैंप को क्षमता में बात करूँ कितनी है, एक किलोवाट, और उसका टाइम कितना दे दिया गया था, एक हावर। तो अब यूनिट की आपको गणना करनी है के डब्ल्यू एच की। दोस्तों आप सभी को पता है के डब्ल्यू एच अगर एक घंटे तक चलाए कितनी हो जाएगी, एक यूनिट, तो जिसका भी एक यूनिट आंसर था वो क्या हो जाएगा, राइट आंसर।
बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन था जो मोटर होती है डीसी मोटर, उसके अंदर बैक ईएमएफ आपको ज्ञात करना था और बैक ईएमएफ का आपको फॉर्मूला निकालना था। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर वी माइनस आई ए और आर ए, क्या होगा फॉर्मूला हो जाएगा बैक ईएमएफ निकालने का। और डीसी मोटर से संबंधित एक दो क्वेश्चन और पूछे गए थे, बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन थे। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, यानी कि जो आपके मैं बात करूँ भारत के अंदर, क्वेश्चन इस तरह से था कि भारत के अंदर जो सिंगल फेज सप्लाई होती है, यानी कि जो सिंगल फेज सप्लाई होती है उसके अंदर जो तारों का रंग की मैं बात करूं तो यहाँ फेज तार का रंग पूछा गया था। किसका रंग पूछा गया था? फेज तार का रंग। तो फेज तार का सामान्य रंग क्या होता है? लाल। बट लाल ऑप्शन में दिया हुआ नहीं था। अगर मैं बात करूँ न्यूट्रल की, तो फ्लेक्सिबल केबल में न्यूट्रल का रंग क्या हो जाएगा? नीला, और सामान्य काला। तो यहाँ राइट आंसर ऑप्शन में क्या दिया हुआ था? नीला। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। और एक क्वेश्चन था अपना जो मैं ट्रांसमिशन लाइन से संबंधित था, उसमें क्वेश्चन इस तरह से था कि जनरेटिंग सिस्टम से कोई लाइन आ रही है, एक लाइन, और जनरेटिंग सिस्टम से सब स्टेशन तक आ रही है। कहाँ तक आ रही है? जनरेटिंग सिस्टम से, यानी कि जहाँ से वोल्टेज उत्पादन हो रही है और नेक्स्ट फीडर जो बन रहा पड़ रहा है उसका जो भी वहाँ तक वोल्टेज आ रही है, यानी जो उत्पादन यहाँ से वोल्टेज का उत्पादन हो रहा है और लाइन के माध्यम से वोल्टेज कहाँ आ रही है, यहाँ तक आ रही है। तो कौन सी कहलाएगी वो लाइन, कौन सी कहलाएगी? तो वो कहलाएगी प्राथमिक ट्रांसमिशन लाइन। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह केबल से ही क्वेश्चन था एक कि केबल है, जैसे कि मान लो केबल है और केबल में अनेक तारों का गुच्छा है, यानी कि अनेक तारों का गुच्छे को क्या कहते हैं, तो उसे सुपर कैन क्या कहते हैं अपना कंडक्टर वगैरह। तो इस तरह से केबल से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था कुछ नॉर्मल। और अगला क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन एक क्वेश्चन था अपना वायरिंग से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। और वायरिंग की मैं बात करूं तो उसमें पूछा गया था अस्थायी रूप से वायरिंग करने के लिए कौन सी वायरिंग वगैरह कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। और एक क्वेश्चन पूछा गया था ओम के नियम से, जो कल भी यानी जो मैं 21 मई की मैं बात करूँ, 21 मई की जो लास्ट शिफ्ट थी उसमें ओम का नियम के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था और आज भी ओम के नियम के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। और ओम के नियम के क्वेश्चन की बात करूँ तो ओम का नियम निम्न में से लागू होता है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया। तो आप जैसे जानते हो ओम का नियम किन में लागू होगा, अगर मैं बात करूँ पैसिव पुर्जों के ऊपर। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन चुंबक से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, यानी चुंबकीय क्षेत्र संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निम्न से ज्ञात नहीं की जाती है, तो आप सभी जानते हो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निम्न से कौन सा होगा फॉर्मूला उससे ज्ञात नहीं की जा सकती। और एक क्वेश्चन था कि जैसे कि ईएमएफ उत्पादित, यानी जो मैं बात करूँ ई बराबर जैसे डी फाइव बटा डी टी फॉर्मूला होता है एन माइनस डी फाइव बटा डी टी, यानी जैसे मान लो वोल्टेज उत्पादन का जो फॉर्मूला होता है उसमें जो ऋणात्मक चिन्ह होता है यानी माइनस वाला जो चिन्ह होता है वो किसके नियम को दर्शाता है, लेंज के नियम को। तो बेस राजस्थान जीके क्वेश्चन तो राजस्थान जीके क्वेश्चन में पूछा गया था कि राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि जो राजस्थान में राजमार्ग संख्या पंद्रह है, तो इस बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। और राजस्थान में कपड़ा शहर यानी कि कपड़ा शहर किसे कहा जाता है। और एक क्वेश्चन था कीर्ति स्तंभ यानी जो कीर्ति स्तंभ है वो कहाँ पर है।
और एक क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था इसके अंदर जीके के अंदर मैं बात करूँ तो राजस्थान में जो है राजसमंद राजसमंद जिले से यानी जो राजसमंद से है डॉक्टर बसंती लाल ने विश्व रिकॉर्ड किस में बनाया था, इस तरह समझ पूछा गया था। और एक राजस्थान टाका टाका किससे संबंधित है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। और एक क्वेश्चन पूछा गया था पशु चिकित्सालय व पशु विज्ञान विश्वविद्यालय राजस्थान के अंदर कहाँ में कहाँ स्थित है। और एक क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था कि अंग्रेजों द्वारा कैप में कोमिरोन किसे कहा जाता था, ठीक है। और एक क्वेश्चन था कि ओम के आकार में यानी कि जो ओम के आकार में जो शिव मंदिर बन रहा है उसके अंदर क्या क्या सेवाएं हैं। और एक क्वेश्चन था टोरडी बांध यानी टोरडी बांध का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है। और इसके अलावा जो साइंस के मैं अगर मैथ की बात करूँ तो मैथ में बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन थे। औसत औसत से क्वेश्चन पूछा गया था एक, यानी कि उसमें आपसे जैसे कि आप आर एस अग्रवाल किताब देखोगे तो उसमें एक तीसरे चौथे नंबर पर क्वेश्चन है कि टोटल नौ छात्र हैं या नौ व्यक्ति हैं, उनमें से आठ का औसत ये है और प्रथम चार का औसत ये है और लास्ट चार का औसत ये है। तो आपको पूछा गया था पांचवें व्यक्ति का औसत यानी जो उसकी है आपको वजन वगैरह से पूछा गया था। और एक क्वेश्चन आयु संबंधित था, यानी कि जैसे कि आपको तीन अनुपात दिया हुआ है ए बी और सी, इस तरह अनुपात दिया हुआ था, इनका मान जैसे मान लो दो तीन पाँच, और कह दिया गया कि सी का जो यानी कि तीन लड़कियों का नाम दिया हुआ था और उसमें कह दिया गया कि सी का मान है, सी की आयु है फलानी, जैसे मान लो दस है तो आपको टोटल आयु औसत आयु ज्ञात करें तो पाँच दूनी दस, तो कितना हो जाएगा तीन और दो पाँच पाँच दस, तो दस दूना बीस और तीन का इसमें भाग तो लग जाएगा, तो औसत आयु। इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। और एक L C M L C M व एच सी एफ से क्वेश्चन है पूछा गया था और तीन क्वेश्चन साइंस के पूछे गए थे।
यूनिवर्सल गेट यानी कि जो यूनिवर्सल गेट होता है वो किसे कहते हैं? तो यूनिवर्सल गेट की मैं बात करूं तो आपके जो दो गेट होते हैं, एक तो एन नंड गेट यानी कि N A N D, NAND gate को क्या कहते हैं? यूनिवर्सल गेट। और एक होता है आपका नोर गेट। तो इन दोनों गेटों को क्या कहते हैं अपन? यूनिवर्सल गेट। तो ऑप्शन में कौन सा था? नंड गेट। तो ये क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। इसके बाद मैं बात करूं तो प्रत्येक एग्जाम में जो ट्रू टेबल है यानी जो सारणी है उससे भी क्वेश्चन है पूछा जा रहा था। तो आज कौन से क्वेश्चन के बारे में पूछा गया? नंड गेट के बारे में। और नंड गेट की मैं ट्रू केवल की सारणी की बात करूं तो यहाँ पर इनपुट हो जाएगा ए और एक इनपुट हो जाएगा बी। तो आउटपुट की बात करूं मैं तो आउटपुट क्या मिलेगा? वाई। और वाई बराबर क्या मिलेगा इसमें? एक डॉट बी यानी कि ए गुणा बी।
तो यहाँ इसकी हम बात करें तो नंड गेट के अंदर क्या होता है कि यदि मान लो ए के अंदर आउटपुट का मान क्या है जीरो और बी के अंदर भी आउटपुट का मान क्या है जीरो, तो आउटपुट क्या मिलेगा आपको वन। सॉरी, ए के अंदर इनपुट का मान जीरो और बी के अंदर इनपुट का मान जीरो, तो आउटपुट क्या मिलेगा आपको वन। और यदि मान लो आपका मान है जैसे कि वन या जीरो, तो यहाँ भी क्या मिलेगा आपको वन। या फिर मैं कहूँ दोनों में मान वन वन है, दोनों में मान क्या है वन वन है, तो यहाँ क्या मिलेगा आपको जीरो। और यहाँ इसको अगर हम रिप्लेस कर दें, ये वाला मान है, इस साइड हम जीरो लिख दें और इस साइड वन, तो यहाँ भी क्या आएगा वन। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है कि वन वन की स्थिति में क्या रहेगा मान शून्य। तो ये क्या हो गया, नंड की जो नंड गेट है उसकी क्या हो जाएगी ट्रू टेबल। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, यूनिवर्सल मोटर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। जो खाद्य मिक्सर जो ग्राइंडर होता है, ग्राइंडर यानी जो खाद्य मिक्सर जो ग्राइंडर होता है उसके अंदर कौन सी मोटर काम लेते हैं, यूनिवर्सल मोटर। कौन सी मोटर काम लेते हैं, यूनिवर्सल मोटर। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन था रेजिस्टेंस से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। दोस्तों जो रेजिस्टेंस से संबंधित क्वेश्चन की बात करूं तो प्रत्येक एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन तो इसके डेफिनेट आए रहे। तो आपको जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस के अंदर आपको याद क्या करना है, एक तो आपका श्रेणी क्रम और एक होता है समांतर क्रम। तो इन दोनों के कॉन्सेप्ट तो आपको बिल्कुल क्लियर करने, यानी कि रेजिस्टेंस का जो श्रेणी क्रम का और समांतर क्रम जो फॉर्मूले हैं इसका आपको जो नियम वगैरह है, सूत्र वगैरह, वो आपको बिल्कुल क्लियर करने हैं। तो श्रेणी क्रम की मैं बात करूं तो कल की जो एग्जाम थी, कल के एग्जाम श्रेणी क्रम के बारे में पूछा गया था कि यदि श्रेणी के प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम समूह है और उसमें से एक प्रतिरोध कम कर दें तो क्या होगा, श्रेणी क्रम में प्रतिरोध का मान भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और आज का क्वेश्चन पूछा गया था समांतर क्रम में कितने प्रतिरोध दिए हुए थे, चार प्रतिरोध। समांतर क्रम में चार प्रतिरोध दिए हुए थे और इनका समतुल्य प्रतिरोध आपसे पूछा गया। तो चारों प्रतिरोध के आप निकाल सकते हो, जैसे मान लो यहाँ जो भी मान हो उसके अकॉर्डिंग आप वन बटा आर टी वाला फॉर्मूला लगा के, या फिर आप दो दो का मान लेके, दो में किस तरह से आपको लेना है आर टी, तो आर वन गुना are to बटा R one plus R two के फॉर्मूले से भी आप दो दो का मान निकाल के भी इसको सॉल्व करते हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब यहाँ सॉल्व यदि बात करें हम क्वेश्चन की, क्योंकि अपना जो आंकड़ा है वो अपने पर्याप्त नहीं है कि कितने कितना मान थे, बट इसको इस तरह से अपने वन बटा आर टी की तरह आप सॉल्व कर सकते हो। और मैं आशा करता हूँ ये क्वेश्चन जो है किसी गलती नहीं हुआ होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन वायरिंग से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था और वायरिंग से भी प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन पूछ रहा है। तो वायरिंग से यानी पूछा गया था कंडक्ट वायरिंग।
कंड्यूट वायरिंग से क्वेश्चन पूछा गया था। कंड्यूट वायरिंग के इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्न में से कंड्यूट पाइप जो वायरिंग है उसके भाग नहीं है। तो उसमें जो ऑप्शन थे उसमें इस तरह दे दिए एल्बो, टीब वगैरह और जंक्शन बॉक्स इस तरह से दिए हुए थे। उसमें जो कंडक्ट वायरिंग है उसमें काम आने वाले जो उसके पार्ट्स है उनके बारे नहीं है, तो काम आने वाले पार्ट्स नहीं, इसके बारे में पूछा गया था। और अगला क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन था ट्रांसपोर्ट से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था एक बुकोज रिले, बुगोल्स रिले। तो बुगोल्स रिले की मैं बात करूं तो बुगोल्स रिले क्या है, यह है गैस प्रचालित युक्ति है। तो बुगोल्स रिले के बारे में पूछा गया था कि कौन सी युक्ति, तो गैस प्रचालित युक्ति है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन पूछा गया था मोटर से, यानी क्वेश्चन मोटर से इस तरह से था, डीसी मोटर से। और डीसी मोटर में पूछा गया था यदि मान लो एक साथ श्रेणी क्षेत्र व शंट क्षेत्र, यानी कि श्रेणी क्षेत्र व शंट क्षेत्र को एक साथ जोड़ देंगे तो कौन सी मोटर बन जाएगी, वो बन जाएगी संयुक्त मोटर, अर्थात संयुक्त क्या बोलते हैं, कंपाउंड मोटर। कौन सी मोटर बन जाएगी, कंपाउंड मोटर। अगला प्रश्न है अपना चुंबक से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था एक, जैसे मान लो ये एक चुंबक का टुकड़ा है, ये कोई चुंबक है, छड़ चुंबक, तो चुंबक में कितने ध्रुव रहेंगे, एन व एस। तो इस चुंबक को तोड़ने पर, यानी कि छड़ चुंबक है, इस छड़ चुंबक के कितने टुकड़े कर दिए, दो टुकड़े कर दिए, तो कितने टुकड़े जाएंगे इसके, दो चुंबक बन जाएंगे इसमें, एक टुकड़ा ये हो गया और एक टुकड़ा ये हो गया। तो तोड़ने के बाद क्या होगा, तो प्रत्येक चुंबक में क्या बन जाएगा इसका, एन और एस ध्रुव, यानी कि दो अलग चुंबक बन जाएंगे। तो इस तरह से एक क्वेश्चन है चुंबक से संबंधित पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन एक लैंप से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। और लैंप की मैं यहाँ बात करूँ तो लैंप से बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा गया था। उसमें लैंप के एक डायग्राम दिया हुआ था और क्वेश्चन था इनकैंडिसेंट लैंप, यानी कि जीएलएस लैंप। तो जीएलएस लैंप का जो है फिलामेंट बना होता है या फिलामेंट किस जगह पर है स्थित है। तो इस तरह ऑप्शन के अंदर जो था, यहाँ पर जो लैंप था, लैंप के अंदर जो यहाँ इस क्वेश्चन के अंदर जो है जो क्रमांक डाला हुआ था, यानी कि जैसे कि यहाँ पर दे दिया एक नंबर और फिलामेंट दे दिया दो नंबर, इस वाले भाग दे दिया यहाँ तीन नंबर और यहाँ दे दिया चार नंबर और यहाँ पाँच नंबर। तो आपका जो कौन सा मैं बात करूँ तो किस भाग पर है जो आपका फिलामेंट है, इस दो नंबर वाले भाग पर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, दो। तो इस तरह से यानी जो डायग्राम दिया हुआ था लैंप का, उससे पूछा गया था किस भाग पर है जो आपका फिलामेंट स्थित होगा। अगला क्वेश्चन अपना, अगला क्वेश्चन कुचालक, चालक कुचालक से संबंधित था और पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा कुचालक नहीं है, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा कुचालक पदार्थ नहीं है। तो जैसे कि आप सभी जानते हो चालक जिसमें धारा का क्या हो सके प्रवाह हो, होता है तो वो क्या होती है, चालक कहलाते हैं, और जिसमें धारा प्रवाह नहीं होता है। कल क्वेश्चन पूछा गया था चालक कुचालक के बारे में, यानी कि जो अर्धचालक होते हैं, अर्धचालक की जो अं-, अंतिम कक्षा होती है उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है, चार। और कुचालकों की मैं बात करूँ तो अंतिम कक्षा में कितने, चार से अधिक और आठ से कम, यानी कि मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, आठ। जबकि मैं चालक की बात करूँ तो चालक के अंदर कितने होते हैं, तीन, यानी कि चार से कम। तो यहाँ कुचालक आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसके आंसर दे सकते हो। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन जी की अगर हम बात करें तो जो खेजड़ली गांव है, खेजड़ली के अंदर जो अमृताबाई है, अमृताबाई यानी कि जो खेजड़ी के पेड़ों के साथ जिन्होंने अपने सर कटा दिए थे, यानी खेजड़ी के पेड़ न काटने के कारण, तो उस टाइम पे वहाँ का राजा कौन था, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। और अगला क्वेश्चन है कि जयपुर का, जयपुर है जो जयपुर के जो अंतिम शासक कौन है, तो जयपुर के अंतिम शासक की मैं बात करूँ तो कौन है, मान सिंह द्वितीय, मान सिंह सेकंड। अगला क्वेश्चन है सिसोदिया वंश से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया। सिसोदिया वंश का सबसे ताकतवर या सबसे महान शासक, इस तरह से कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। और एक क्वेश्चन पूछा गया था बाणगंगा से, एक क्वेश्चन पूछा गया था बाण गंगा से। तो दोस्तों आप सभी को ना जो क्वेश्चनों की अगर मैं बात करूं, नदियों के किनारे कौन कौन से नगर बसे हुए हैं, किस नदी पे कौन सा बांध स्थित है, कौन सा शहर स्थित है, और किस नदी के कितने वहाँ उसका उद्गम स्थान, और किस नदी की मैं बात करूँ सहायक नदियाँ कौन कौन सी है, और नदी के आपको ध्यान रखना है कि जो नदियाँ हैं कितने भागों में बटी हुई, तो यह आपको कन्फर्म याद रखना है, क्योंकि बांध और नदियों से प्रत्येक से क्वेश्चन आ रहा है, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो बाण गंगा के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था कि बाण जो गंगा है वह कितने भागों में बटी हुई है, और लेक पैलेस से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था कि आपका जो लेक पैलेस से संबंध है वो कहाँ पर है। और एक पूछा गया था वेदशाला, जो वेदशाला मानसून वेदशाला कहाँ पे, जयपुर में स्थित है। और एक बूंदी बांध है, बूंदी के अंदर जो बांध है वो किस बूंदी, बूंदी किस बांध के किनारे या बूंदी के पास के जो बांध है उसका नाम क्या है, इस तरह से क्वेश्चन है पूछा गया था। इसके अलावा बात करूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रणथंभौर के जो शासक थे हमीरदेव, उससे एक क्वेश्चन पूछा गया था, यानी जो रणथंभौर शासक है हमीरदेव, उससे क्वेश्चन पूछा गया था कि हमीरदेव ने कुल कितने युद्ध लड़े, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। देखो पहले जो क्वेश्चन पूछा किस तरह से कि जो जैसे मान लो क्वेश्चन पूछा हमीरदेव किस शासक के सामने, किस राजा के सामने पराजित हुआ, तो आप क्या क्वेश्चन पूछा कि हमीरदेव ने टोटल कितने युद्ध थे, इसने तीन या चार जो भी युद्ध लड़े थे, इस तरह से पूछा गया था। और इसमें अगला क्वेश्चन की मैं बात करूँ तो मानसून वेधशाला कहाँ हो गई? जयपुर के अंदर। और अगला क्वेश्चन अपना किरचॉफ का द्वितीय नियम संबंधित क्वेश्चन है पूछा गया था। क्वेश्चन इस तरह से यानी कि जो मैं निम्नलिखित में से किरचॉफ का है यानी कि लागू करने से पहले तो द्वितीय नियम के बारे में संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। तो आपको याद रखना है द्वितीय नियम कौन सा होता है, केवीएल का नियम। और इसमें क्या होता है, आने वाली जो वोल्टेज होगी और उसके अंदर जो किसी रेजिस्टेंस के जो वोल्टेज होगी उन ड्रॉप का योग क्या होगा, बीजगणित योग क्या होगा, शून्य। तो कौन सा नियम, केवीएल। और इसी के अलावा बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था लैप वाइंडिंग से संबंधित क्वेश्चन था। लैप वाइंडिंग तो एल ए पी, तो लैप वाइंडिंग में कार्बन ब्रशों की संख्या, मान लो कोई मोटर है, मोटर के अंदर जो डीसी मोटर है उसमें लैप वाइंडिंग कर रखी है, तो उसमें कार्बन ब्रशों की संख्या पूछी गई थी। तो मैं बता दूं आपको, इसमें ए समांतर पथों की संख्या होती है ए बराबर पी, पोलो की संख्या के बराबर, तो ब्रश भी क्या रहेगी उसी के हिसाब से। और वेव की मैं बात करूँ तो डब्ल्यू ए वी ई, तो यहाँ देखो ए के बाद कितने अक्षर आ रहे हैं, दो, तो समांतर पथों की संख्या यहाँ कितनी रहेगी हमेशा दो, इसमें ब्रश भी कितने रहेंगे दो, और यहाँ पोलो के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है nickel iron cell, nickel iron cell जो होता है उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट तो एन एच फोर सी एल। अगला क्वेश्चन है जो अगर मैं मैथ की बात करूँ तो मैथ से भी शानदार क्वेश्चन आ रहे थे। मैथ में अनुपात, औसत, एलसीएम और एचसीएफ और प्रतिशत, इन तीन चारों टॉपिक से ही बेसिक शानदार बहुत नॉर्मल क्वेश्चन आ रहे हैं, जो कि आप अगर आपकी अच्छी खासी तैयारी है, नॉर्मल तैयारी है, तो भी आप इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है कलर कोड से संबंधित क्वेश्चन था। और कलर कोड में आपको B B Roy Great Britain very good wife उस नियम के अकॉर्डिंग आपको क्या करना था, मान ज्ञात करना। जैसे कि मान लो आपके सामने कलर आ गया, जैसे एक तो आ गया ब्लैक, एक आ गया भूरा रेड, और यहाँ आ गया आपके सामने गोल्ड यहाँ, ठीक है। तो आपको इनका मान ज्ञात करना, ब्लैक का रंग, ब्लैक का कोड क्या होता हो जाएगा यहाँ पर जीरो और ब्राउन का एक। अब लाल है तो यहाँ हो जाएगा दस की घात दो, और जी मतलब गोल्ड क्या हो जाएगा, गोल्ड सुनहरा प्लस माइनस पाँच प्रतिशत, ठीक है। तो यहाँ इसको सॉल्व करें तो दस के आगे कितना, एक के आगे कितना, दो जीरो, तो कितना हो जाएगा सौ प्लस माइनस पाँच प्रतिशत आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। अब वहाँ जरूरी नहीं सौ प्लस माइनस पाँच ही आंसर हो, यानी कि मैं आपको सिर्फ ये आंकड़ा बता रहा हूँ, इसके अकॉर्डिंग आपका जो क्वेश्चन आपने सोल्व किया वो आपका क्या हो जाएगा सही। अगले क्वेश्चन की बात करूँ मैं तो आर्मेचर कोर, यानी जो आर्मेचर होता है, आर्मेचर की अगर कुंडली में जो कोर होती है किसके बनी होती है, लेमिनेटेड सिलिकॉन स्टील की।
सिलिकॉन की तो कितनी मात्रा होती है इसमें? तीन से चार परसेंट और स्टील की कितनी होती है? लगभग सत्तानवे परसेंट ऐसी क्या होती है मात्रा। सिलिकॉन क्यों मिलाया जाता है? क्योंकि जो भंवरधाराएँ होती है उनको कम करने या जो ताम्रानी होती है उनको कम, जो लोहा हानि होती है उनको कम करने के लिए सिलिकॉन प्लस जो भंवरधारा होती है उनको क्या किया जाता है? पटलित बनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन था अपना हाइड्रो पावर प्लांट, यानी पावर प्लांट से और ट्रांसमिशन लाइन से प्रत्येक एग्जाम में एक दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसमें पूछा गया था hydro power plant, hydro power plant. तो हाइड्रो पावर प्लांट से पूछा गया था कि जो हाइड्रो पावर प्लांट है उसमें इसका संबंध किससे है, तो किससे? जल से, इसके माध्यम के। और एक पूछा जैसे कूलिंग वगैरह सर्ज टैंक, तो इससे संबंधित हाइड्रो प्लांट जो पावर प्लांट है उससे भी क्वेश्चन है पूछा गया था। और इसके अलावा बात करें तो क्वेश्चन था एक जीके से, राजस्थान का अर्थ, तो राजस्थान क्या है? राजपूताना है या फिर वीरों की भूमि। राजस्थान की मैं बात करूं तो राजस्थान का अर्थ क्या है? वीरों की भूमि। और साथ ही साथ ही बात करते हैं राजस्थान जी के कुछ क्वेश्चन और प्राप्त हुए हैं, उनके बारे में जो हाल ही में प्राप्त हुए हैं, फोटो इसमें थोड़ी साफ दिखाई नहीं दे रही है। बट क्वेश्चन अगर हम बात करें तो क्वेश्चन पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह से, इसमें टोटल तीस क्वेश्चन दिए हुए हैं ये। और अशोक लीलेब कहाँ स्थित, इस तरह से कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है। और एक है महाराणा कुंभा किस वंश से थे, यानी जो महाराणा कुंभा उनका वंश है। और अल्बर्ट हॉल से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया, जो अल्बर्ट हॉल कहाँ है। और एक बाणगंगा की उतनी उपवाटी, यानी जो बाणगंगा है कितने भागों में बढ़ती, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। और 2022 में मोटे ऊन का प्रथम स्थान किस राज्य से, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। और अगले क्वेश्चन की बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा किला कौन सा, और अमृता देवी, ये क्वेश्चन अपने डिस्कशन किया है कि जो अमृता देवी खेजड़ली गांव है वहाँ पर जो ये मुकाबला किस राजा के साथ हुआ था। और अगला क्वेश्चन चाय शहर, यानी कि लास्ट के जो क्लास एग्जाम थी उसमें पूछा गया था कपड़ा शहर, और कपड़ा शहर कौन सी? भीलवाड़ा। यहाँ पूछ लेगा चाय शहर के नाम से किसे जाना जाता है। और अगला क्वेश्चन है lake garden, lake garden, lake garden palace कहाँ स्थित? दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना मानसून पैलेस से कहाँ? जयपुर। और गुलाब सिंह का किस राज्य से की स्थापना की थी? गुलाब सिंह ने किस राज्य की स्थापना की थी? और अगले क्वेश्चन की बात करें पृथ्वीराज चौहान व हमीर देव ने बारह साल किस किले के अंदर जो रहा। और इसके अलावा खजुराहो या मिनी खजुराहो किसे कहा जाता है। इसके अलावा सत्रह क्वेश्चन की बात करें तो रामदयाल शर्मा 2022 में किस राज्य से संबंधित है। इसी के अलावा बात करें भिक्षु ग्रंथ के रचनाकार कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, राजस्थान के दूसरे मुख्यमंत्री, तो यह है सी एस वेंकटाचार्य। और बिसलपुर बांध कहाँ स्थित है? तो यह है टोंक के अंदर।
अगला क्वेश्चन है, चंबल भूमि किसे कहा जाता है? और जयपुर के अंतिम शासक जो मानसिंह द्वितीय और भीलवाड़ा का उपनाम, जो भीलवाड़ा किस नाम से कपड़ा शहर के नाम से जाना जाता है। और कल पूछा गया था एग्जाम की भीलवाड़ा नगरी जो है जो किसे कपड़ों की नगरी के नाम से जाना जाता है। इसी के अलावा अमर सिंह पुत्र और राजस्थान के लोकसभा की सीटों की संख्या, यानी कि राजस्थान में लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी होती है? पच्चीस। टोटल कितनी होती है राजस्थान लोकसभा की संख्या? पच्चीस। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन के अट्ठाईस नंबर, पटवाओं की हवेली कहाँ स्थित है? तो यह है अजमेर के अंदर। और अगर इस क्वेश्चन के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बूंदी में माही नदी पर कौन सा बांध इस तरह कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों ये तीस क्वेश्चन थे, बाकी क्वेश्चन है तो इस तरह से क्वेश्चन जो राजस्थान जी के हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लेना और अच्छी तरह से आप देख सकते हो किस तरह से क्वेश्चन है पूछे गए थे। चौबीस मई जो सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन था उसमें पूछा गया था एक डेल्टा परिपथ है उसमें लाइन वोल्टेज का मान दिया हुआ है और लाइन वोल्टेज का मान कितना है चार सौ पंद्रह, तो फेज वोल्टेज। तो आप सभी को पता है कि जो डेल्टा परिपथ है, डेल्टा परिपथ में क्या होता है वी एल बराबर वी पी, यानी कि फेज वोल्टेज और लाइन वोल्टेज का मान क्या होता है बराबर। जबकि स्टार परिपथ में क्या होता है लाइन धारा और फेज धारा दोनों का मान क्या होता है बराबर। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, मशीन या मोटर में बात करूँ अल्टरनेटर या मान लो प्रत्यावर्तक, तो इनमें जो हीटिंग दोष होता है यानी कि जो हीटिंग दोष होता है उसे दूर करने के लिए कौन सी कुंडली काम में ली जाती है? तो कौन सी अवमंदक कुंडली या डैम्पिंग कुंडली। अगला क्वेश्चन है अपना स्थिर धारा चार्जिंग विधि, यानी कि कांस्टेंट करंट जो चार्जिंग विधि है वो काम में ली जाती है। तो स्थिर धारा चार्जिंग विधि में जो होता है करंट का मान जो होता है यानी कि हाई का मान क्या रखा जाता है, इस तरह रखा जाता है। तो बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्लास ए के प्रकार, यानी क्लास ए की जो आग होती है उसके प्रकार के बारे में से पूछा गया था। मैं बात करूँ लास्ट जो एग्जाम कंटेंट हुई थी यानी कि बाईस तारीख को सेकंड शिफ्ट की अगर मैं बात करूँ तो उसमें पूछा गया था द्रव की आग, यानी कि द्रव्य की आग। तो द्रव्य की आग कौन सी होती है? क्लास बी प्रकार की। द्रव्य की आग कौन सी होगी? बी प्रकार की आग। मैं इसके अलावा बात करूँ सी, सी प्रकार की आग, तो सी प्रकार की आग जो jvvnl है, jvvnl क्या मानता है उसमें विद्युत के तारों में लगी हुई आग कौन सी मानता है? सी प्रकार की आग। तो यहाँ आपको जो ए प्रकार की आग होती है उसके आपको क्या बताना है नाम। जैसे मैं बात करूँ कपड़ा, लकड़ी, कागज, तो कौन सी हो जाएगी? ए प्रकार की आग। जो ऑप्शन था ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको क्या बताना है आंसर। और जितने भी एग्जाम जो स्टूडेंट एग्जाम देखे हैं वो कमेंट करके बता सकते हैं जो ऑप्शन है, ऑप्शन आप एक बार कंफर्म करा दीजिए ऑप्शन क्या क्या ऑप्शन है थे, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अपन के जो आपको ऑप्शन के जो कमेंट बॉक्स उसमें इसका आंसर मिल जाएगा। यानी जितने भी क्वेश्चन है उनका ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको क्या देना होता है आंसर। अगर आप आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था जो कि मेगा ओम से रिलेटेड था, यानी कि मेगा ओम से अगर मैं मेगा ओम की बात करूँ, मेगा से बात करूँ तो दस की घात क्या हो जाएगा छः। अब ऑप्शन में क्या दिया हुआ था, यदि दस की घात छः ओम दिया हुआ है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा दस की घात छः। या फिर इसको अगर हम बदलें तो दस की दस किलो, दस की घात तीन किलो ओम भी इसको अपने लिख सकते हैं। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अपने इसको आंसर देंगे।
अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन पूछा गया था विद्युत चुंबक जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है उसका उपयोग यूज उसके क्या होते हैं। तो जैसे कि ऑप्शन की बात करूँ तो विद्युत चुंबक होती है। तो विद्युत चुंबक कहाँ, जैसे कि अगर मैं लाउड स्पीकर की बात करूँ, लाउड स्पीकर की बात करूँ तो लाउड स्पीकर के अंदर कौन सी होती है, विद्युत चुंबक होती है और स्थायी चुंबक दोनों प्रयोग में ली जाती है। जैसे मैं बात करूँ पंखा, फैन, मोटर, जनरेटर, अल्टरनेटर, इनमें कौन सी चुंबक होती है, विद्युत चुंबक। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको इनका आंसर देना है और सभी कमेंट करके बताएं कि ऑप्शन क्या क्या थे इसमें। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना ट्रांसफार्मर रेशो, यानी ट्रांसफॉर्मेशन जो रेशो है, रेशो का मान यहाँ पूछा हुआ था। इसमें इस क्वेश्चन कुछ इस तरह से था कि जो वोल्टेज जो स्टेप डाउन, स्टेप अप व स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है उसके बारे में आपको बताना था। तो यहाँ मैं बात करूँ स्टेप अप और स्टेप डाउन, तो ट्रांसफार्मर रेशो अगर रेशो के निकालना आपको रूपांतरण, तो उसका मान मैं के बराबर क्या हो जाएगा, एन एस बटा एन पी। अब मैं बात करूँ स्टेप अप व स्टेप डाउन का आपको पता करना था, तो स्टेप अप यदि कुंडली में मान लो कि जैसे प्राथमिक कुंडली है वह सेकेंडरी कुंडली, प्राथमिक कुंडली में लपेटे कम है और सेकेंडरी में ज़्यादा है, तो कौन सा हो जाएगा, स्टेप अप प्रकार का, यानी कि स्टेप अप ट्रांसफर हो जाएगा। और यदि आपके, अ, सेकेंडरी में कम है और प्राथमिक में अधिक है तो कौन सा हो जाएगा, स्टेप डाउन। और अगला क्वेश्चन था अपना लैंप से, लैंप से दो क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम के अंदर। तो यहाँ मैं क्वेश्चन की बात करूँ तो एक तो प्रदीप्त तीव्रता संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था और एक लक्स से क्वेश्चन पूछा गया। तो प्रदीप्त तीव्रता या इल्यूमिनेशन, जैसे आपको मान लो कमरा है, कमरे, कमरे के अंदर आपको लैंप जला रहे हो तो जो चारों तरफ आपको जो रोशनी प्राप्त होती है वो क्या कहलाएगी, प्रदीप्ति या फिर इल्यूमिनेशन, और इसका मात्रा क्या कहलाता होता है, लक्स। अगला क्वेश्चन था लेड एसिड बैटरी, जो लेड एसिड बैटरी है उस टाइम जो डिस्चार्ज के टाइम पे लेड एसिड बैटरी में क्वेश्चन इस तरह था कि लेड एसिड बैटरी में डिस्चार्जिंग के समय जो ऋणात्मक प्लेट होती है, ऋणात्मक प्लेट उस पर बनता है, तो उस पर क्या बनता है, P B S O four. तो ऋणात्मक के टाइम पे यानी डिस्चार्ज अवस्था में मैं बात करूं तो ऋणात्मक व धनात्मक दोनों पे क्या होता है, पी बी एस ओ फोर। इसके अलावा बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो सबसे कम प्रतिरोधकता यहाँ पूछा गया है, सबसे कम रेजिस्टिविटी वाले चालक, तो सबसे कम अगर सामान्य बात करें तो क्या हो जाएगा, चांदी। अब ऑप्शन में क्या थे वो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको क्या देना है आंसर, और सभी दोस्त सभी से निवेदन है कमेंट करके बताइए कि आंसर क्या था इसका, यानी ऑप्शन क्या क्या थे इसके। अगला क्वेश्चन है डीसी मशीन की बॉडी, तो डीसी मशीन की बॉडी क्या किस्म होती है, कास्ट आयरन की। और अगला क्वेश्चन है ओम के नियम द्वारा ज्ञात किया जाता है, तो ओम का जो नियम होता है ये काफ़ी बार एग्जाम में जो है प्रत्येक एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। ओम के नियम के द्वारा क्या ज्ञात किया जा सकता है, तो V बराबर क्या होता है, I इंटू आर, तो इसमें वोल्टेज, धारा और प्रतिरोध तीनों ज्ञात कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है P बराबर 60 वाट और V बराबर दिया हुआ है यहाँ पर 12 वोल्ट, तो I बराबर आपको मान पूछा गया है, तो I बराबर हो जाएगा P बटा V, P बटा V, तो 60 बटा आपको निकालना है 12, तो बारह पंजो साठ, तो कितना हो जाएगा 5 एम्पियर। दोस्तों अगर क्वेश्चन में बात करूँ तो इन जो क्वेश्चनों के अंदर ही आपके जो फर्स्ट शिफ्ट है और सेकंड शिफ्ट दोनों के कंबाइंड के रूम में जो क्वेश्चन है वो है।
अगला क्वेश्चन कुछ इस तरह से साफ बिल्कुल क्लियर क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन है रिपीट हुआ है। यहाँ पर 500 वाट दिया हुआ है और 110, तो वही धारा का मान पूछा हुआ है आपसे, तो P बटा V यानी कि आपको निकालना है 500 बटा कितना हो जाएगा 110, जो आपका आंसर है वो क्या हो जाएगा इसका आंसर जब आप इसमें भाग दोगे। अगला क्वेश्चन है बिना उष्मा के जॉइंट, जो बिना उष्मा के जो जॉइंट करते हैं उसे क्या कहते हैं? बिना उष्मा के जो जॉइंट की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो सीधी सी भाषा में बात करें तो बिना उष्मा के जो जॉइंट की जाती है उसे क्या कहते हैं? रिवेट। जैसे आपका कॉम्बिनेशन प्लायर होता है, कॉम्बिनेशन प्लायर को जो जॉइंट की जाती है उसे क्या कहते हैं? रिवेट। और अगर मैं पोलो की बात करूँ तो पोलो के किसके माध्यम से चिपकाया जाता है? रिवेट के माध्यम से। और यदि मैं बात करूँ सोल्डरिंग, ब्रेजिंग, तो उनमें क्या होती है? हीटिंग होती है, या फिर वेल्डिंग, तो इनमें क्या होती है? हीट होती है, उष्मा पैदा होती है, जबकि रिवेट में कोई किसी प्रकार की उष्मा पैदा नहीं होती है। और जॉइंट से याद आया, एक क्वेश्चन पूछा गया था टी जॉइंट के बारे में, डायग्राम दिया हुआ था किस प्रकार का जॉइंट है, तो कौन सा हो जाएगा? टी जॉइंट। अगला क्वेश्चन है डीसी शंट मोटर की स्पीड कंट्रोल, तो डीसी शंट मोटर है उसके आगे माध्यम से भी कंट्रोल कर सकते हैं और शंट के माध्यम, शंट फील्ड कंट्रोल के माध्यम से भी आप कंट्रोल कर सकते हो। अन्य नाम की बात करूँ, अगला क्वेश्चन था इसी में जो शंट मोटर होती है, शंट मोटर का अन्य नाम तो स्थायी गति वाली, स्थिर गति वाली मोटर। और अगला क्वेश्चन है लेड एसिड सेल, जो सीधा संचायक सेल होता है उसकी वोल्टेज का मान, तो वोल्टेज के बाद 2.2 प्रति सेल वोल्टेज। और अगला क्वेश्चन है आरएलसी परिपथ से है, यहाँ पर आरएल परिपथ से है, आरएल परिपथ से है और यहाँ पर आर का मान दिया हुआ 40 ओम और साठ एल का मान दिया हुआ 60 ओम, तो आपको जेड का इंपिडेंस का मान निकालना है। तो इसका फॉर्मूले की बात करें तो ये हो जाएगा R square plus X L square. तो इस फॉर्मूले में आपको मान रखना है 40 का स्क्वायर, 60 का स्क्वायर और इसका मल्टीपल के गुणा करके आप जब जोड़ोगे और इसका रूट निकालेंगे जो आंसर आएगा क्या हो जाएगा आपका आंसर। अगला क्वेश्चन है ऊर्जा मीटर, तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था ऊर्जा मापी, तो ऊर्जा मापी किसके द्वारा मापते हैं? के डब्ल्यू एच मीटर के माध्यम से। और मेगर की हम बात करें तो मेगर क्या होता है? अचालक प्रतिरोध नापता है, यानी मेगा ओम के अंदर। अगला प्रश्न है मानव शरीर, ह्यूमन बॉडी की जो गीली अवस्था में जो रेजिस्टेंस का मान पूछा गया तो कितना होता है? 1 किलो ओम, यानी कि 1 किलो ओम का जो गीली त्वचा का प्रतिरोध। अगला क्वेश्चन है क्रेकल टेस्ट किया जाता है, जो क्रेकल टेस्ट है ट्रांसफार्मर में किया जाता है। तो क्रेकल टेस्ट क्यों करते हैं? जो ट्रांसफार्मर के अंदर नमी या फिर पानी की जो ट्रांसफार्मर तेल है उसमें पानी की जो मात्रा है उसे उसका पता करने के लिए क्या कौन सा तेल टेस्ट करते हैं? क्रेकल टेस्ट। अगले क्वेश्चन बात करें तो अगला क्वेश्चन था रेफ्रिजरेटर, यानी कि जो फ्रिज होता है, फ्रिज के अंदर जो मोटी मोटर की कौन सी प्रकार की मोटर काम लेते हैं, तो इसमें काम लेते हैं एसी मोटर। एसी मोटर यानी मैं बात करूँ एसी के अंदर इंडक्शन मोटर या सिंगल फेज इंडक्शन मोटर, या फिर मैं बात करूँ तो सिंगल के जो कैश।
बात करूँ तो एसी सीरीज मोटर, ऑप्शन में क्या था, आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है कि ऑप्शन में क्या पूछा गया था, इंडक्शन मोटर दिया हुआ है या वाउंड जो इंडक्शन मोटर या फिर एसी सीरीज मोटर दिया हुआ है या फिर सिंगल केज रोटर मोटर दी हुई है, तो उसका आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या देना हो राइट आंसर। और जितने भी साथी नए जुड़ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और अपने दोस्तों के साथ जो है लिंक को शेयर करते रहिए।
तो एक तो क्वेश्चन पूछा गया था राजसमंद झील, राजसमंद जो झील है वो कहाँ स्थित है? राजसमंद जो झील है वो राजसमंद के अंदर स्थित है। इसी के अलावा पूछा गया था जो उत्तर पश्चिम जो रेलवे है, यानी कि जो उत्तर पश्चिम रेल है उसका मुख्यालय कहाँ है? तो उत्तर उसका जो मुख्यालय है वो कहाँ स्थित है? जयपुर के अंदर। उत्तर पश्चिम का जो मुख्यालय जयपुर के अंदर स्थित है। इसी के अलावा पूछा गया था जो फेज तार होता है उसके बारे में, यानी कि स्विच से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। जो स्विच होता है, स्विच किसके श्रेणी क्रम में लगाया जाता है? स्विच की मैं बात करूं तो स्विच जो होता है वो फेज तार के श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। किसके श्रेणी क्रम में लगाया जाता है? फेज तार के श्रेणी क्रम में। और इससे पहले लास्ट एग्जाम पूछा गया था कि जो फेज तार होता है, फेज तार का सिंगल फेज के अंदर रंग कितना होता है, रंग कौन सा होता है। दोस्तों बात करते हैं आज के क्वेश्चनों की। अपन 25 मई की सेकंड शिफ्ट के जो क्वेश्चन है उनकी बात करते हैं। तो यहाँ जो चार क्वेश्चन थे उनका कुछ डाटा स्पष्ट नहीं था। अगर बात करते हैं नेक्स्ट पाँचवें क्वेश्चन से, और तो यहाँ क्वेश्चन है सीकर चूरू झुंझुनू किस क्षेत्र में के नाम जाने, जो सीकर चूरू झुंझुनू है उनको किस क्षेत्र के, तो ये किस क्षेत्र से शेखावाटी क्षेत्र के नाम से इन्हें जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है महाराणा संग्राम सिंह को किस नाम से जाना जाता था? महाराणा जो संग्राम सिंह जी हैं इनको राणा सांगा के नाम से जाना जाता। अगला क्वेश्चन है बस्सी वन्य जीव अभ्यारण्य, तो बस्सी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़ के अंदर। और यहाँ अगला क्वेश्चन है आठवां नंबर, राजस्थान के नाथद्वारा से सबसे प्रख्यात चित्रकार कौन थे? देखो यहाँ मैं अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर आठ की, तो यहाँ पे देखो राजस्थान के नाथद्वारा के सबसे प्रख्यात चित्रकार, तो ये आपको इसका आंसर देना है ऑप्शन के अकॉर्डिंग। और जितने भी साथी नए जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। और एक थे घासी घासी राम और उदय राम, तो ये थी जो नाथद्वारा के जो प्रसिद्ध क्या थे चित्रकार थे। अब इनके ऑप्शन में से आपके कौन सा ऑप्शन में था वो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो यहाँ देखो बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, घुमाया हुआ क्वेश्चन है। मेहरानगढ़ का किला, जो मेहरानगढ़ का किला है वो भारतीय किस राज्य में, तो भारतीय किस राज्य में है? राजस्थान राज्य के अंदर स्थित है। अब देखो यहाँ पर दिया हुआ जोधपुर हवाई अड्डा का कोड, जोधपुर हवाई अड्डा। इससे पहले जो अगर मैं बात करूँ फर्स्ट शिफ्ट की, किसमें पच्चीस मई फर्स्ट शिफ्ट, तो उसमें पूछा गया जयपुर के हवाई अड्डे का कोड पूछा गया था, और यहाँ पूछा गया है जोधपुर के हवाई अड्डे का जो कोड है के लिए यहाँ आई I T है, तो ठीक है। तो कोड का नाम आपको कोड बताना है, कोड कौन से। देखो यहाँ जयपुर हवाई अड्डे, अगर जोधपुर को हवाई अड्डे कोड की बात करें तो कोड जो होते हैं, एक तो कोड इसका जे डी एच, और इसी के अलावा जो कोड होता है इसका जे ओ एच, ठीक है। बट यहाँ पूछा गया था इस कोड के बारे में।
अगला क्वेश्चन है मुकुंदरा हिल्स, यानी कि क्वेश्चन है मुकुंदरा हिल्स है वो कहाँ स्थित है? जो मुकुंदरा हिल्स है वो कहाँ स्थित है? कोटा के अंदर। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है जग मंदिर किस झील के किनारे द्वीप पर है? जो जग मंदिर है किस झील के किनारे? तो है पिछोला झील के किनारे बना हुआ जग मंदिर, या फिर हम कह सकते हैं जग मंदिर महल। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन अपना यहाँ कुछ इनका डाटा पर्याप्त दिखाएं। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर सा पंद्रह नंबर रामबाग पैलेस, रामबाग पैलेस है वो कहाँ स्थित है? तो रामबाग पैलेस है कहाँ स्थित है? यह है जयपुर के अंदर। और एक क्वेश्चन पूछा गया था सिसोदिया रानी का जो बाग का महल है वो भी कहाँ स्थित है? घा, घाट की गुणी कहाँ पर? जयपुर के अंदर स्थित है। और एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो भारत है, भारत के मध्य में कौन सा राज्य पड़ता है? तो कौन सा पड़ता है? मध्य पर मध्य प्रदेश। और एक क्वेश्चन था जीके का जो तीज होती है, तीज के दिन जो कन्या जो कुंवारी कन्या होती है वो किस देवी की पूजा करती है? तो किसकी करती है? पार्वती जी की। और एक क्वेश्चन पूछा गया था मेवाड़ से, तो मेवाड़ की जो स्थापना किसने की थी? बप्पा रावल ने। और एक क्वेश्चन था जो सो देव सोमनाथ जी का जो मंदिर है वो किस नदी के किनारे और कहाँ स्थित है? तो डूंगरपुर में सोम नदी के किनारे स्थित है। और एक क्वेश्चन था उदयपुर से संबंधित, झील से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। और एक क्वेश्चन कुछ इस तरह था, नाम फुल फॉर्म उसमें पूछा गया था। और एक क्वेश्चन था एलसीएम का, तो उसमें आपको एलसीएम का टोटल आपको मान करके बताना था। जैसे कि मान लो दिया हुआ था लगभग मान एक पॉइंट जैसे कि पच्चीस दिया हुआ और एक पॉइंट छः, तो उसको मल्टीपल करके आपको एलसीएम निकालना था, ये दिया हुआ था। और अगला क्वेश्चन था एक साइंस का कि जो आवर्त सारणी होती है, आवर्त सारणी के अंदर प्रथम पदार्थ कौन सा, प्रथम अगर परमाणु की बात करें तो कौन सा? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन परमाणु क्रमांक कितना होता है? एक। अब यहाँ बात करते हैं कि आपने टेक्निकल कुछ क्वेश्चन है उनकी। फर्स्ट क्वेश्चन है टेक्निकल में अपना पचास ओम के दो रेजिस्टेंस। और दोस्तों बता दूँ लास्ट क्लास थी उसमें अपने जो दो क्वेश्चन थे वो गलत हो गए थे, उनमें से एक क्वेश्चन ये है पचास ओम के दो रेजिस्टेंस है तो उनकी वोल्टेज है पचास वोल्ट, तो आपको किसका मान निकालना है? धारा का मान निकालना है। तो यहाँ बात करें आई बराबर क्या हो जाएगा? वी बटा आर. तो यहाँ पर आई बराबर क्या हो जाएगा? वी बटा आर. तो वी का मान कितना दिया हुआ है यहाँ पर? पचास वोल्ट, और आई का मान आपको निकालना है। तो सबसे पहले आपको निकालना है आर टी, तो टू आर समांतर क्रम में जुड़ा हुआ तो पचास का कितना हो जाएगा? पचास बटा दो, अर्थात कितना हो जाएगा पच्चीस ओम। अब आपको निकालना है आई, तो आई बराबर वी बटा आर, पच्चीस का भाग इसमें पचास में कितना हो जाएगा दो एम्पियर। अगला क्वेश्चन है वी और आई में परिवर्तन के दर समानुपाती होती है तो द्वि, ठीक है, और केबल की लंबाई दोगुनी करने पर तो क्या रहेगा, समानुपाती रहेगी। क्या होता है क्या कि ओम के नियम के अकॉर्डिंग हम बात करें तो आई समानुपाती क्या होता है वी। अगला क्वेश्चन है फोटोवोल्टिक सेल का दूसरा नाम, तो फोटो ये क्या है प्रकाशीय सेल। अगला क्वेश्चन है एक कोयल में एक्सएल, तो एक्सएल बराबर क्या होता है टू पाई एफ एल और एक्स सी बराबर one upon two pi F C. Neon lamp पे उसकी जो नली की जो लंबाई होती है उसके अनुसार धारा का निर्धारण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, भारत में अधिकतम उत्पादन किससे होता है? भारत में अधिकतम में उत्पादन जो बिजली का उत्पादन होता है, बिजली के उत्पादन की अगर मैं बात करूं तो किससे होता है? कोयले से। और कोयले में क्या जाता है? थर्मल पावर प्लांट। और कितना लगभग साठ प्रतिशत तक का उत्पादन होता है। और इन क्वेश्चन के बारे में कल डिस्कशन भी कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन है एक प्रतिकर्षण मोटर, यानी प्रतिकर्षण जो मोटर होती है, प्रतिकर्षण मोटर की मैं बात करूँ तो यह प्रतिकर्षण सिद्धांत कार्य सिद्धांत पर कार्य करती है। ओम का नियम ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन आप सब जानते ही हो। और एक क्वेश्चन था जो स्टेबल वाइंडिंग होती है, यानी जो स्टेटर वाइंडिंग होती है उसके अंदर शॉर्ट सर्किट परीक्षण या फिर ओपन फॉल्ट का परीक्षण करना है तो किस उपकरण के माध्यम से करेंगे, यानी कि अंदर की बात करें मोटर के अंदर तो किससे, आंतरिक ग्राउलर। और बाह्य के लिए अगर हम रोटर की अगर हम बात करें तो किससे, ग्राउलर के माध्यम से। दोस्तों अगला क्वेश्चन अपना, यहाँ पर पी का मान दिया हुआ है और वी का मान दिया और आपको आर का मान पूछा हुआ है, तो आर बराबर क्या हो जाएगा वी स्क्वायर बटा पी, तो आर बराबर हो जाएगा वी स्क्वायर बटा पी। तो यहाँ पर वी ढाई सौ गुणा ढाई सौ बटा हज़ार, दो जीरो से क्या कट जाएगा, दो जीरो कट जाएगी और पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस हो जाएगा और यहाँ पर जीरो तो बासठ पॉइंट पाँच क्या जाएगा इसका राइट आंसर। छब्बीस में हो जाएगा बासठ पॉइंट पाँच अपना राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कौन सा आर उल्टा होगा। देखो परिपथ है, परिपथ में से आर किस तरह से उल्टा होगा ये आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग राइट आंसर देना, जो डायग्राम था उसके अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है विद्युत तारों का इंसुलेशन, विद्युत तारों का जो इंसुलेशन होता है किससे, क्रिम्पिंग से या फिर हम कहते हैं इलेक्ट्रिशियन है जो चाकू से उसके माध्यम से हम इंसुलेशन उतार सकते हैं। ऑप्शन में क्या दिया हुआ था उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। और हम बात करें ट्रांसफार्मर, तो ट्रांसफार्मर किसे परिवर्तन नहीं करता, तो ये है फ्रीक्वेंसी को परिवर्तन नहीं करता। और भारत की फ्रीक्वेंसी की बात करें तो कितनी होती है, पचास हर्ट्ज। अगला क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछा गया था, एसी ट्रांसमिशन लाइन की तुलना में पारेषण हानियाँ पराविद्युत हानियाँ होती है, तो जो एसी लाइन है तो क्वेश्चन इस तरह से एसी और डीसी के अंदर है तो दो किसमें होगी, एसी में हानियाँ है जो अधिक होगी, जबकि डीसी में क्या होती है, हानियाँ कम होती है। अगला क्वेश्चन है दो टर्मिनलों के बीच एक सेल का कहा जाता है। दो मान लो अगर मैं बात करूँ बैटरी या सेल की, तो नो लोड अगर अवस्था में आप क्या कर रहे हो, बैटरी की वोल्टेज चेक कर रहे हो, किस अवस्था में, नो लोड अवस्था में बैटरी की आप वोल्टेज चेक कर रहे हो, तो वो क्या है उसकी जो मान है उससे भी क्या दर्शाएगा, अधिक मान दर्शाएगा। और यहाँ पूछा गया सीरीज पर का जो ओम मीटर होता है, ओम मीटर का जो शून्य रीडिंग किस साइड होती है, तो ओम मीटर होता है जिसका आपका ये ओम मीटर है, ओम मीटर में बीच में हो जाएगा संकेतक पैमाना, पैमाना किसका बना होता है, एल्युमिनियम का, इसके अंदर जो स्प्रिंग लगाती है फास्फोर ब्रॉन्ज की। तो इसमें एक तो होता है अनंत और एक होता है शून्य। तो आपको बताना है कि अनंत व शून्य, तो काफ़ी बार ये आप जो क्लास है, क्लास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के माध्यम से जो मेगर है, मेगर का जो वीडियो डला हो उसमें जाकर आप अच्छी तरह से इसके बारे में देख सकते हो। अगला क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, घरेलू वाइंडिंग, घरेलू वायरिंग में सर्किट जो सर्किट है वो उपयोग करते हैं। तो घरेलू वायरिंग है उसमें परिपथ का प्रयोग क्यों लेते हैं, जो सर्किट ब्रेकर है उनका प्रयोग क्यों लेते हैं, तो परिपथ की जो सुरक्षा के लिए क्या लेते हैं हम, सर्किट ब्रेकर काम में लेते हैं, यानी फिर जो अपने जो परिपथ है उनको चालू ऑन ऑफ करने के लिए क्या लेते हैं हम, सर्किट ब्रेकर काम में लेते हैं। और ये दोस्तों इनके अलावा यदि हम क्वेश्चन की बात करें पच्चीस मई की सेकंड शिफ्ट से, तो यहाँ क्वेश्चन आप देख सकते हो इनमें से लगभग जितने भी क्वेश्चन है, तीज का मेवाड़, अगर हम बजरंग अभ्यारण्य, ये क्वेश्चन अपने कंप्लीट हो चुके हैं। सोमनाथ देव जो मंदिर है सोम नदी किनारे, फतेह सागर के अगर क्वेश्चन की बात करें तो ये क्वेश्चन अपना जो अगर पांचवा क्वेश्चन उदयपुर फतेह सागर झील कहाँ है, उदयपुर के अंदर। बीकानेर की अगर हम बात करें तो राव बीका जी ने कब की थी, चौदह सौ लगभग अट्ठासी के अंदर। और सिसोदिया ये भी अपना क्वेश्चन हो चुका है कहाँ, जयपुर के अंदर। और नागरी दास का ओरिजिनल नाम, देखो यहाँ पूछा गया नागरी दास का ओरिजिनल नाम तो क्या था, सावंत सिंह, तो सावंत सिंह। और अगला क्वेश्चन भारत के मध्य में कौन सा, ये भी क्वेश्चन अपना हो चुका है, कहाँ हो जाएगा, एमपी के अंदर। और जयपुर जो जोधपुर हवाई अड्डा है उसके कोड अपना ये भी होता है जेडीएच और जेओएच। जग मंदिर कहाँ, ये भी किस नदी के अंदर, पिछोला झील, और कहाँ पर, उदयपुर के अंदर। और एक जैसे मैं बता रहा था कि एलसीएम का क्वेश्चन पूछा गया, तो एलसीएम का क्वेश्चन है यहाँ पर एक पॉइंट दो पाँच, एक पॉइंट पच्चीस और दो पॉइंट एक, इसका आपको एलसीएम बताना है तो आप इसको मल्टीपल करोगे तो कितना आ जाएगा, लगभग दो पॉइंट बासठ के समथिंग, तो क्या हो जाएगा इसका एलसीएम। और यहाँ बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सीकर झुंझुनू किस तीर्थ, तो ये भी अपना हो चुका है शेखावाटी। अब ऑप्शन में क्या दिया होता है आपको, ऑप्शन के अकॉर्डिंग है आपको। और यहाँ खारी नदी, तो ये क्वेश्चन अपने हो चुके थे। और सारणी, जो आवर्त सारणी होती है उसमें स्तंभों की संख्या पूछी गई थी, यानी जो आवर्त सारणी होती है, आवर्त सारणी के अंदर स्तंभों की संख्या पूछी गई थी जो खड़ी अवस्था में, तो उन्हें कितनी संख्या होती है, अट्ठारह स्तंभ। तो कितने स्तंभ होते हैं, अट्ठारह स्तंभ। और इन स्तंभों को किस नाम से जाना जाता है, वृक्क के नाम से जाना जाता है।
यानी वर्ग के रूप में जाना जाता है। इसी के अलावा बात करूँ मैं आवर्त सारणी से, तो इसमें होती है पंक्तियाँ, और पंक्तियों की संख्या कितनी होती है इसमें सात, यानी स्तंभों की संख्या होती है अट्ठारह और पंक्तियों की संख्या होती है सात। फिर दूसरा क्वेश्चन था आवर्त सारणी से ही, तो आवर्त सारणी में जो समूह है, समूह है पृष्ठ, देखो यहाँ है आवर्त सारणी में समूह पृष्ठ के तत्वों को क्या कहा जाता है, जो आवर्त सारणी के पृष्ठ समूह के तत्व है उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें सार धातु कहा जाता है, सार धातु कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है इलेक्ट्रॉनिक्स से सीई एम्पलीफायर में धारा लब्धि, तो धारा लब्धि का फॉर्मूला आई सी बटा आई बी। अगला क्वेश्चन है प्रतिरोध का मात्रा, तो आप सभी जानते हो क्या होता है, ओम। अगला दोस्तों बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन अपना इंसुलेशन संबंधित क्वेश्चन था। देखो यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें इंसुलेशन, तो इंसुलेशन का मान होना चाहिए, तो इंसुलेशन का मान किसमें होना चाहिए, मेगा ओम में। अगर मैं बात करूँ मापा जाता है तो किससे मापा जाता है, मेगर की सहायता से। इंसुलेशन प्रतिरोध किससे मापा जाता है, मेगर की सहायता से। और मेगर के बारे में हम बात करें तो मेगर के अंदर क्या होता है, एक डीसी शंट जनित्र, क्या होता है, डीसी शंट जनित्र होता है। और इसकी वोल्टेज की बात करूँ तो लगभग ढाई सौ वोल्टेज, और आरपीएम की बात करूँ तो लगभग एक सौ साठ आरपीएम पर एक घूर्णन गति करता है। अगला क्वेश्चन अपना केबल की लंबाई, तो केबल है उस केबल की लंबाई बढ़ाने पर उसके इंसुलेशन यानी उसकी अचालक परत पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो जब केबल के आप क्या बढ़ा रहे हो, लंबाई लेंथ बढ़ा रहे हो, तो उसका जो इंसुलेशन है वो क्या हो जाएगा, घट जाएगा। अगला क्वेश्चन था रेजिस्टेंस का मान दिया होता दो सौ ओम और वी का मान दिया होता सौ ओम, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पर वी बराबर क्या होता है, अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो वी बराबर होता है आई इंटू आर, वी बराबर क्या होता है आई इंटू आर, तो आई बराबर क्या हो जाएगा वी बटा आर, आई बराबर क्या हो जाएगा वी बटा आर. तो यहाँ आपको निकालना है, तो वी आपके पास दिया हुआ है और आर आपके पास दिया हुआ है, तो वी की जगह कितना हो जाएगा सौ और यहाँ हो जाएगा दो सौ, तो एक बटा दो जीरो पॉइंट पाँच एम्पियर क्या आ जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन अपना इसमें पूछा गया था जो पी वी पी बराबर क्या होता है वी आई, तो शक्ति का जो फॉर्मूला आता है उसके बारे में क्वेश्चन संबंधित पूछा गया था। एक शॉर्ट सर्किट जो जनित्र होता है, जब मैं शॉर्ट सर्किट की अगर बात करूं तो जैसे कि आपका शॉर्ट शंट जनित्र, तो सबसे पहले क्या बनाए अपना जो यहाँ हो जाएगा आर्मेचर।
तो हो जाएगा शॉर्ट शंट जनित्र। तो इसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था और इसमें ईएमएफ का मान आपको ज्ञात करना है, तो ईएमएफ का मान आपको ज्ञात कर सकते हो। अगला क्वेश्चन पूछा गया था स्टेरिस मोटर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। और स्टेरिस मोटर की मैं बात करूँ, स्टेरिस मोटर जो होती है उसका उपयोग, तो स्टेरिस मोटर के अगर मुख्यतः उपयोग की बात करें तो मुख्यतः उपयोग क्या होता है, इसमें जो डिवाइस होते हैं यानी साउंड डिवाइस जो रेडियो वगैरह होते हैं उनके अंदर जो रिकॉर्डिंग वाले जो साउंड डिवाइस होते हैं उनके अंदर के क्या काम लेते हैं, स्टेरिस मोटर। और दोस्तों आप सभी को कमेंट करके बताना है कि जो ऑप्शन थे ऑप्शन क्या क्या इसमें ऑप्शन थे। काफ़ी स्टूडेंट कमेंट आ रहे थे कि सर इसमें उपयोग सभी भी ऑप्शन था कलाकृति, तो आपको ऑप्शन जिसको ऑप्शन याद हो वो कृपया करके ऑप्शन जो इसकी कमेंट करें। अगला क्वेश्चन फ्रीक्वेंसी संबंधी पूछा गया था, तो फ्रीक्वेंसी में बात करूँ तो पी एन बटा एक सौ बीस, तो इस तरह से क्वेश्चन था, बट क्वेश्चन कुछ थोड़ा अलग तरीके से घुमावदार था, यानी घुमा के क्वेश्चन था कि इसमें स्लिप वगैरह कुछ ऐसे मान दिया हुआ। तो एफ जैसे मान लो स्टेटर, मैं बात करूँ स्टेटर आवृत्ति बराबर क्या हो जाएगा एफ इंटू एस। स्टेटर आवृत्ति की मैं बात करूँ, देखो यहाँ पर बात करें स्टेटर आवृत्ति तो क्या हो जाएगा एस गुणा एफ। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। और एक क्वेश्चन पूछा गया था इसमें प्रदीप्ति तीव्रता का जो होता है मात्रक क्या होता है, प्रदीप्ति तीव्रता के बारे में मात्रक पूछा गया था। तो जैसा आप सभी जानते हो प्रदीप्ति तीव्रता का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, कैंडला। और वायर स्ट्राइपर, जो वायर स्ट्राइपर होता है वो क्या काम होता है, जो वायर होते हैं वायर के ऊपर से जो इंसुलेशन परत होती है उन्हें छीलने के लिए क्या काम लेते हैं अपने वायर स्ट्राइपर। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से पंद्रह नंबर डाया चुंबकीय पदार्थ होता है। तो देखो क्वेश्चन दिया हुआ था डाया चुंबकीय पदार्थ के बारे में, यानी प्रतिचुंबकीय पदार्थ होता है। तो जैसे कि मैं आपको बता दूं प्रतिचुंबकीय पदार्थ की बात करूं तो अधिकतर चालक, यानी मैं नहीं कह रहा सभी चालक, लगभग चालक किसके अंदर आते हैं, प्रतिचुंबकीय पदार्थ के अंदर। यहाँ मैं बात करूँ जैसे कि एल्युमिनियम, तो एल्युमिनियम किसमें आएगा, अनुचुंबकीय पदार्थ में। तो स्टूडेंट ने बताया कि जो ऑप्शन थे, ऑप्शन इस तरह दिए हुए थे, जैसे कि बाकी जो ऑप्शन थे चार ऑप्शन वो अनुचुंबकीय या फिर फेरा चुंबकीय संबंधित दिया हुआ था, जैसे कि उसमें दिया हुआ था एल्युमिनियम, लोहा, कोबाल्ट, इस तरह से कुछ दिए हुए थे। और एक जो ऑप्शन था उसमें तांबा था, और तांबा किसमें आता है, प्रतिचुंबकीय डायचुंबकीय पदार्थ के अंदर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे अच्छा चालक, तो सबसे अच्छा चालक क्या होता है, जैसे चांदी, और चांदी ऑप्शन में नहीं था तो उसमें क्या दिया हुआ है, तांबा दिया हुआ है, तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर तांबा। तो सभी कमेंट करके बताया कि क्या वाकई में उसमें तांबा ऑप्शन में था या फिर तांबे से कोई ऊपर थोड़ा जैसे चांदी थोड़ा ही दिया हुआ था। और इससे पहले मैं बात करूँ फर्स्ट शिफ्ट की, तो फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया सबसे अच्छा चालक होता है तो क्या होता है चांदी। और एक क्वेश्चन था संधारित्र से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, और संधारित्र में यह शानदार क्वेश्चन था थोड़ा सा। और मैं बात करूँ शुद्ध अवस्था में संधारित्र के बारे में कुछ संबंधित इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया। तो मैं बात करूँ क्यू बराबर तो सी बराबर क्या होता है, क्यू बटा वी, तो यानी कि आवेश से संबंधित कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। और अगला प्रश्न अपना ट्रांसफॉर्मर परीक्षण है, तो ट्रांसफॉर्मर परीक्षण है, ट्रांसफॉर्मर जो टेस्ट होते हैं, ट्रांसफॉर्मर टेस्ट कौन सा निरंतरता या फिर कंटिन्यूटी, कुछ इस तरह से किसी एक क्वेश्चन पूछा गया था। और जीके से हम बात करें तो हवा महल, तो हवा महल क्या है जयपुर के अंदर, हवा महल क्या है जयपुर के अंदर। तो एक क्वेश्चन पूछा गया था हवा महल के बारे में। और केवलादेव राष्ट्रीय
जो उद्यान है वो पार्क उद्यान है, राष्ट्रीय उद्यान, वो कहाँ पर है? स्थित है भरतपुर के अंदर। कहाँ स्थित है? भरतपुर के अंदर, जवाई बांध पाली। और यह सौ दीपों, सौ दीपों का शहर तो क्या हो जाएगा? बांसवाड़ा। जो 26 मई की मॉर्निंग शिफ्ट थी उसके क्वेश्चन के बारे में देखो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था एक आदर्श मीटर, वो सॉरी आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध होता है, मैं बात करूँ आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध है वो क्या होता है? हमेशा अनंत, या फिर वोल्ट मीटर की बात करूँ तो क्या होता है? उच्च या अति उच्च। और एमीटर की बात करूँ आदर्श स्थिति में एमीटर का आंतरिक प्रतिरोध वो क्या होता है? शून्य। देखो आपको इस तरह किस तरह से याद रखना है, वोल्ट मीटर, तो वोल्ट मीटर किस क्रम में जुड़ता है? समांतर क्रम में, और एमीटर श्रेणी क्रम में। यदि आप एमीटर का प्रतिरोध क्या कर दोगे, उच्च कर दोगे या अनंत कर दोगे तो उसमें धारा का प्रवाह नहीं होगा। जबकि वोल्टमीटर में धारा प्रवाह होता है बट वो खुद ही उसको कन्वर्ट करता है और उसमें वोल्टेज आपको मान दर्शाता है। जबकि आप जो एमीटर है वो किस क्रम में लगता है? श्रेणी क्रम में। अगर एमीटर का आप प्रतिरोध उच्च कर दोगे तो कौन सा दोष पैदा हो जाएगा? ओपन सर्किट दोष पैदा हो जाएगा। तो एमीटर का प्रतिरोध पूछे तो निम्न होता है, जबकि वो शून्य होता है आदर्श में, और वोल्ट मीटर क्या होता है? उच्च होता है। और अगला क्वेश्चन है लग में केबल को नापा। देखो लग होता है जो लग की साइज पहले से डिसाइड की होती है, यानी कि वो पहले से फिक्स आता है कि आपको कितने एम एम का लेना है और उसकी साइज किसमें दी होती है, एम एम में। और सभी स्टूडेंट जो है फर्स्ट शिफ्ट की जिनकी एग्जाम थी वो कमेंट करके बताया कि क्वेश्चन लग के बारे में किस तरह से पूछा गया था और क्या क्वेश्चन था इसके बारे में, यानी कि इसका जो डाटा है स्पष्ट नहीं, बट यहाँ कमेंट है कि जो क्वेश्चन है कि लग से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। और मैं बात करूँ नेक्स्ट क्वेश्चन भी सोल्डरिंग से था, और सोल्डरिंग में दिया होता लग तो एल्यूमिनियम का दिया होता और तांबा जो वायर है वो किसका दिया होता है, तांबा का। तो यहाँ अपन काम लेते हैं फिलर धातु, यानी कि जो फिलर धातु की सहायता से अपन क्या लेते हैं। तो आप सभी को कमेंट जो जिनकी भी स्टूडेंट की एग्जाम थी वो कमेंट करके बताए कि ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ था। अगला क्वेश्चन डीसी जनरेटर में वोल्टेज का जो है ईजी बराबर क्या हो जाएगा, वी प्लस आर्मेचर वोल्टेज, यानी कि V plus I A plus O V V plus I A R A, यानी कि वोल्टेज और आर्मेचर वोल्टेज का योग क्या होता है, जनरेटर की उत्पन्न वोल्टेज। और अगला क्वेश्चन है प्रेरण मोटर में किस ट्रांसफार्मर की भांति कार्य करती है। जो इंडक्शन मोटर होती है, इंडक्शन मोटर किस ट्रांसफार्मर की भांति करती है, तो शॉर्ट सर्किट सेकेंडरी युक्त जो ट्रांसफार्मर होता है उसकी भांति कार्य करती है। यानी कि अगर हम बात करें जैसे सीटी लगाते हैं किसी में सेकेंडरी में शॉर्ट सर्किट कर देते हैं, उसकी ट्रांसफार्मर भांति क्या करती है, कार्य करती है। अगला क्वेश्चन है जीएलएस लैंप, जो जीएलएस लैंप की दक्षता आठ से आठ से बारह ल्यूमन प्रतिवात, या फिर यहाँ कह सकते हैं इनकैंडिसेंट लैंप। तो यहाँ क्वेश्चन में क्या था, जीएलएस लैंप था या फिर इनकैंडिसेंट लैंप या उद्भिन्न लैंप। तो आप कमेंट करके बताना जीएलएस लैंप या फिर इसी का नाम होता है इनकैंडिसेंट लैंप। तो दक्षता कितनी होती है, आठ से बारह ल्यूमन प्रति वाट। और इस जो फिलामेंट लैंप का रंग, देखो जीएलएस लैंप या फिर इनकैंडिसेंट लैंप का जो रंग होता है अपन, ये क्या है, जो हीट या फिर उष्मा की वजह से इसमें प्रकाश पैदा होता है, तो इसे हम कह सकते हैं लाल रंग। वाकई में लाल रंग, लेकिन लाल रंग की इसे संज्ञा देते हैं।
और अगला क्वेश्चन शानदार क्वेश्चन था छः पोल पचास साठ नौ साठ, और ये एग्जाम में काफ़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन है जो कि रिपीट हो चुका है। और यहाँ आपको सीधा यहाँ से देखो छः और नौ साठ तो कितना हज़ार में से चालीस तो कितना चार परसेंट की कितनी आ जाएगी, स्लिप आ जाएगी। और अगला क्वेश्चन था शानदार क्वेश्चन पोल पिच का मान, तो पोल पिच बराबर क्या जाएगा स्लॉट बटा पोल, स्लॉट बटा पोल, तो स्लॉट बटा पोल करोगे तो चौबीस बटा छः तो कितना हो जाएगा चार। अगला है विशिष्ट चालकता, तो विशिष्ट चालकता का मात्रक होता है साइमन प्रति मीटर स्क्वायर। तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या दिया हुआ था आप सभी कमेंट करके बताएं। और विशिष्ट चालकता का मात्रक साइमन प्रति मीटर स्क्वायर। अगला इसमें स्टार डेल्टा स्टार्टर है, तो स्टार डेल्टा स्टार्टर में जो टाइमर होता है, टाइमर का काम होता है स्टार से डेल्टा, डेल्टा से स्टार बदलने के लिए। और किसकी प्रतिरोधकता सबसे कम, तो चांदी की। और फर्स्ट सेकंड शिफ्ट की बात करूँ तो वहाँ पर सबसे अच्छा चालक चांदी ऑप्शन में क्या था, तांबा। अगला क्वेश्चन स्विच, स्विच किस तार में लगा होता है, फेज के। और ये मॉर्निंग में जो क्लास थी उसमें अपने डिस्कशन भी कर लिया। और क्लिट वायरिंग में जो केबल होती है किसकी बनी होती है, पीवीसी की। और एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, जो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का जो प्रेशर होता है, दाब होता है, वायु दाब कितना, बीस से तीस के जी सी एम सेंटीमीटर स्क्वायर। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है डेल्टा संयोजन। तो डेल्टा संयोजन की अगर हम बात करें तो इसमें होता है वी एल बराबर वी पी, लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज का मान क्या होता है बराबर, जबकि वी एल वो I L बराबर रूट थ्री वी वो I P होता है, यानी कि लाइन धारा रूट तीन क्या होती है फेज लाइन, जबकि लाइन वोल्टेज और जो फेज वोल्टेज होती है वो क्या होती है बराबर किसमें, डेल्टा में। और यहाँ अगले क्वेश्चन पूछा गया था क्यू फैक्टर का मान, तो क्यू फैक्टर का मान बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला है, वन बटा आर रूट एल बटा सी। और डीसी जनरेटर में कौन सी वोल्टेज, तो डीसी जनरेटर में कौन सी होती है, एसी वोल्टेज। और सभी दोस्त कमेंट करके बताएं कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था सेकंड शिफ्ट और फर्स्ट शिफ्ट वाले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो संयुक्त मोटर यानी कि डीसी कंपाउंड मोटर में कितने फील्ड होते हैं, तो कितने फील्ड होंगे, दो फील्ड, श्रेणी और शंट। और मैं बात करूँ सेकंड शिफ्ट की, तो सेकंड शिफ्ट में पूछा गया डीसी जो डीसी कंपाउंड जनित्र है उसे, यानी कि शॉर्ट सर्किट जनित्र, उसी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। और अगला क्वेश्चन है एक्स प्रतीक, यानी कि एक्स से किसे प्रेजेंट करते हैं, तो रिएक्टेंस, या आप मैं कह सकता हूँ प्रतिघात, किसे प्रेजेंट करते हैं, प्रतिघात से। ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है, यानी कि जो ज्योति तीव्रता है, ज्योति तीव्रता का जो मात्रक पूछा गया था तो क्या होता है, कैंडला। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था वो था मैलेट से संबंधित क्वेश्चन था। मैं बात करूँ मैलेट की, तो मैलेट क्या होता है, जैसे कि पत, लोहे की भी अपनी जो पतली पतली चादरें होती है या फिर वाइंडिंग होती है, वाइंडिंग जो वायर होते हैं, वायरों को ठोकने के लिए क्या काम लेते हैं मैलेट। और किसके बना होता है, लकड़ी का। तो इससे संबंधित एक क्वेश्चन है पूछा गया था। और अगला क्वेश्चन था संधारित्र से संबंधित क्वेश्चन था। आप काफ़ी स्टूडेंट बताया कि दो के बारे में था और काफ़ी बता तीन, तो संधारित्र से संबंधित क्वेश्चन था। उसमें क्वेश्चन इस तरह से बताएं कि जो दस माइक्रोफैरेड के तीन संधारित्र किसमें जुड़े हुए हैं समांतर क्रम में, तो टोटल कैपेसिटेंस का मान क्या हो जाएगा, जब जो कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर को जब समांतर क्रम में जोड़ा होता है मान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, यानी तो क्या हो जाएगा 30 माइक्रोफैराड। और अगला क्वेश्चन था जनित्र संबंधित। अब जनित्र के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, यानी कि उसके नेम से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। तो हम बात करें डीसी जनित्र की, तो डीसी जनित्र में कौन सा नियम लगता है, फ्लेमिंग का दायां हस्त नियम। कौन सा नियम लगता है, फ्लेमिंग का दायां हस्त नियम। तो अगर मान लो जनित्र में नियम के बारे में पूछे तो आप बता सकते हो कौन सा नियम, दायां हस्त नियम। और दायां हस्त नियम से पूछे अंगूठा, फोर फिंगर और मिडल फिंगर के बारे में, तो आप खूब अच्छी तरह से बता सकते हो। यानी बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। आप मैं ऐसा करता हूँ कि ये तो किसी स्टूडेंट ने गलत हुआ ही नहीं होगा। इसके अलावा क्वेश्चन था परिवर्तित संधारित्र, यानी कि जो वेरिएबल कैपेसिटर था उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। अगर मैं बात करूँ वेरिएबल कैपेसिटर का, अगर तो वेरिएबल कैपेसिटर होता है जैसे कि वायु कैपेसिटर, गैंग कैपेसिटर, ठीक है, तो है पैडल कैपेसिटर। इसके अलावा अगर हम बात करूँ परिवर्तित कैपेसिटर का अगर सिंबल, तो इस तरह से ये सामान्य दोनों प्लेट क्या रहेगी बराबर, और बीच में से इस तरह से कौन सा कैपेसिटर हो जाएगा, परिवर्ती कैपेसिटर। और इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन था टंगस्टन के तापमान, टंगस्टन से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। जैसे बात करूँ जेएलएस लैम्प के अंदर जो टंगस्टन होता है, टंगस्टन का जो फिलामेंट होता है उसका जो तापमान, या फिर मैं बात करूँ गलनांक बिंदु, तो गलनांक कितना होता है उसका 3400 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर मैं बात करूँ कार्यकारी तापमान, कार्यकारी होता है लगभग 2700 डिग्री सेंटीग्रेड। इसी के अलावा बात करूँ सिंक्रोनस मोटर से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। अब सिंक्रोनस मोटर के, के बारे में क्वेश्चन था, और जो सिंक्रोनस मोटर के अंदर मैं बात करूँ जो डैम्पर कुंडली होती है, डैम्पर वाइंडिंग होती है, वो क्या काम करती है, उसे स्वचालित करने का काम करती है। अगला क्वेश्चन डायोड से संबंधित क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था, डायोड यानी जो डायोड होता है, डायोड का कार्य क्या होता है, डायोड एसी को किसमें बदलता है, डीसी में बदलता है। अगला क्वेश्चन की अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन था शुष्क सेल से संबंधित क्वेश्चन था। अब शुष्क सेल की हम बात करें तो शुष्क सेल की जो वोल्टेज होती है कितनी होती है, 1.5 वोल्ट, ठीक है। और अगला क्वेश्चन की बात करें, अगर शुष्क सेल की हम बात करें तो इसका जो एनोड होता है कार्बन का और कैथोड किसका होता है, जस्ते का, और विद्रोह के रूप में एम एन टू। अगला क्वेश्चन था एम एम एफ यानी कि मैग्नेटिक मोटिव फोर्स की जो इकाई थी, इकाई के बारे में क्वेश्चन पूछा गया तो क्या होती है, एम्पियर टर्न या फिर गिलबर्ट। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो सी टी एस केबल की फुल फॉर्म पूछी गई थी। और अगला क्वेश्चन जो थ्री फेज मोटर होती है, जो थ्री फेज परिपथ है, तो उसमें सक्रिय शक्ति के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। जो एक्टिव शक्ति के बारे में अगर बात करूं तो पी बराबर क्या हो जाएगा, रूट तीन वी I L cos phi. अगला क्वेश्चन था मोटर से संबंधित क्वेश्चन था एक, तो मोटर के बारे में उसमें पूछा गया था कि मोटर की जो गति होती है, गति जो मापन होती है किसके माध्यम से जाती है, तो किस जाती है, टेकोमीटर के माध्यम से गति को मापा जाता है। अगला क्वेश्चन था गैल्वेनोमीटर को एमीटर में बदलना है, यानी जो गैल्वेनोमीटर होता है तो उसको आपको एमीटर में बदलना है तो क्या करोगे, उसके यानी कि शंट प्रतिरोध उसके क्रम में जोड़ा जाएगा। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से थे। एक क्वेश्चन पूछा गया था यूजेटी के बारे में, तो यूजेटी में से वो टर्मिनल होते हैं, टर्मिनल कितने होते हैं? तीन। और अगला क्वेश्चन था एससीआर की परत या फिर लेयर के बारे में संबंधित क्वेश्चन था, तो परत की मैं बात करूँ कितनी होती है? चार। और इसके अंदर पीएन जंक्शन कितने होते हैं? तीन। यही अगर अगर जीके से कुछ क्वेश्चनों की बात करें तो भारत की जो राजधानी है, भारत की राजधानी क्या है? नई दिल्ली। सीसा जस्ता की जो सबसे बड़ी खान है वो कहाँ पर है? उदयपुर के। राजस्थान में कौन सी किस्म का लोहा सबसे अधिक प्राप्त होता है? इसे अलावा अगर हम बात करें तो पूछा गया था क्वेश्चन, ध्वनि को मापा यानी ध्वनि को मापा जाता है, ध्वनि को किसमें मापा जाता है या ध्वनि की तीव्रता किसमें माप जाती है? कुछ क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछा गया था, किसमें माप जाएगी? डेसिबल। अगर हम बात करूँ आवृत्ति, तो आवृत्ति किसमें? फ्रीक्वेंसी के अंदर। और अगला क्वेश्चन कुछ इस तरह से अल्टरनेटर की रेटिंग यानी कि अल्टरनेटर के बारे में कुछ क्वेश्चन था, रेटिंग के बारे में था शायद। तो रेटिंग अगर हम बात करूँ रेटिंग की, तो रेटिंग किसमें? किलो वोल्ट एम्पियर में। इसके अलावा बात करूँ भूमिगत केबल यानी अंडरग्राउंड केबल को प्रयोग सामान्यतः कहाँ तक प्रयोग कर सकते हैं, तो इसे छियासठ केवी तक प्रयोग में ले सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें जीके की, तो चौरासी खंभों की छतरी तो कहाँ पर स्थित है? बूंदी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत धारा स्रोत के यानी आदर्श स्थिति में प्रतिरोध कितना होता है? अनंत। और दो संतराय समांतर क्रम में तो क्या C one plus C two. और बी I S की full form bureau of Indian, यहाँ क्या रहेगा? इंडियन स्टैंडर्ड। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन राजस्थान की रानी जिसके नाम से सिक्के चलाए जाते हैं तो उसका आपको नाम बताना है, तो सोमलेखा। अगला क्वेश्चन है अग्नि नृत्य किससे संबंधित यानी किससे संबंधित? जसनाथी संप्रदाय से। संधारित्र का ऐसा मात्र क्या होता है? फेरड। और बिरजू महाराज का संबंध किस नृत्य से? कथक नृत्य। और कहाँ से संबंधित है? जयपुर से। और राजस्थान की सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल यानी कि जो राजस्थान है, राजस्थान में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किस जिले का है? तो वह है जैसलमेर का। और कितना है? अड़तीस हज़ार चार सौ एक किलोमीटर। और सबसे कम की बात करें तो वो क्या हो जाएगा? धौलपुर। अब बात करते हैं नेक्स्ट और कुछ क्वेश्चनों की। तो एक क्वेश्चन था इंडक्शन मोटर से संबंधित था, उसमें स्लिप से संबंधित पूछा गया था। स्लिप का मान पूछे तो कितना हो जाएगा? तीन से चार। और सेल बैटरी की बात करें, सेल बैटरी से क्या था? शुष्क सेल संबंधित। और ट्रांसफार्मर से संबंधित क्वेश्चन था, तो उसमें हमिंग की ध्वनि जो ट्रांसफार्मर के अंदर जो हानि को जैसे उसमें ध्वनि जो कोर होती है, कोर के अंदर जो ध्वनि सुनाई देती है कौन सी? हमिंग की ध्वनि। और मैगर का क्या आता है? इंसुलेशन रेजिस्टेंस माप। और स्टार डेल्टा स्टार्टर में कितने संपर्क जो संपर्क कॉन्टैक्ट पॉइंट होते हैं कितने होते हैं? नौ।
और आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thank you, have a nice day.